कैश फ्लो क्वाड्रेंट, आर्थिक स्वतंत्रता की कुंजी, लेखक रॉबर्ट कियोसाकी। प्रस्तावना, आप किस क्वाड्रेंट में हैं? क्या यह क्वाड्रेंट आपके लिए सही है? क्या आप आर्थिक रूप से स्वतंत्र हैं? अगर आप वित्तीय दोराहे पर खड़े हैं तो कैश फ्लो क्वाड्रेंट आप ही के लिए लिखी गई है। अगर आप अपने वित्तीय भविष्य को बदलना चाहते हैं और इसका नियंत्रण आज ही अपने हाथ में लेना चाहते हैं तो यह पुस्तक इस यात्रा में नक्शा बनाने में आपकी मदद करेगी। यह कैश फ्लो क्वाड्रेंट है। क्वाड्रेंट के अक्षरों का अर्थ ई यानी कर्मचारी एम्प्लॉय, एस यानी सेल्फ एम्प्लॉयड, बी यानी बिजनेस मालिक बिजनेस ओनर, आई यानी निवेशक इन्वेस्टर। हम में से हर व्यक्ति कैश फ्लो क्वाड्रेंट के चार क्वाड्रेंट में से कम से कम किसी एक क्वाड्रेंट में रहता है। हम कहाँ हैं या इस बात से तय होता है कि हमारी आमदनी कहाँ से आती है। हम में से ज़्यादातर तर लोग तनख्वाह पर निर्भर होते हैं, इसलिए कर्मचारी है, जबकि बाकी खुद का व्यवसाय कर रहे हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड है। कर्मचारी और सेल्फ एम्प्लॉयड लोग कैश फ्लो क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से में आते हैं। कैश फ्लो क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से में वे लोग आते हैं जिन्होंने अपने स्वामित्व वाले बिजनेस या निवेश से आमदनी होती है। कैश फ्लो क्वाड्रेंट चार अलग अलग तरह के लोगों के बारे में है जिनसे बिजनेस की दुनिया चलती है। यह पुस्तक बताती है कि हर क्वाड्रेंट के लोगों में कौन सी अनूठी चीज़ होती है। यह पुस्तक यह जानने में आपकी मदद करेगी कि आप आज क्वाड्रेंट में कहाँ हैं। आप भविष्य में जहाँ पहुँचना चाहते हैं वहाँ तक की यात्रा का नक्शा बनाने में भी यह पुस्तक आपकी मदद करेगी। आपका भविष्य आर्थिक स्वतंत्रता के आपके चुने हुए रास्ते पर निर्भर करता है। हालाँकि आर्थिक स्वतंत्रता इन चारों ही क्वाड्रेंट में पाई जा सकती है, परंतु बी या आई क्वाड्रेंट की अयोग्यता में आपको आर्थिक लक्ष्य तक ज़्यादा जल्दी पहुँचने देती है। जो सफल ई है उसे सफल आई भी बनना चाहिए। अध्याय एक, तुम नौकरी क्यों नहीं कर लेते? उन्नीस सौ पचासी में मेरी पत्नी किम और मैं बेघर थे। हम बेरोजगार थे। हमारे पास बचत के नाम पर बहुत थोड़ा पैसा था और हमारा क्रेडिट कार्ड खाली था। हम एक पुरानी भूरी टोयोटा कार में रहते थे जिसकी सीट पीछे झुक जाने पर बिस्तर का काम करती थी। एक सप्ताह बिताने पर हमें यह कठोर सच्चाई समझ में आने लगी कि हम कौन थे, क्या कर रहे थे और कहाँ जा रहे थे। हम दो हफ्ते तक बेघर रहे। जब मेरी एक मित्र को हमारी बुरी आर्थिक स्थिति का पता चला तो उसने हमें अपने बेसमेंट में रहने के लिए आमंत्रित किया। हम वहाँ नौ महीने तक रहे। हम अपनी स्थिति के बारे में खामोश रहे। ज़्यादातर समय मेरी पत्नी और मैं ऊपर से बिल्कुल सामान्य दिखते थे। जब दोस्तों और परिवार को हमारी बुरी हालत का पता चला तो उनके द्वारा पूछे जाने वाला पहला सवाल हमेशा यही होता था, तुम नौकरी क्यों नहीं कर लेते? पहले तो हमने उन्हें समझाने की कोशिश की, परंतु ज़्यादातर मामले में उन्होंने अपने कारण ठीक से समझा नहीं पाए। जो व्यक्ति नौकरी का मूल्यवान समझता है उसे यह समझाना कठिन होता है कि आप नौकरी क्यों नहीं करना चाहते। कभी कभार हम छुट छुटपुट काम करके कुछ डॉलर कमा लेते थे, परंतु हम ये काम सिर्फ इसलिए करते थे ताकि हमारे पेट में भोजन बना रहे और कार में ईंधन। कुछ अतिरिक्त डॉलर का ईंधन हमें अपने अनोखे लक्ष्य की ओर आगे बढ़ा रहा था। मुझे यह स्वीकार करना होगा कि गहरी व्यक्तित्व शंका के उन क्षणों में स्थायी तनख्वाह वाली सुरक्षित नौकरी का विचार बहुत आकर्षक लगता था, परंतु चूँकि हमें नौकरी की सुरक्षा की तलाश नहीं कर रहे थे, इसलिए हम जुटे रहे और वित्तीय खाई की कगार पर खड़े होकर दिन काटते रहे। उन्नीस सौ पचासी में हमारे जीवन का सबसे बुरा साल था और सबसे लंबा भी। जो भी कहता है कि धन महत्वपूर्ण नहीं है, ज़ाहिर है कि वह इस बिना, इसके बिना लंबे समय तक नहीं रहा है। किम और मैं अक्सर झगड़ते थे, हम अक्सर बहस होती थी। डर, अनिश्चितता और भूख इंसान का भावनात्मक फ्यूज को अक्सर उड़ा देते हैं और हम उसी व्यक्ति से लड़ना लगते हैं जो सबसे ज़्यादा प्रेम हम जिससे करते हैं। दरअसल प्रेम ना, प्रेम ने हम दोनों को जोड़ रखा है और उस विपत्ति की वजह वजह से जीवन साथी के रूप में हमारा बंधन ज़्यादा मज़बूत हुआ। हम जानते हैं, जानते थे कि हम कहाँ जा रहे हैं, हम सिर्फ़ यह नहीं जानते थे कि हम कभी वहाँ पहुँच भी पाएँगे या नहीं। हम जानते थे कि हम सुरक्षित और ऊँची तनख्वाह वाली नौकरी आसानी से मिल सकती है। हम दोनों ही कॉलेज से स्नातक थे, हम योग्य थे और हमारे सुदृढ़ सिद्धांत थे। दरअसल हम नौकरी की सुरक्षा की तलाश नहीं कर रहे थे, हम आर्थिक स्वतंत्रता की तलाश कर रहे थे। उन्नीस सौ एटी नाइन तक हम मिलियनेयर बन चुके थे। हालाँकि कुछ लोगों की निगाह में हम आर्थिक दृष्टि में से सफल हो चुके थे, परंतु हमारा सपना अभी पूरा नहीं हुआ था। अब हम भी सच्चाई आर्थिक स्वतंत्रता हासिल नहीं कर पाए थे। इससे हासिल करने के लिए हमें 1994 तक का इंतज़ार करना पड़ा। तब जाकर हम ऐसी स्थिति में पहुँचे जिसके बाद हमें जीवन में कभी काम करने की ज़रूरत नहीं थी। जब तक कोई अप्रत्याशित वित्त विपत्ति ही ना आ जाए, तब तक हम दोनों को आर्थिक रूप से स्वतंत्र थे। उस समय किम की उम्र सैंतीस साल थी और मेरी सैंतालीस साल थी। धन कमाने के लिए धन की ज़रूरत नहीं होती। मैंने इस पुस्तक की शुरुआत में अपने बेघर स्थिति और कंगाली की हालत का ज़िक्र इसलिए किया है क्योंकि मैं अक्सर लोगों को यह कहते सुनता हूँ, धन कमाने के लिए धन की ज़रूरत होती है। मैं इस सब मैं इससे सहमत नहीं हूँ। उन्नीस सौ नाइनटीन एटी फाइव में मैं बेघर होने से 1989 में अमीर बनने में में और फिर 1994 में आर्थिक रूप से स्वतंत्र होने तक हम पैसे की ज़रूरत नहीं पड़ी। हमने जब शुरू किया था तो हमारे पास धन नहीं था, इसका, इसके विपरीत कर्ज में डूबे हुए थे। धन कमाने के लिए अच्छी औपचारिक शिक्षा की ज़रूरत भी नहीं होती। हालाँकि मेरे पास कॉलेज की डिग्री थी, परंतु मैं ईमानदारी से कह सकता हूँ कि मैंने जो आर्थिक स्वतंत्रता हासिल की है उसका कॉलेज से सीखी गई बातों का कोई लेना देना नहीं है। बरसों तक पढ़े गए कैलकुलेशन, फॉर्मूले, ट्रिग्नोमेट्री, केमिस्ट्री, फिजिक्स, फ्रेंच और अंग्रेज़ी सहित की मुझे ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ी। बहुत से सफल लोगों ने स्कूल या कॉलेज की डिग्री हासिल किए बिना पढ़ाई अधूरी छोड़ दी थी, जैसे जनरल इलेक्ट्रिक के संस्था Thomas Edison, Ford motor company के संस्था हेनरी फोर्ड, माइक्रोसॉफ्ट के संस्था बिल गेट्स के संस्था टेड ट्रेनर, डेल कंप्यूटर के संस्था माई माइकल डेल। पारंपरिक व्यवसायों के लिए कॉलेज की शिक्षा महत्वपूर्ण है, परंतु उन कामों के लिए नहीं जिन लोगों को प्रचुर दौलत कमाई है। उन्होंने अपने सफल व्यवसाय विकसित किए हैं। किम और मैं भी यही करना चाहते थे।
तो इसके लिए किस चीज़ की ज़रूरत होती है? मुझे अक्सर पूछा जाता है, अगर धन कमाने के लिए धन की ज़रूरत नहीं होती है और अगर स्कूल कॉलेज आपको यह नहीं सिखाते हैं कि आर्थिक रूप से स्वतंत्र कैसा बना जाता है तो इसके लिए किस चीज़ की ज़रूरत होती है? मेरा जवाब है, इसके लिए एक सपने, दृढ़ संकल्प, जल्दी सीखने की इच्छा और ईश्वर द्वारा दी गई नियमों को उचित प्रयोग करने की योग्यता की ज़रूरत होती है और यह जानने की कि आप अपनी आमदनी कैशफ्लो क्वाड्रेंट के किस हिस्से में से आ रही है। आपको किस क्वाड्रेंट में से आमदनी होती है? कैशफ्लो क्वाड्रेंट उन विभिन्न तरीकों को बताता है जिनके द्वारा आमदनी या धन उत्पन्न होता है। उदाहरण के लिए, एक कर्मचारी नौकरी करके यानी किसी द्वारा किसी दूसरे व्यक्ति की या कंपनी में काम करने के धन कमाता है। सेल्फ एम्प्लॉयड लोग खुद के लिए काम करके पैसा कमाते हैं। बिजनेस का मालिक धन प्रदान करने वाले बिजनेस का स्वामी होता है और निवेशक अपने निवेश से धन कमाता है। दूसरे शब्द में, वे अपने धन से और अधिक धन उत्पन्न करते हैं। आमदनी पैदा करने के विभिन्न तरीके के लिए अलग अलग मानसिकताओं, तन तकनीकों, योग्यताओं, शैक्षणिक राहों और अलग अलग तरह के लोगों की ज़रूरत होती है। अलग अलग तरह के लोगों अलग अलग क्वाड्रेंट के प्रति आकर्षित होते हैं। हालाँकि धन एक जैसा होता है, परंतु इसे कमाने के तरीके बिल्कुल अलग अलग हो सकते हैं। अगर आप क्वाड्रेंट के चार विभिन्न लेबलों की ओर देखें तो आप खुद से यह पूछ सकते हैं, आप अधिकांश आमदनी किस क्वाड्रेंट से कमाते हैं। हर क्वाड्रेंट अलग है। अलग अलग क्वाड्रेंट से धन कमाने के लिए अलग अलग योग्यता और अलग अलग व्यक्तित्व की आवश्यकता होती है। भले ही हम हर क्वाड्रेंट में पाया जाने वाला व्यक्ति एक ही है, एक क्वाड्रेंट से दूसरे क्वाड्रेंट में जाना सुबह गोल्फ खेलने और रात को डांस करने की तरह है। आप चारों क्वाड्रेंट से धन कमा सकते हैं। हम में से ज़्यादातर लोगों में चारों क्वाड्रेंट से धन कमाने की क्षमता होती है। आप आप या मैं अपनी मूलभूत आमदनी कमाने के लिए किस क्वाड्रेंट को चुनते हैं, इसका इस बात से ज़्यादा संबंध नहीं है कि हमने स्कूल कॉलेज में क्या सीखा है। इसका इस बात से ज़्यादा संबंध है कि हमारे केंद्र में क्या है। हमारे केंद्रीय जीवन मूल्य, शक्तियाँ, कमजोरियाँ या रुचियाँ क्या है। हमारे केंद्र में स्थित ये मूलभूत अंतर ही हमें इन क्वाड्रेंट में से किसी एक क्वाड्रेंट की ओर आकर्षित और विकर्षित करते हैं। परंतु अगर हम यह रहने दें कि व्यावसायिक रूप से हम क्या करते हैं तो हम सभी चारों क्वाड्रेंट में काम कर सकते हैं। उदाहरण के लिए, एक डॉक्टर अपनी आमदनी ई से करता है। अगर वह कर्मचारी के रूप में किसी बड़े अस्पताल में नौकरी करता है तो किसी सरकारी अस्पताल में काम करता हो या सेना में डॉक्टर हो या फिर किसी बीमारी बीमा कंपनी के स्टाफ में हो। यही एक डॉक्टर एस के रूप में भी धन कमा सकता है। वह सेल्फ एम्प्लॉयड व्यक्ति के रूप में अपनी प्राइवेट प्राइवेट प्रैक्टिस शुरू कर सकता है, अपनी क्लिनिक खोल सकता है, स्टाफ को नौकरी पर रख सकता है और अपना ग्राहकों को निजी सूची बेच बना कर बेच सकता है।
या या डॉक्टर बी बनने का निर्णय भी ले सकता है। वह किसी क्लिनिक या लेबोरेटरी का स्वामी बन सकता है। वह अपने स्टाफ में दूसरों डॉक्टरों को रख सकता है। शायद यह डॉक्टर या इस बिज़नेस को चलाने के लिए किसी बिज़नेस मैनेजर को भी नौकरी पर रखेगा। इसी स्थिति में डॉक्टर इस बिज़नेस का स्वामी होगा, परंतु उसे इसके काम करने की ज़रूरत नहीं होती। अभी यह भी हो सकता है कि डॉक्टर कोई ऐसी कंपनी बनाने का फैसला करे जिसकी चिकित्सक के क्षेत्र में कोई संबंध ना हो, जबकि वह खुद खुद किसी दूसरी जगह कर्मचारी के रूप में काम करे। अगर ऐसा होता है तो यह डॉक्टर अपनी आमदनी ई और बी के रूप में कमाएगा। आई के रूप में डॉक्टर किसी दूसरे के बिज़नेस में निवेश करके धन कमा सकता है या फिर शेयर बाज़ार, बॉन्ड मार्केट और रियल एस्टेट जैसे निवेश में भी। महत्वपूर्ण बात यह है आमदनी कहाँ से होती है, हम क्या करते हैं यह उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना यह है कि हमारी आमदनी कहाँ से होती है। धन कमाने के लिए अलग अलग तरीके। किसी भी चीज़ से बढ़कर हमारे केंद्रीय जीवन मूल्य, शक्तियाँ, कमजोरियाँ और रुचियाँ के अंतर इस बात से प्रभावित करते हैं कि आमदनी कमाने के लिए किसी क्वाड्रेंट को चुनते हैं। कुछ लोगों को कर्मचारी बनना अच्छा लगता है जबकि दूसरे इससे नफरत करते हैं। कुछ लोगों को कंपनियों का मालिक बनना अच्छा लगता है परंतु उन्हें चला चलाना अच्छा नहीं लगता। दूसरे लोगों को कंपनियों का मालिक बनना अच्छा लगता है और उन्हें चलाना भी अच्छा लगता है। कुछ लोगों को निवेश करना अच्छा लगता है जबकि बाकियों को इसमें सिर्फ़ पैसा गंवाने का जोखिम नज़र आता है। हम में से अधिकांश लोग में इन चारों प्रकार के चरित्र को थोड़ा बहुत अंश होता है। अगर हम चारों क्वाड्रेंट्स में सफल बनना चाहते हैं तो इसका यह अर्थ है कि हम आर्थिक अतंत्र केंद्र जीवन मूल्य को नई दिशा में ढालना होगा। आप चारों क्वाड्रेंट में अमीर या गरीब हो सकते हैं। यह जानना भी महत्वपूर्ण है कि आप चारों क्वाड्रेंट में अमीर या गरीब हो सकते हैं। ऐसे लोग हर क्वाड्रेंट में होते हैं जिन्होंने लाखों करोड़ों रुपए कमाए या जो दिवालिया हो गए हैं। किसी एक क्वाड्रेंट में या दूसरे क्वाड्रेंट में होना आर्थिक सफलता की गारंटी नहीं है। सभी क्वाड्रेंट समान नहीं हैं। हर क्वाड्रेंट की अलग अलग विशेषताओं को जानने के बाद आप यह निर्णय निर्णय करके बेहतर स्थिति में होंगे कि कौन सा क्वाड्रेंट या कौन सी क्वाड्रेंट आपके लिए सर्वश्रेष्ठ हो सकता है। उदाहरण के लिए, अन्य कारणों के अलावा मैंने टैक्स को लाभ का भी कारण को भी बी और आई क्वाड्रेंट में काम करने के लिए विकल्प चुना है। क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से में काम कर कर रहे अधिकांश लोगों के लिए टैक्स से बचने बहुत कम कानूनी रास्ते उपलब्ध होते हैं, परंतु क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से में टैक्स से बचने के बहुत ही कानूनी रास्ते मौजूद होते हैं। बी और आई क्वाड्रेंट में से ज़्यादा तेज़ी से धन कमाया जा सकता है और उस धन पर अपने लिए ज़्यादा लंबे समय तक काम करवाया जा सकता है उस धन से, क्योंकि मुझे अपने कमाए धन का बड़ा हिस्सा टैक्स में नहीं देना पड़ता है। धन कमाने के अलग अलग तरीके। जब लोग पूछते थे कि किम और मैं बेघर क्यों रहे तो मैं उन्हें बताता था कि ऐसा उन बातों की वजह से था जो मेरे अमीर डैडी ने मुझे धन के बारे में सिखाई थी। मेरे लिए धन महत्वपूर्ण है, परंतु मैं सारी ज़िंदगी इसके लिए मेहनत नहीं करना चाहता था, इसलिए मैंने नौकरी नहीं की। जिम्मेदार नागरिक बनने के लिए किम और मैं चाहते थे कि हमारा पैसा हमारे लिए काम करे, बजाय इसके कि हम पैसे के लिए सारी ज़िंदगी काम करते रहें।
इसलिए कैश फ्लो क्वाड्रेंट महत्वपूर्ण है। यह पैसा कमाने के अलग अलग तरीके के बीच में अंतर बताता है। शारीरिक श्रम करने के अलावा भी जिम्मेदार होने और पैसा कमाने में बहुत से तरीके होते हैं। अलग अलग पिता मेरे पिता पैसे के बारे में अलग अलग विचार थे। मेरे उच्च शिक्षित डैडी प्रबल विश्वास था कि पैसे से प्रेम करना बुरी बात है। उनका मानना था कि आर्थिक लाभ कमाने का अर्थ यह है कि लोभी हो। जब अखबार में उनकी ऊँची तनख्वाह के बारे में छपता था तो, तो वे असहज हो जाते थे क्योंकि उन्हें महसूस होता था कि उन्हें बहुत ज़्यादा तनख्वाह मिलती है, जबकि उन्हें अधिक काम करने वाले स्कूल शिक्षकों को उनसे बहुत कम तनख्वाह मिलती है। वे एक अच्छे, ईमानदार और मेहनती आदमी थे जो अपने दृष्टिकोण की रक्षा करने का सर्वश्रेष्ठ प्रयास करते थे कि धन जीवन में महत्वपूर्ण नहीं है। मेरे उच्च शिक्षित परंतु गरीब डैडी हमेशा कहा करते थे, मेरे पैसे से ज़्यादा रुचि नहीं है, मेरे मैं कभी अमीर नहीं बनूँगा, मेरे पैसे इसे खरीदने के पास नहीं, मेरे पास इसे खरीदने के पैसे नहीं है, निवेश करना जोखिम भरा है, धन सब कुछ नहीं है। जबकि दूसरी तरफ उनके अमीर डैडी जो कि उनके दोस्त के मित्र के पापा थे, उन उनकी सोच बिल्कुल अलग थी, जिसे वो अमीर डैडी कहते थे। मेरे अमीर डैडी के लिए यह बात महत्वपूर्ण थी। अपने बच्चे के साथ रहने के लिए बहुत समय होना, परोपकार और अपनी रुचि की अन्य सेवाभावी परिजनों में दान देने के लिए धन होना, समुदाय में नौकरी और आर्थिक स्थायी लाना, अपनी सेहत का ध्यान रखने के लिए समय और धन होना, अपने परिवार के साथ दुनिया घूमने के सम, में समर्थ होना। अमीर डैडी कहते थे, इन चीज़ों के लिए पैसे की ज़रूरत होती है, इसलिए पैसा मेरे लिए महत्वपूर्ण है। पैसा महत्वपूर्ण है, परंतु इसके लिए काम करना, अपनी ज़िंदगी बर्बाद नहीं करना चाहते थे कि पूरे जीवन इसी के लिए काम करते रहें और अपनी जीवन शैली इसी में बर्बाद कर दे। क्वाड्रेंट चुनना। जब हम बेघर थे तो मेरी पत्नी और मैंने बी तथा आई क्वाड्रेंट पर ध्यान केंद्रित करने का विकल्प चुना। इसका एक कारण यह था कि अमीर डैडी का मार्गदर्शन को के बदौलत मेरे पास इन क्वाड्रेंट को अधिक परीक्षण करने की शिक्षा थी। इसी वजह से मैं हर क्वाड्रेंट में विभिन्न आर्थिक और व्यवसायिक लाभों के बारे में अच्छी तरह से जानता था। मेरे हिसाब से दाएँ क्वाड्रेंट में यानी बी और आई क्वाड्रेंट में आर्थिक सफलता और तथा आर्थिक स्वतंत्रता पाने का सर्वश्रेष्ठ अवसर प्रदान होते हैं। इसके अलावा सैंतीस साल की उम्र तक मैं चारों क्वाड्रेंट में सफलताओं और असफलताओं का अनुभव ले चुका था। इस वजह से मुझे अपने व्यक्तित्व, स्वभाव, पसंद नापसंद, शक्तियाँ और कमजोरियों की जानकारी भी मिल चुकी थी। मैं जानता था कि मैं क्वाड्रेंट में अधिक श्रेष्ठ हूँ। माता पिता शिक्षक है। जब मैं छोटा था तो मेरे अमीर डैडी अक्सर कैश फ्लो क्वाड्रेंट का जिक्र करते थे। वे मुझे अक्सर समझाते रहते थे कि इस बाएँ हिस्से में दाएँ हिस्से से सफल व्यक्ति के बीच का क्या अंतर होता है, परंतु चूँकि मैं छोटा था इसलिए मैंने उनकी बात की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। मैं कर्मचारी और बिजनेस मालिक के मानसिकताओं के अंतर को नहीं समझ पाया। उस समय मैं स्कूल में बचे रहने के लिए संघर्ष कर रहा था। दरअसल मैं उन शब्द को सुनता रहता था और जल्दी ही मुझे उनका अर्थ समझ में आने लगा। दो प्रतिभाशाली और सफलता पिताओं के आसपास होने से मुझे उन दोनों ही की कई बातों का मतलब समझ में आया, परंतु उन कामों से मुझे क्वाड्रेंट के ई और एस हिस्से और बी और आई हिस्से में अंतर ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आने लगा। पहले तो ये अंतर समक्ष सूक्ष्म थे, परंतु बाद में यह बहुत स्पष्ट हो गए। उदाहरण के तौर पर मैंने बचपन में एक कष्टकारी सबक सीखा था। वह सबक यह था कि मेरे अमीर डैडी के पास मेरे साथ बिताने के लिए बहुत समय रहता था, जबकि दूसरे के पास ज़रा भी समय नहीं रहता था। जैसे जैसे दोनों डैडियों की सफलता और स्वतंत्रता बढ़ती गई, यह स्पष्ट दिखता रहा था कि डैडी, अमीर डैडी यानी मेरे असली डैडी के पास, गरीब डैडी पास उन अपनी पत्नी और चारों बच्चों के साथ बिताने के लिए समय दिनों दिन कम होता रहा। वे हमेशा यात्रा करते रहते थे, बैठक में जाते या बैठकों में भाग लेने के लिए हवाई अड्डे की तरफ भागते रहते थे। वे जितना ज़्यादा सफल हुए, उतने परिवार के साथ उनका समय उतना कम होते रहा। दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडी जैसे जैसे सफल होते गए, उनके पास खाली समय बढ़ता गया। वह धन, वित्त, बिजनेस और जीवन में इतना ज़्यादा सीख पाया सीख पाया। उसका एक कारण यह भी था कि अमीर डैडी के पास अपने बच्चों और मेरे लिए बहुत समय था। मुख्य कारण। दरअसल एक घटना ऐसी हुई जिसकी वजह से मैंने ठान लिया कि क्वाड्रेंट के बाएं हिस्से में नहीं रहूँगा। यह यह मुझे प्रेरित करने वाली सबसे बड़ी शक्ति बन गई थी। यह घटना मैंने उच्च शिक्षित परंतु गरीब डैडी के साथ तब हुई जब वे अमीर करियर के शिखर पर थे। 1970 के दशक की शुरुआत में मैं कॉलेज से निकल चुका था और पेन पेंसाकोला, फ्लोरिडा में मैरीन कॉर्प्स के लिए पायलट ट्रेनिंग ले रहा था, जहां से मुझे वित्तीय युद्ध में जाना था। मेरे शिक्षित डैडी उस समय हवाई राज्य के शिक्षा अधिकारी थे और गवर्नर के स्टाफ के सदस्य थे। एक शाम को मेरे डैडी ने मुझे पेंस पेंसाकोला में मेरे कमरे में फ़ोन किया। वे बोले, बेटा, मैं अपनी नौकरी से इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। वे हवाई राज्य के लेनिफंड गवर्नर पद के लिए रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से खड़ा हो मैं खड़ा हो रहा हूँ। मैंने थूक गटकते हुए कहा, आप अपने बॉस के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे? बिल्कुल ठीक, उन्होंने जवाब दिया। क्यों? मैंने पूछा। हवाई राज्यों में रिपब्लिक पार्टी के जीतने की कोई संभावना नहीं है। वहाँ डोमिनेंट पार्टी और इसकी लेबर यूनियन बहुत ताकतवर है। मैं जानता हूँ बेटा, मैं जानता हूँ कि मैं हमारे जीतने की संभावना नहीं है। फिर भी जज सैमुअल किंग गवर्नर पद के उम्मीदवार होगा और मैं उनका रनिंग मेट रहूँगा। क्यों? मैंने दोबारा पूछा। जब आप पहले ही से ही जीतेंगे और हार जाए है और हार जाएंगे तो आप अपने बॉस के खिलाफ चुनाव क्यों लड़ रहे हैं? क्योंकि मेरे क्योंकि मेरी अंतरात्मा मुझे कोई और काम करने नहीं देगी। ये राजनेता जो खेल खेलते हैं उससे मुझे परेशानी होती है। मैंने पूछा, आपका मतलब है कि वे भ्रष्ट हैं? मैं यह नहीं चाहता, मेरे असली डैडी ने जवाब दिया। वे एक ईमानदार और नैतिक व्यक्ति हैं, परंतु मैं किसी किसी के बारे में बुरा बोल नहीं बोलता। वे हमेशा अप्रत्यक्ष रूप से ऐसा कहते थे। दरअसल उनकी आवाज़ में से आ, समझ में आ गया कि नाराज़ और परेशान है और मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि मेरी आत्मरक्षा मुझे कचोटती है जब मैं देखता हूँ कि पर्दे के पीछे क्या हो रहा है। अगर मैं इसकी तरफ से आंख बंद कर लूँ, कुछ ना करूँ तो मैं अपनी आत्म आत्मा के साथ सब सुख सुख से नहीं जी सकता। मेरी नौकरी और तनख्वाह मेरे लिए उतनी महत्वपूर्ण नहीं है जितनी कि मेरी आत्मा आत्मा अंतरात्मा। लंबी खामोशी के बाद मुझे एहसास हुआ कि मेरे डैडी फैसला कर चुके हैं, इसलिए मैंने धीरे से कहा, शुभकामनाएं, मुझे आपके सा, साहस और आपका बेटा होने पर गर्व है। जैसी आशंका थी, मेरे डैडी और रिपब्लिक पार्टी बुरी तरह हार गए। दोबारा चुने गए गवर्नर ने सो साफ कह दिया कि मेरे डैडी को हवाई राज्य से सरकारी नौकरी से नहीं नहीं मिलेगी। उन्हें नौकरी नहीं मिली। चौवन वर्ष की उम्र में मेरे डैडी नौकरी की तलाश में यहाँ वहाँ भटक रहे थे। वे वित्त जा वित्तनाम वियतनाम जा रहे थे। अधेड़ अवस्था में मेरे डैडी को एक नई नौकरी की तलाश कर रहे थे। उन्होंने बहुत से काम बदले जिनमें पदनाम तो बड़े हुए थे परंतु तनख्वाह बहुत कम थी। वे एक के बाद एक ऊंचे पदनाम परंतु कम तनख्वाह वाली नौकरी बदलते रहे। कभी वे एक अलाभकारी संस्था एक्सवाई सर्विस से निकलकर S B I service S B C service के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बन जाते जो एक अलाभकारी संगठन होता है। वे ऊंचे प्रतिभाशाली और ऊंचे व्यक्ति थे। उनके समा सामने समस्या यह था कि उनका अब उस इकलौती दुनिया में स्वागत नहीं हो रहा था जिसे वे जानते थे, सरकारी कर्मचारी की दुनिया। उन्होंने कई छोटे बिजनेस शुरू करने की कोशिश की। उन्होंने कुछ समय तक पारदर्शक के रूप में काम किया। फिर उन्होंने एक मशहूर फ्रेंचाइजी खरीदी, परंतु उनका कोई बिजनेस नहीं चल पाया। जब उनकी उम्र अधिक होने लगी उन और उनकी शक्ति कम होने लगी तो दोबारा शुरू करने की उनकी इच्छा भी घटने लगी। बिजनेस की हर असफलता के बाद उनकी इच्छा कम अधिक स्पष्ट नजर आने लगी। वे एक सफल ही और थे जो एस एस क्वाड्रेंट में सफल होने की कोशिश कर रहे थे। दिक्कत यह था कि क्वाड्रेंट के पास कोई परीक्षण या अनुभव नहीं था और इससे उनका दिल भी नहीं लगता था। वे सार्वजनिक शिक्षा की दुनिया में से प्रेम करते थे, परंतु दोबारा इसके अंदर नहीं जाना चाहते थे। इस बात के अलावा मुझे अपने अमीर डैडी से भी प्रेरणा मिली। मेरे शिक्षक डैडी ने के विपरीत मेरे अमीर डैडी उम्र बढ़ने के साथ साथ ज़्यादा सुखी और सफल होने चलते गए। चौवन साल की उम्र में मैं कमज़ोर होने के उन्हें कमज़ोर होने के बजाय अमीर डैडी ज़्यादातर ताकतवर बन गए। वे वर्षों पहले अमीर बन चुके थे, परंतु अब वे ज़्यादा अमीर बन रहे थे। अखबारों में लगातार उनके बारे में खबरें छपती थी कि वे वैवाहिक और माउंट आबू खरीदे रहे हैं। बरसों तक सुनियोजित तरीके से बिजनेस बनाने और निवेश करने से उन्होंने जो मेहनत की थी वह फल दे रही थी। वे टापुओं के सबसे अमीर व्यक्तियों में से एक बनने की राह पर आगे बढ़ रहे थे।
अध्याय दो अलग अलग क्वाड्रेंट अलग अलग लोग।
मेरे उच्च शिक्षित डैडी हमेशा कहा करते थे, आप बूढ़े कुत्ते को नए करतब नहीं सिखा सकते। मैंने कई बार उन्हें कैशफ्लो क्वाड्रेंट समझाने की पूरी कोशिश की ताकि उन्हें नई वित्तीय दिशाएँ दिखा सकूँ। उनकी उम्र उस समय लगभग साठ साल थी और उन्होंने यह एहसास हो चुका था कि उनके कई सारे सपने पूरे नहीं होंगे। ऐसे लोग लग रहा था जैसे उनकी ब्लैक लिस्टिंग राज्य सरकार की दीवारों के आगे तक चल गई है। अब उन्होंने भी खुद को ब्लैक लिस्टिंग कर लिया था। वे कहते थे, मैंने इसकी कोशिश की परंतु मैं कामयाब नहीं हुआ। मेरे डैडी उन असफल प्रयासों की ओर इशारा कर रहे थे जो उन्होंने एस क्वाड्रेंट में सेल्फ एम्प्लॉयड प्रदर्शन के रूप में किए थे और बी क्वाड्रेंट के असफल प्रयासों की ओर भी जब उन्होंने अपने जीवन की अधिकांश जमा पूंजी एक प्रसिद्ध आइसक्रीम फ्रेंचाइजी खरीदने में लगा दी थी जो चल नहीं पाया। चूँकि वे बुद्धिमान थे, इसलिए वैचारिक रूप से वे समझ गए थे कि हर क्वाड्रेंट में सफल होने के लिए अलग अलग तकनीकों, योग्यताओं की आवश्यकता होती है। वे जानते थे कि अगर वे चाहें तो उन योग्यताओं को भी सीख सकते हैं, परंतु कोई और चीज़ थी जो उन्हें रोक रही थी। एक दिन लंच के दौरान मैंने अमीर डैडी से अपने शिक्षित डैडी के बारे में चर्चा की। अमीर डैडी बोले, तुम्हारे पिता और मैं अंदर से एक जैसे ही हैं। हालाँकि हम दोनों ही इंसान हैं, हम दोनों में ही डर है, शंकाएँ, विश्वास, शक्तियाँ तथा कमजोरियाँ हैं, परंतु हम इन पर एक ही से प्रतिक्रिया नहीं करते हैं, हम अलग अलग प्रतिक्रिया करते हैं। क्या आप इन अंतरों के बारे में बता सकते हैं? मैंने पूछा। अमीर डैडी ने कहा, एक लंच में तो यह संभव नहीं है। दरअसल हम जिस तरह उन अंतरों पर प्रतिक्रिया करते हैं उसकी वजह से ही हम एक या दूसरे क्वाड्रेंट में बने रहते हैं। जब तुम्हारे डैडी ने ई क्वाड्रेंट से निकलकर बी क्वाड्रेंट में आने की कोशिश की तो वे बौद्धिक रूप से तो इस प्रक्रिया में को समझते थे, परंतु वे इसे भावनात्मक रूप से नहीं संभाल पाए। जबकि मुश्किल आई और उन्होंने नुकसान होने लगा तो उन्होंने यह मालूम नहीं था कि इन समस्याओं का कैसे सुलझाना है, इसलिए वे उस क्वाड्रेंट की ओर वापस लौट गए जिसमें वे सबसे ज़्यादा आरामदेह महसूस करते थे। ई क्वाड्रेंट और कई बार एस क्वाड्रेंट मैंने एस क्वाड्रेंट मैंने कहा। अमीर डैडी ने अब सही सिर हिलाया। धन गंवाना और असफल होने का डर बहुत दुखद होता है और यह डर हम दोनों में है। दरअसल इस डर का मुकाबला करते समय वे सुरक्षा खोजना विकल्प चुनते हैं और मैं स्वतंत्र खोजने का, और यही मूलभूत अंतर है। मैंने वेटर को बिल लाने का इशारा करते हुए कहा। हालाँकि अब हम सब इंसान हैं, अमीर डैडी ने इसी दूसरी तरह से कहा, परंतु जब बात पैसे और पैसे से जुड़ी भावनाओं पर आती है तो हम लोग अलग अलग तरह की प्रतिक्रिया करते हैं। हमारी इस प्रतिक्रिया से ही अक्सर यह तय होता है कि हम किस क्वाड्रेंट से धन कमाने का विकल्प चुनते हैं। अलग अलग क्वाड्रेंट अलग अलग लोग, मैंने कहा। अमीर डैडी खड़े होते हुए और दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए बोले, बिल्कुल ठीक कहा। और अगर आप किसी क्वाड्रेंट से सफल होना चाहते हैं तो आपको सिर्फ तकनीकी योग्यताओं से अधिक जानने की ज़रूरत है। आपको उन मूलभूत अंतरों को समझने की ज़रूरत है जिनकी वजह जिनकी वजह से लोग अलग अलग क्वाड्रेंट खोजने के लिए प्रेरित होते हैं। अगर तुम यह बात समझ लोगे तो तुम जीवन में बहुत आसान हो जाएगा। जब सोफर अमीर डैडी की कार ले आया तो हमने हाथ मिलाकर एक दूसरे से विदा ली। तभी मैंने जल्दी से पूछा, अच्छा एक और बात बताएँ, क्या मेरे डैडी बदल सकते हैं? बिल्कुल, अमीर डैडी ने कहा। कोई भी बदल सकता है, परंतु क्वाड्रेंट बदलना नौकरियाँ बदलना या व्यवसाय बदलने जैसा नहीं होता है। क्वाड्रेंट क्वाड्रेंट बदलना अक्सर उस मूलभूत केंद्र में परिवर्तन कर, करना है जो यह बताता है कि आप कौन से या आप क्या सोचते हैं और आप दुनिया को किस तरह देखते हैं। यह परिवर्तन कुछ लोगों के लिए आसान होता है क्योंकि वे परिवर्तन का स्वागत करते हैं, जबकि बाकी लोगों के लिए यह मुश्किल होता है। क्वाड्रेंट बदलना अक्सर ज़िंदगी बदलने जैसा वाला अनुभव होता है। यह उतना ही गहरा परिवर्तन है जितना कि इल्ली का कैटरपिलर की तितली बनने की सदियों पुरानी कहानी। ना सिर्फ यह आपको बदल देगा बल्कि यह आपके दोस्तों को भी बदलना देगा। हालाँकि आप यह भी अपने पुराने दोस्तों से दोस्ती बनाए रखें, परंतु इलिया के लिए वे काम करना बहुत मुश्किल होता है जो तितलियाँ करती है। यह परिवर्तन बहुत बड़ा परिवर्तन होता है, इसलिए बहुत कम लोग इसे करने का विकल्प चुनते हैं। शोफर ने दरवाज़ा बंद किया और जब अमीर डैडी की कार आगे बढ़ी तो मैं वहाँ खड़ा खड़ा अंतरों में के बारे में सोचता रहा। अंतर क्या है? किसी के बारे में ज़्यादा कुछ जाने बिना किसी कैसे समझ सकते हैं कि सामने वाला E S B I quadrant में है? यह समझने का एक तरीका यह है कि उसके शब्दों को ध्यान से सुने। मेरे अमीर डैडी की सबसे बड़ी योग्यता में एक से एक लोगों को पढ़ने भी पढ़ने भी था, परंतु वे अब यह भी मानते थे कि आपको किसी पुस्तक का मूल्यांकन उसके कवर से नहीं करना चाहिए। हेनरी फोर्ड की तरह ही अमीर डैडी भी बहुत ज़्यादा शिक्षित नहीं थे, परंतु दोनों ही जानते थे कि शिक्षित लोगों को नौकरी पर कैसे रखा जाए और उनसे काम करवाना जाए। अमीर डैडी मुझे हमेशा बताते थे कि स्मार्ट लोगों को एकत्रित करना और उनसे टीम के रूप में काम करवाना उनकी मूलभूत योग्यता में से एक है। नौ वर्ष की उम्र में मेरे अमीर डैडी मुझे ये योग्यता सिखाने लगे जो बी और आई क्वाड्रेंट में सफल होने के लिए आवश्यकता होती है। किसी व्यक्ति को भीतर जाकर उसके मूलभूत केंद्र में झांकना एक ऐसी योग्यता है। अमीर डैडी कहा करते थे, जब मैं किसी व्यक्ति की बात सुनता हूँ तो मैं उसकी आत्मा को देखने और महसूस करने लगता हूँ। नौ वर्ष की उम्र में से ही अपने अमीर डैडी के साथ बैठने लगा जब वे लोगों को नौकरी पर रखते और उनका इंटरव्यू लेते थे। या मैंने लोगों का शब्द को सुनकर मूलभूत जीवन को पहचानने का तरीका सीखा जो मेरे अमीर डैडी ने के अनुसार उनकी आत्माओं से आते हैं। ई क्वाड्रेंट के शब्द। ई यानी कर्मचारी क्वाड्रेंट वाले व्यक्ति कहता है, मैं एक सुरक्षित नौकरी ढूंढ रहा हूँ जिसमें अच्छी तनख्वाह और बढ़िया लाभ है। एस क्वाड्रेंट के शब्द। एस यानी सेल्फ एम्प्लॉयड क्वाड्रेंट वाला व्यक्ति कहता है, मेरी दर पैंतीस डॉलर प्रति घंटा है या मेरे सामान्य कमीशन की दर की कीमत छः प्रतिशत है, या मुझे ऐसा लोगों नहीं मिलते जो सही तरीके से काम करना चाहते हो, या मुझे इस प्रोजेक्ट में बीस घंटे और लगेंगे। बी क्वाड्रेंट के शब्द। बी या बिजनेस मालिक क्वाड्रेंट वाला व्यक्ति इस तरह की बातें कहता है, मैं अपनी कंपनी को चलाने के लिए एक नया प्रेसिडेंट ढूंढ रहा हूँ। आई क्वाड्रेंट के शब्द। आई या निवेशक क्वाड्रेंट वाला व्यक्ति इस तरह की बातें करता है, मेरा कैश फ्लो लाभ कैश फ्लो लाभ का आंतरिक दर पर आधारित है या लाभ का वास्तविकता दर पर।
शब्द उपकरण है। एक बार जब मेरे अमीर डैडी जान लेते थे कि जिस व्यक्ति का इंटरव्यू ले रहे थे वे वे कम से कम उस समय मूलभूत रूप से किस क्वाड्रेंट में है तो वे यह जान जाते थे कि दरअसल किन चीज़ों की तलाश कर रहे हैं। वे यह देखते थे कि उनके पास उस दिन उसे देने के लिए क्या है। इसके बाद वे यह देख करते थे कि उससे बात करते समय किन शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं। अमीर डैडी हमेशा कहा करते थे, शब्द शक्तिशाली उपकरण होते हैं। अमीर डैडी लगातार अपने पुत्रों और मुझे ये यही याद दिलाते हैं, अगर तुम लोगों को लीडर बनना चाहते हो तो तुम्हें शब्दों को प्रयोग में निपुण होना चाहिए। बी की आवश्यक योग्यताओं में से एक शब्द का प्रयोग में निपुण होना है। इसका मतलब यह जानना है कि कौन से शब्द अलग अलग तरह के लोगों पर किस तरह का काम करता है। उन्होंने हमें प्रशिक्षित किया कि हम सावधानी से किसी व्यक्ति के शब्द को सुने। इससे हमें पता लग जाएगा कि हम किन शब्दों का प्रयोग करना चाहिए और कब करना चाहिए ताकि उस व्यक्ति के साथ सम्मत प्रभावी ढंग से चर्चा हो सके। अमीर डैडी समझते थे एक शब्द एक तरह के व्यक्ति को रोमांचित कर सकता है, जबकि वही शब्द दूसरी तरह के व्यक्ति को पूरी तरह से रोक सकता है। उदाहरण के लिए, जोखिम शब्द आई क्वाड्रेंट वाले व्यक्ति के लिए रोमांचक हो सकता है, जबकि यही शब्द ई क्वाड्रेंट के व्यक्ति के मन में डर पैदा कर सकता है। अमीर डैडी जोर देकर कहते थे कि अच्छा लीडर बनने के लिए हमें पहले अच्छा श्रोता बनना पड़ेगा। अगर आप किसी व्यक्ति के शब्द नहीं सुनोगे तो आप उसकी आत्मा की आवाज़ नहीं सुन पाओगे। अगर आप उस व्यक्ति की आत्मा की आवाज़ सुनने पा, सुन पाओगे तो आप या के, या कभी नहीं जान पाओगे कि आप किससे बात कर रहे हो। मूलभूत अंतर, शब्द सुनो, आत्माओं को महसूस करो। वे ऐसा इसलिए कहते थे क्योंकि शब्दों के चयन के पीछे व्यक्ति के मूलभूत जीवन को और अंतर होते हैं। नीचे कुछ आम बातें दी गई है जो एक क्वाड्रेंट के लोगों को दूसरे क्वाड्रेंट के लोगों से अलग करती है। ई, कर्मचारी। जब मैं सुरक्षा या सुविधाओं शब्द सुनता हूँ तो मुझे इस बात का एहसास होने लगता है कि सामने वाला मूलभूत रूप से क्या कहाँ से हो सकता है। सुरक्षा एक ऐसा शब्द है जिसका प्रयोग अक्सर तभी किया जाता है जब मन में डर का भाव है। जब कोई व्यक्ति डर हुआ हुआ महसूस करता है तभी वह आमतौर पर सुरक्षा की आवश्यकता जैसे वाक्यांश का प्रयोग करता है। ऐसी बातें मूलभूत से ई क्वाड्रेंट का व्यक्ति कहता है। जब बात पैसे या नौकरी की आती है तो बहुत से लोग डर के भाव से बुरी तरह आंतरिक हो जाते हैं जो आर्थिक असुरक्षा से उत्पन्न होती है, इसलिए उन्हें सुरक्षा की आवश्यकता होती है। सुविधा या अर्थ या अर्थ है कि लोगों को अतिरिक्त पुरस्कारों को भी पसंद करते हैं जो साफ लिखे हो, कोई परिभाषित और निश्चित अतिरिक्त लाभ जैसे हेल्थ केयर या रिटायरमेंट प्लान। कुंजी यह है कि वे सुरक्षित महसूस करना चाहते हैं और लिखित सुरक्षित चाहते हैं। अनिश्चितता उन्हें सुखी नहीं बनाती बल्कि निश्चितता बनाती है। उनकी आंतरिक भावना कहती है, मैं आपका या यह दूँगा और आप बदले में मुझे यह देने का वादा करो। वे चाहते हैं कि उनका डर किसी हद तक निश्चिंत से संतुष्ट हो जाए, इसलिए जब रो, रोज़गार की बात आती है तो वे सुरक्षा और प्रबल समझौतों की तलाश करते हैं। वे सही होते हैं जब वे कहते हैं, धन में मेरी इतनी ज़्यादा रुचि नहीं है। उनके लिए सुरक्षा अक्सर धन से ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। कर्मचारी की श्रेणी में कंपनी के प्रेसिडेंट से लेकर दरबार तक कोई भी आ सकता है। वह क्या काम करता है यह महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण तो समझ वह समझौता है जो वह खुद को नौकरी पर रखने वाली कंपनी या व्यक्ति के साथ करता है। एस एस यानी सेल्फ एम्प्लॉयड। ये लोग खुद को अपने बॉस बनना चाहते हैं या अपनी मनोमर्जी से काम करना चाहते हैं। मैं इस समूह को खुद काम करने वाला कहता हूँ। जब पैसे की बात आती है तो अक्सर प्रबल ऐसा एस यह पसंद नहीं करता कि उसकी आमदनी दूसरे पर निर्भर हो। दूसरे शब्द में अगर एस क्वाड्रेंट को लोग कड़े मेहनत करते हैं तो वे अपने काम के लिए भुगतान पाने की आशा करते हैं। एस क्वाड्रेंट के लोग कभी यह पसंद नहीं करते कि जो धन वे कमाते हैं उसकी मात्रा किसी ऐसे व्यक्ति का समूह द्वारा निर्धारित या निश्चित किया जाए जो उनके बराबर कड़ी मेहनत नहीं करता, कर सकता। अगर वे कड़ी मेहनत करते हैं तो वे उन्हें अच्छा भुगतान करें। वे यह बात भी समझते हैं कि अगर वे ज़्यादा मेहनत कर नहीं कर सकते तो वे ज़्यादा भुगतान पाने की योग्य नहीं है। जब बात पैसे की आती है तो वे बहुत ज़्यादा स्वतंत्र मानसिकता से हो जाते हैं। डर का भाव। ई यानी कर्मचारी अक्सर धन ना होने करने का डर के प्रतिक्रिया करता हुआ सुरक्षा खोजता है, जबकि एस की प्रतिक्रिया बिल्कुल अलग होती है। इस क्वाड्रेंट के लोग डर के कारण सुरक्षा नहीं चाहते, बल्कि स्थिति का पूरा नियंत्रण अपने हाथ में लेना चाहते हैं और अपने काम से स्वतंत्र करना चाहते हैं। इसलिए मैं एस समूह को खुद काम करने वाला कहता हूँ। जब डर और आर्थिक जोखिम की बात आती है तो ये लोग बैल के सींग पकड़कर मुकाबला करना चाहते हैं। इस समूह में आपको अच्छी तरह से शिक्षित प्रोफेशनल मिलेंगे जिन्होंने स्कूल कॉलेजों से बरसों तक पढ़ाई की, जैसे डॉक्टर, वकील, दंत चिकित्सक। इस समूह में वे लोग भी आते हैं जिन्होंने पारंपरिक शिक्षित अतिरिक्त अन्य शैक्षिक मार्ग चुने हैं। इस समूह में कम कमीशन पर काम करने वाले सेल्समैन, उदाहरण के लिए रियल एस्टेट एजेंट और छोटे बिजनेस मालिक आते हैं। इस समूह का प्रिय गीत होता है, कोई भी मुझे बेहतर काम नहीं, मुझसे बेहतर काम नहीं करता या मैंने इस अपने तरीके से किया है। सेल्फ एम्प्लॉयड लोग प्राय प्रलप पुनर्भाती होते हैं। वे अक्सर किसी काम को सर्वश्रेष्ठ ढंग से करना चाहते हैं। वे अपने मन में सोचते हैं कि कोई दूसरा उस काम को उनसे ज़्यादा अच्छी तरह से नहीं कर सकता, इसलिए वे किसी दूसरे पर भरोसा नहीं कर पाते और वह उनके मनपसंद काम करने को उनके तरीके से कर सकता है, उस तरीके से जैसे कि वो सब सही तरीका मानते हैं। कई मायनों में वे सच्चे शिल्पी होते हैं जिनकी अपनी व्यक्तिगत शैली और काम करने के तरीके होते हैं और इसलिए हम उनकी सेवा लेते हैं। अगर आप किसी भी ब्रेन सर्जन का से, सेवा लेते हैं तो आप यह चाहते हैं कि उसके पास बरसों का परीक्षण और अनुभव हो, परंतु सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वह पूर्ण पूर्णतावादी हो या दंत चिकित्सक, हेयर स्टाइलिस्ट, मार्केटिंग प्रबंधक, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन के या कंपनी के परीक्षण के बारे में सही है। आप सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति की सेवा ही लेना चाहते हैं।
इस समूह के लोग के लिए धन सबसे महत्वपूर्ण चीज़ नहीं है। उनके लिए अपनी स्वतंत्रता, चीज़ों को अपने तरीके से करने की आज़ादी, अपने क्षेत्र में उत्कृष्ट के लिए उत्कृष्टता के लिए सम्मान पाना धन कमाने से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। उनके काम करवाने का सर्वश्रेष्ठ तरीका यह होता है कि उन्होंने काम सौंपते समय बता देते हैं कि आपको काम आप आप क्या करवाना चाहते हैं और फिर उस काम को करने के लिए उन्होंने मुक्त छोड़ देते हैं। उन्हें निगरानी की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ ज़्यादा दखलंदाजी करेंगे तो ये काम छोड़कर चल जाएँगे और आपको सा, साफ कह देंगे कि किसी दूसरे से काम करवा ले। दरअसल पैसा उनके लिए पहला स्थान नहीं होता, उनकी स्वतंत्रता होती है। इस समूह को अपना काम करवाने के लिए दूसरे लोगों को नौकरी पर रखने में बहुत मुश्किल होती है क्योंकि उन उनके हिसाब से कोई भी उनके जितना श्रेष्ठ नहीं होता। इसी वजह से वे समूह अक्सर कहता है, इन दिनों अच्छे सहायक मिलना मुश्किल है। इसके अलावा अगर यह समूह अपना काम करना करवाने के लिए किसी को प्रशिक्षित करता है तो नया प्रशिक्षित व्यक्ति अक्सर अपना खुद का काम शुरू करने के लिए, अपना खुद का बॉस बनने के लिए, चीज़ों को अपने तरीके से करने के लिए और अपने व्यक्तिगत का व्यस व्यक्त करने का अवसर पाने के लिए उन्हें छोड़कर चला जाता है। कई एस टाइप के व्यक्ति दूसरे को नौकरी पर रख रखने और उन्हें प्रशिक्षित करने में हिचकिचाते हैं क्योंकि एक बार प्रशिक्षित होने के बाद ही व्यक्ति अक्सर उनकी प्रतियोगी के रूप में खड़े हो जाते हैं। इसी वजह से उन्हें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और और अपने तरीके से काम करना करते रहना पड़ता है। बी बिजनेस मालिक। इस समूह के लोग एस क्वाड्रेंट के लोग लोगों के लगभग विपरीत होते हैं। जो सोचते हैं बी होते हैं, जो सच्चे बी होते हैं वे ई एस बी आई यानी कि चारों श्रेणियों के लोगों से घिरे रहना पसंद करते हैं। एस के विपरीत जो काम सौंपना पसंद नहीं करते क्योंकि कोई दूसरा उस काम को उनसे बेहतर तरीके से नहीं कर सकता, सच्चा बी काम सौंपना पसंद करता है। बी का सच्चा लक्ष्य है उस काम को खुद कर खुद क्यों करो जब आप उसे करवाने के लिए किसी और को नौकरी पर रख सकते हो और वह उससे बेहतर तरीके से आपको काम कर सकता है। हेनरी फोर्ड इसी सा, सांचे में फिट होते हैं। यह कहानी लोकप्रिय है कि कुछ तथाकथित बुद्धिजीवियों एक बार फोर्ड को अज्ञानी साबित करने के लिए आए। उन्होंने दावा किया कि फोर्ड में ज्ञान का अनुभव अभाव है। इस पर फोर्ड ने उन्हें अपने ऑफिस में बुलवाया और कोई कोई भी सवाल पूछने की चुनौती दी। इस पर वे अमेरिका के सबसे शक्तिशाली उद्योगपति के चारों तरफ बैठे और सवालों के बौछार करने लगे। फोर्ड ने उनके सवाल उनके सारे सवाल सुने सवाल सुने। उसके बाद फोर्ड ने अपनी मेज पर रखे फ़ोन घुमाए और अब कुछ प्रतिभाशाली सहयोगिता को बुलाया। फोर्ड ने उनसे बुद्धिजीवियों को सवालों का जवाब देने को कहा जो उन्हें तत्काल दे दिए। अंत में फोर्ड ने उन बुद्धिजीवियों से कहा कि वे ऐसा सवाल का जवाब देने के लिए कॉलेज में शिक्षित स्मार्ट लोगों को नौकरी पर रखना बेहतर समझते हैं ताकि उनका दिमाग अधिक महत्वपूर्ण काम करने के लिए खाली रहे, जैसे सोचने के लिए। फोर्ड ने कहा, सोचना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है, इसलिए बहुत काम कम लोग यह काम करते हैं।
लीडरशिप लोग सर्वश्रेष्ठ स्वरूप के को सामने ला, लाना है। लीडरशिप लोगों के सर्वश्रेष्ठ स्वरूप को सामने लाना है। मेरे अमीर डैडी के आदर्श हेनरी फोर्ड थे। वे मुझे फोर्ड और स्टैंडर्ड ऑयल के संस्थान जॉन डी रॉकफेलर जैसे लोगों के बारे में लिखी पुस्तकें पढ़ाते पढ़वाते थे। अमीर डैडी लगातार अपने बेटे और मुझे लीडरशिप तथा बिजनेस की तकनीकी योग्यताओं सीखने के लिए प्रोत्साहित करते थे। पीछे मुड़कर देखने समय में अब समझ में आता है कि बहुत से लोग एक एक या दूसरी योग्यताओं हो सकती है, परंतु सफल बी बनने के लिए आपको दरअसल दोनों ही योग्यताओं की ज़रूरत होती है। अब आप मुझे यह यह एहसास भी होता है कि दोनों ही योग्यता सीखी जा सकती है। बिजनेस और लीडरशिप विज्ञान भी है और कला भी। मेरा मेरे लिए दोनों ही जीवन पर चलने वाला अध्याय अध्ययन है। एस टाइप के बिजनेस और बी टाइप के बिजनेस में अंतर। जो लोग सच्चे बी होते हैं वे अपने बिजनेस को एक साल या इससे भी ज़्यादा समय को छोड़कर जा सकते हैं। हो सकता है कि जब वे लौटे तो उनका बिजनेस पहले से ज़्यादा लाभदायक और बेहतर स्थिति में हो। परंतु सच्चे एस टाइप के लोग बिजनेस में अगर एक साल या इससे ज़्यादा समय के लिए कहीं चले जाए तो इस बात का संभव है कि वापस लौटने तक उनके पास बिजनेस ही नहीं बचेगा। इनमें क्या अंतर है? आसान शब्दों में एस काम का स्वामी होता है जबकि बी सिस्टम का स्वामी होता है। अपने सिस्टम को चलाने के लिए बी योग्य व्यक्तियों को नौकरी पर रखता है। दूसरे तरीके से कहा जाए तो बहुत से मामलों में एस खुद को सिस्टम एस खुद ही सिस्टम होता है, इसलिए वह अपना काम छोड़कर नहीं जा सकता। दंत चिकित्सक का उदाहरण ले। एक दंत चिकित्सक डेंटिस्ट कॉलेज में कई साल तक पढ़ता है ताकि यह एक आत्मनिर्भर सिस्टम बन बनना सीख सके। आपको दांतों में दर्द होता है, आप डेंटिस्ट के पास जाते हैं, वह आपके दांत को दर्द ठीक कर देता है। आप उसकी फ़ीस देते हैं और घर आ जाते हैं। आप खुश होकर अपनी सभी दोस्तों के योग्य डेंटिस्ट के बारे में बताते हैं। बहुत से मामलों में डेंटिस्ट पूरा काम खुद ही कर कर सकता है। समस्या यह है कि जब डेंटिस्ट छुट्टियों पर मनाने के लिए बाहर घूमने जाता है तो उसकी आमदनी भी उसके साथ बाहर घूमने चली जाती है। बी बिजनेस मालिक हमेशा के लिए छुट्टियों मनाने बाहर जा सकता है क्योंकि वह काम नहीं काम का नहीं बल्कि कि पूरी सिस्टम का स्वामी होता है। अगर बी छुट्टियाँ मनाने बाहर चला जाए तो पैसा आना अगर बी छुट्टियाँ मनाने बाहर चला जाए तो पैसा आना बंद नहीं होगा। बी के रूप में सफल होने के लिए आप दो चीज़ों की ज़रूरत होती है, सिस्टम का नियंत्रण या स्वामित्व और लोगों का नेतृत्व करने की योग्यता। एस की वो अगर बी बनाना है तो उसे अपनी मूल प्रकृति को बदलना होगा और सिस्टम के बारे में अपनी जानकारी को भी। बहुत से लोग यह नहीं कर पाते या वे अक्सर सिस्टम को गहराई से जुड़े होते हैं। क्या आप मैकडोनल्ड से ज़्यादा अच्छा हैमबर्गर बना सकते हैं? बहुत से लोग मुझसे सलाह मांगते हैं कि नई कंपनियाँ कैसे शुरू करें या वे मुझसे पूछते हैं कि किसी नए प्रोडक्ट या विचार के लिए धन कैसे जुटाया जाए।
मैं आमतौर पर दस मिनट तक सुनता हूँ। इतने समय में मैं समझ जाता हूँ कि उनका फोकस कहाँ है, प्रोडक्ट पर है या बिज़नेस के सिस्टम पर। उन दस मिनटों में अक्सर इस तरह की शब्द मैं सुनता हूँ। अच्छे श्रोता बन, बनने और शब्दों के माध्यम माध्यम से किसी व्यक्ति की आत्मा को मूलभूत जीवन मूल्य समझने का महत्व पर ध्यान दें। अमुक कंपनियाँ जो प्रोडक्ट बनाती है उसे काफ़ी बेहतर है। मैं, मैंने हर जगह देखा है किसी के पास यह प्रोडक्ट नहीं है। मैं आपको इस प्रोडक्ट का विचार दूँगा, बदले में आपको सिर्फ़ पच्चीस प्रतिशत हिस्सा चाहता हूँ। मैं किसी, मैं इस प्रोडक्ट, पुस्तक, संगीत को एल्बम आविष्कार पर बरसों से मेहनत कर कर रहा हूँ। ये उस व्यक्ति के शब्द है जो आमतौर पर क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से यानी ई या एस के, एस वाले हिस्से में काम कर रहा है। इस समय नम्र रहना महत्वपूर्ण है क्योंकि हमारा सामना उन मूलभूत जीवन मूल्यों और विचारों से हो रहा है जो अक्सर बरसों से गहराई में दबे हुए हैं, शायद पीढ़ियों दर पीढ़ी हस्तांतरित होते आ रहे हैं। अगर मैं नम्र या धैर्यवान ना रहूँ तो मैं किसी कोमल और संवेदनशील विचार को नष्ट कर सकता हूँ और इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि मैं दूसरे क्वाड्रेंट में विकसित होने वाले तैयार व्यक्ति को चोट पहुँचा सकता हूँ। हैमबर्ग और हैमबर्गर और बिज़नेस। चूँकि मुझे नम्र रहना है, इसलिए मैं अक्सर अपनी बात को स्पष्टता करने के लिए मैकडोनल्ड हैमबर्गर के उदाहरण का प्रयोग करता हूँ। उनकी बात सुनने के बाद मैं धीमे से पूछता हूँ, क्या आप मैकडोनल्ड से ज़्यादा अच्छा हैमबर्गर बना सकते हो? अब तक मैंने नए विचार या प्रोडक्ट वाले जितने लोगों से बातचीत की है, उन सभी ने कहा हाँ, वे सब मैकडोनल्ड से ज़्यादा अच्छा हैमबर्गर बना सकते हैं। इस मोड़ पर मैं उन्हें अगला सवाल यह पूछता हूँ, क्या आप मैकडोनल्ड से ज़्यादा अच्छा बिज़नेस सिस्टम बना सकते हैं? कुछ लोग तत्काल अंतर समझ लेते हैं और कुछ नहीं समझ पाते। मैं उन्हें समझाता हूँ कि अंतर यह है कि क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से यानी बेहतर बर्गर बनाने का विचार पर केंद्रित है या फिर क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से यानी बिज़नेस सिस्टम पर। मैं यह बताने का सर्वश्रेष्ठ प्रयास करता हूँ कि बहुत से उद्यमी अत्यधिक अमीर मल्टीनेशनल कंपनियाँ से बेहतर प्रोडक्ट या सेवाएँ दे रही है, ठीक उसी तरह जिस तरह अरबों लोग मैकडोनल्ड से बेहतर बर्गर बना सकते हैं, परंतु सिर्फ़ मैकडोनल्ड के पास ऐसा सिस्टम है जो अरबों हैमबर्गर बेच सकता है। आई आई निवेशक पैसे से पैसा कमाता है। उन्हें काम करने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि उनका पैसा उनके लिए काम करता है। आई क्वाड्रेंट अमीरों के खेल का मैदान है। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि लोग आपको पैसा किस क्वाड्रेंट से कमाते हैं। अगर वे अमीर बनना चाहते हैं तो उन्हें अंततः आई क्वाड्रेंट में आना ही पड़ेगा। आई क्वाड्रेंट में ही धन दौलत ब, में बदलता है। कैशफ्लो क्वाड्रेंट यह कैशफ्लो क्वाड्रेंट है। क्वाड्रेंट का अंतर सिर्फ़ यह बताता है कि आमदनी कहाँ से होती है। ई कर्मचारी, S self employed, B business मालिक या आई निवेशक इन्वेस्टर। ये अंत नी, नीचे सारांश में दिए गए हैं। ई आपके पास नौकरी है, बी आप इस सिस्टम के स्वामी हैं और लोग आपके लिए काम करते हैं, एस आप अपने काम से के स्वामी हैं, आई धन आपके लिए काम करता है।
एस टाइप का बिज़नेस बनाने एस टाइप का बिज़नेस बनाने के लिए ब्याज बजाय कीम और मैंने बी टाइप का बिज़नेस बनाने का निर्णय लिया। इसके कई कारण थे। उनमें से एक प्रमुख कारण यह था कि दूसरे लोगों को समय का प्रयोग करने के दीर्घकालीन लाभ को पहुँच पहचानना था। सफल एस बन बनने का एक नुकसान यह था कि सफल सफलता मिलने के बाद ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। दूसरे शब्दों में अच्छा काम का परिणाम यह होता है कि ज़्यादा कड़ी मेहनत करनी पड़ती है और ज़्यादा घंटे काम करना पड़ते हैं। बी टाइप का बिज़नेस में सफल बनने का परिणाम यह होता है कि सिस्टम का विस्तार होता है और अधिक लोगों को नौकरी पर रखा जा सकता है। दूसरे शब्दों में आप कम समय तक काम करते हैं और ज़्यादा कमाई करते हैं और अधिक खाली समय का आनंद लेते हैं। इस पुस्तक का बाकी हिस्सा यह योग्यताओं और मानसिकताओं का वर्णन करता है जो क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से के लिए आवश्यक है। मेरे अनुभव से दिए गए हिस्से में सफल होने के लिए एक अलग मानसिक और अलग तकनीकी योग्यताओं की ज़रूरत होती है। अगर लोग लचीले हो और अपनी मानसिकता में परिवर्तन कर सकते हो तो मैं सोचता हूँ कि अधिक आर्थिक सुरक्षा या स्वतंत्रता हासिल करने के लिए प्रक्रिया उन्हें उनका आसान आसान लगेगी। दूसरे लोगों के लिए यह प्रक्रिया बड़ी कठिन हो सकती है क्योंकि बहुत से लोग एक क्वाड्रेंट एक मानसिकता से जकड़े रहते हैं। कम से कम आप यह जान जाएँगे कि कुछ लोग कम काम करने के बावजूद ज़्यादा काम क्यों कमाते हैं, कम टैक्स क्यों देते हैं और आर्थिक रूप से दूसरों से ज़्यादा सुरक्षित महसूस करते हैं। इसका संबंध सिर्फ़ यह जानना है है कि किस क्वाड्रेंट से कम काम करना है और कब करना है। कैश फ्लो क्वाड्रेंट नियमों की पुस्तिका नहीं है। यह सिर्फ़ उन लोगों के लिए है, एक दीर्घ दीक्षिका है जो इसकी प्रयोग करना चाहते हैं। इसके, इसमें कीम और मुझे आर्थिक संघर्ष से अधिक सुरक्षा तक पहुँचाया और फिर आर्थिक स्वतंत्रता तक तक। पैसे के लिए कड़ी मेहनत करने से में हम अपनी पूरी ज़िंदगी बर्बाद नहीं करना चाहते थे। पैसा पैसे को खींचता है। चाहे लोग कितना ही ज़्यादा पैसा कमाते हो, अंततः उन्हें अपनी कुछ धन आई क्वाड्रेंट में रखना ही होता है। आई क्वाड्रेंट विशिष्ट रूप से इस विचार से संबंधित है कि पैसे से पैसा कैसे खींचते हैं। या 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 विचार कि आपका पैसा इसलिए काम करता है ताकि आपको काम ना करना पड़े। दरअसल यह जानना महत्वपूर्ण है कि निवेश करने के कई अन्य प्रकार हैं। निवेश के अन्य प्रकार। लोग अपनी शिक्षा में निवेश करते हैं। पारंपरिक शिक्षा महत्वपूर्ण है क्योंकि शिक्षा जितनी बेहतर होगी, पैसा कमाने में वे आपके अवसरों भी उतने बेहतर होंगे। अगर आप कॉलेज में चार साल खर्च कर सकते हैं तो आप अपनी आमदनी कमाने की क्षमता चौबीस डॉलर से पचास हज़ार डॉलर तक प्रति वर्ष या इससे भी अधिक तक बढ़ा सकते हैं। अगर हम यह मान लें कि औसत व्यक्ति सक्रिय रूप से काम करने में चालीस साल या इससे अधिक समय बिताता है तो चार साल की कॉलेज की शिक्षा या उससे ऊँची शिक्षा उसके लिए बेहतरीन निवेश है। वफादारी और कड़ी मेहनत निवेश का एक अन्य प्रकार है, जैसे कंपनियाँ या सरकार का आजीवन कर्मचारी। इसके बदले में अनुबंधन के अनुसार व्यक्ति को आजीवन पेंशन का उपहार मिलता है। यह निवेश का ऐसा प्रकार है जो औद्योगिक युग के लिए लोकप्रिय था, परंतु सूचना युग के लिए में आने के बाद यह पुराना पड़ चुका है। बहुत से लोग बड़े परिवर्तन से निवेश करते हैं और बदले में उनके बच्चे बुढ़ापे में उनकी देखभाल करते हैं। इस प्रकार का निवेश अतीत में आम है था। दरअसल आर्थिक आर्थिक सीमाओं के कारण परिवारों के लिए अपने माता पिता के जीवन और दवा के खर्चों को झेलना आजकल दिन दिनों दिन मुश्किल होता जा रहा है। एक अन्य प्रकार का निवेश है सरकारी रिटायरमेंट योजनाएँ, जैसे अमेरिका में सामाजिक सुरक्षा और मेडिकेयर। ये योजना अक्सर कानूनी रूप से बधाई होती है, बाध्यकारी होती है और इन, इनमें से कई अक्सर तनख्वाह तनख्वाह में से कटौती कर ली जाती है, परंतु हो सकता है कि जन, जनसंख्या और जीवन के खर्च में हुए भारी परिवर्तन के कारण ये योजनाएँ आपको कुछ वायदे को निभा पाए। रिटायरमेंट का एक और स्वतंत्र निवेश वाहन व्यक्तिगत रिटायरमेंट योजना है। अक्सर संघीय सरकार इस तरह की योजनाओं में शामिल होने के लिए नियोक्ता को और कर्मचारी दोनों को टैक्स में छूट देती है। अमेरिका में 401 के रिटायरमेंट योजना लोकप्रिय है, जिसे ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में सुपर एनुएशन प्लान कहा जाता है। निवेश से प्राप्त आमदनी। हालाँकि उपयोगकर्ता सभी निवेश के ही प्रकार है, परंतु आई क्वाड्रेंट के उन निवेश पर ध्यान केंद्रित करते हैं जो आपको सक्रिय वर्ष के दौरान नियमित रूप से आय प्रदान करते हैं। इसलिए आई क्वाड्रेंट के व्यक्ति बनने के लिए आप उन्हीं मान मानदंडों का प्रयोग करें जो बाकी सभी क्वाड्रेंट के प्रयुक्त होते हैं। क्या आप वर्तमान आमदनी आई क्वाड्रेंट से प्राप्त कर रहे हैं? दूसरे शब्द में, क्या आप आपका धन आपके लिए काम कर रहा है और आप वर्तमान में आमदनी दे रहे हैं, आमदनी दे रहा है? आइए उस व्यक्ति को देखें जो निवेश के रूप में मकान खरीदता है और इसके किराए पर उठा देता है। अगर वसूल वसूल किया जाने वाला किराया मकान पर आने वाले खर्च से अधिक हो तो इस मामले में वाल, मिलने वाली आमदनी आई क्वाड्रेंट से आ रही है। यही उन लोगों के बारे में सही है जिनकी आमदनी बचत पर ब्याज या स्टॉक या और बॉन्ड पर डिविडेंड से प्राप्त होती है। आई क्वाड्रेंट में आने का पैमाना यह है कि आप इसमें कम काम किए बिना इस क्वाड्रेंट से कितना आमदनी कमा सकते हैं। क्या मेरा रिटायरमेंट अकाउंट एक प्रकार का निवेश है? रिटायरमेंट अकाउंट में नियमित रूप से पैसा जमा करना निवेश का एक प्रकार है और ऐसा करना समझदारी है। हम में से ज़्यादातर लोग तब निवेशक कहलाते ना चाहते हैं जब हमारे काम करने के दिन पूरे हो जाते हैं, परंतु इस पुस्तक में आई क्वाड्रेंट उस व्यक्ति के प्रतिनिधित्व करता है जिससे काम करने के वर्षों के दौरान निवेश करना आम से आमदनी होती है। सच तो यह है कि ज़्यादातर लोग रिटायरमेंट अकाउंट में निवेश नहीं कर रहे हैं। वे तो इस तरह आशा में अपने रिटायरमेंट अकाउंट में पैसे बचा रहे हैं कि जब वे रिटायर हो तो उन्हें जितना जमा किया हो उससे ज़्यादा बेहतर निक, बाहर निकलेगा। ज़्यादातर लोग अपने रिटायरमेंट अकाउंट में धन बचाते हैं, जबकि कुछ लोग निवेश के द्वारा अपने धन को सक्रिय प्रयोग करके अधिक आमदनी करते हैं। इन दोनों तरह के लोगों में अंतर होता है। अधिक लोग निवेशक क्यों नहीं होते हैं?
आई क्वाड्रेंट कम काम करने, अधिक धन कमाने और कम टैक्स चुकाने वाले लोगों को क्वाड्रेंट है। तो फिर अधिक लोग निवेशक क्यों नहीं हैं? उसी वजह से जिस वजह से ज़्यादातर लोग अपने खुद को बिजनेस शुरू नहीं करते। इसका सारांश एक ही शब्द में दिया जा सकता है, जोखिम। जोखिम। ज़्यादातर लोग इस विचार को पसंद नहीं करते कि वे अपने मेहनत से कमाए गए पैसे को कहीं डाल दें और वह लौटकर वापस ना आए। बहुत से लोग पैसे गंवाने के इतना डरते हैं कि वे निवेश ना करने या धन संबंधी किसी तरह के जोखिम ना लेने का विकल्प चुनते हैं, भले ही बदले में उन्हें कितना ही अधिक धन मिल सकता हो। हॉलीवुड की एक मशहूर हस्ती ने एक बार कहा था, मैंने निवेश पर मिलने वाले ब्याज के बारे में चिंतित नहीं हूँ, मैं तो निवेश यानी मूलधन के वापस लौटने के बारे में चिंतित हूँ। धन गंवाने का जोखिम निवेश को चार बड़ी श्रेणियों में विभिन्न करता है। नंबर वन, जो जोखिम विरुद्ध है, जो खेल को सुरक्षित तरीके से खेलते हैं और अपने पैसे को बैंक में रखते हैं। नंबर टू, जो निवेश करने का काम किसी और को सौंप देते हैं, जैसे किसी आर्थिक सलाहकार या mutual fund manager. Number three, जुआरी। नंबर फोर, निवेशक। जुआरी और निवेशक के बीच का अंतर होता है। जुआरी के लिए निवेश किस्मत का खेल है, निवेशक के लिए निवेश करना योग्यता का खेल है। और जो लोग निवे जो लोग किसी दूसरे की निवेश करने के लिए अपना धन सौंप देते हैं उन, उसके लिए निवेश अक्सर एक ऐसा खेल होता है जिससे वे सीखना नहीं चाहते। इन लोगों के लिए महत्वपूर्ण बात यह होती है कि वे अपना आर्थिक सलाहकार सावधानी से चुने। आने वाला अध्ययन में यह पुस्तक निवेश के सात स्तरों का विस्तार से वर्णन करेगी, जो इस विषय में अधिक प्रकाश डालेगी। अध्याय तीन, लोग सुरक्षा को स्वतंत्रता से ऊपर क्यों रखते हैं? मेरे दो दो दोनों डैडियों ने मुझे कॉलेज जाने और डिग्री लाने का सुझाव दिया, परंतु कॉलेज की डिग्री लेने के बाद मैं क्या करूँ, इस बारे में दोनों का सुझाव अलग अलग थे। मेरे उच्च शैक्षिक डैडी लगातार सलाह देते थे, कॉलेज जाओ, अच्छे नंबर लाओ और एक अच्छी नौकरी सुरक्षित खोज लो। वे क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से पर केंद्रित जीवन का सुझाव दे रहे थे, जिसका रास्ता इस तरह था, कॉलेज फिर एम्प्लॉयड। मेरे अशिक्षित परंतु अमीर डैडी हमेशा क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से पर ध्यान केंद्रित करने की सलाह देते थे, कॉलेज जाओ, अच्छे नंबर लाओ और अपनी खुद की कंपनी शुरू करो। College business. उन दोनों की सलाह अलग अलग इसलिए थी क्योंकि एक डैडी नौकरी की सुरक्षा के बारे में ज़्यादा चिंता करते थे, जबकि दूसरी आर्थिक स्वतंत्रता के बारे में ज़्यादा चिंता करते थे। लोग नौकरी की सुरक्षा क्यों चाहते हैं? बहुत से लोग नौकरी की सुरक्षा मूलतः इस कारण चाहते हैं क्योंकि उन्हें घर पर और स्कूल में यही सिखाया गया है। लाखों करोड़ों लोगों लोग इस शिक्षा का अनुसरण कर रहे हैं। हम में से बहुत से लोगों को बचपन से ही आर्थिक सुरक्षा या स्वतंत्रता के वजह नौकरी की सुरक्षा के बारे में सोचने के लिए तैयार किया गया है। और चूँकि हम में से ज़्यादातर घर पर या स्कूल में मैंने पैस, पैसे के बारे में लगभग कुछ नहीं सिखाया सीखते हैं, इसलिए यह स्वाभाविक है कि हम में से ज़्यादातर लोग आर्थिक स्वतंत्रता पाने की कोशिश करने के बजाय नौकरी की सुरक्षा के विचार में अक्सर कसकर पकड़ ले लेते हैं। अगर आप कैशफ्लो क्वाड्रेंट की ओर देखें तो आप आप पाएँगे कि बाएँ हिस्से में सुरक्षा द्वारा प्रेरित है और दाएँ हिस्से में स्वतंत्रता द्वारा।
कर्ज के जाल में उलझना। 90 प्रतिशत लोग क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से में काम करना कर रहे हैं और इसका प्रमुख कारण यह है कि उन्होंने लोगों ने स्कूल में इसी हिस्से के बारे में सीखा है। स्कूल से निकलने के कुछ समय बाद ही वे कर्ज में डूब जाते हैं। वे कर्ज में इतनी गहराई में डूब जाते हैं कि उन्हें सिर्फ उनके खर्च चलाने के लिए नौकरी या व्यवसाय की सुरक्षा की ओर कसकर पकड़ना पकड़ना पड़ता है। मैं अक्सर ऐसे युवाओं से मिलता हूँ जिन्होंने कॉलेज में डिप्लोमा कॉलेज के कर्ज के साथ मिलता है। उन्होंने, उनमें से कई ने बताया है कि वे यह देखकर निराश हो गए हैं कि वे अपनी कॉलेज की शिक्षा के लिए पचास हज़ार डॉलर से लेकर डेढ़ लाख डॉलर तक के कर्ज में डूब चुके हैं। अगर उनके माता पिता ने उन्हें पढ़ाई में के लिए पैसे दिए हैं तो वे कई साल तक आर्थिक संकट का सामना करते हैं। मैंने हाल में ही पढ़ा था कि अधिकांश अमेरिका वासियों को आज कॉलेज में पढ़ने के दौरान ही क्रेडिट कार्ड मिल जाता है और वे पूरी ज़िंदगी कर्ज में रहेंगे। ऐसा इसलिए है क्योंकि वे अक्सर उस स्क्रिप्ट का अनुसरण करते हैं जो औद्योगिक युग के में लोकप्रिय थी। स्क्रिप्ट का अनुकरण करना। अगर हम औसत शिक्षित लोगों के जीवन पर निगाह डालें तो आर्थिक स्क्रिप्ट अक्सर इस तरह से चलती है। लड़का कॉलेज जाता है, स्नातक हो जाता है, नौकरी करने लगता है और जल्द ही उसके पास खर्च करने के लिए पैसे आने लगते हैं। यह युवक अब मकान किराए पर ले सकता है, टीवी सेट खरीद सकता है, नए कपड़े खरीद सकता है, कुछ फर्नीचर खरीद सकता है और जाहिर है एक कार भी। फिर बिल आना शुरू होते हैं। एक दिन यह युवक किसी खास व्यक्ति से मिलता है, चिंगारियां भड़कती है, उन्हें प्रेम हो जाता है और वे शादी कर लेते हैं। कुछ समय के लिए जीवन सुखमय हो जाता है क्योंकि दो लोग एक व्यक्ति के खर्च में गुजारा कर रहे सकते हैं। अब उनके पास दो आमदनियां हैं जबकि उन्होंने सिर्फ एक ही मकान का किराया देना है। अब वे कुछ डॉलर बचा सकते हैं ताकि वे अपने खुद का मकान खरीद सके और जो हर युवा दंपति का सपना होता है। आखिरकार वे अपने सपनों का मकान खोज लेते हैं, अपनी जमा किया हुआ धन निकालते हैं और उसे मकान में डाउन पेमेंट में दिए देते हैं। इस तरह अब उन पर मकान का कर्ज चुकाने का किस्त का भार आ जाता है। चूँकि उनके पास एक नया घर है, इसलिए उन्हें सजावट के लिए सामान की ज़रूरत भी पड़ती है। अब वे एक फर्नीचर स्टोर में को खोजते हैं जिसका विज्ञापन में यह लुभावना शब्द लिखे होते हैं, नकद की ज़रूरत नहीं, आसान मासिक किस्तों में। जीवन अद्भुत लगता है और वे दावत देते हैं ताकि उन्हें भी सभी मित्र आकर उनका नया घर, नई कार, नई फर्नीचर और नया सामान देख सके। वे अब ज़िंदगी भर के लिए कर्ज में की गहराई में डूब चुके हैं, तभी उनका पहला बच्चा आ जाता है। अच्छी तरह शिक्षित, कड़ी मेहनत करने वाला औसत दंपति बच्चे को नर्सरी स्कूल में छोड़ने के बाद अपनी कमर कसते हैं और नौकरी करने चल जाते हैं। वे नौकरियों की सुरक्षा की आवश्यकता में जकड़े हुए हैं क्योंकि उनके आमतौर पर वे आर्थिक दिवालियेपन से सिर्फ तीन महीने की या इससे भी कम दूरी पर रहते हैं। इन लोगों के मुंह से आप अक्सर इस तरह के शब्द सुनते हैं, मैं इसे छोड़ छोड़ ही नहीं सकता, मुझे बिल बिलों का भुगतान करना है या स्नो वाइट और सात सात बौने के गीत की पंक्तियों से मिला जुला यह वाक्य है, मुझ पर कर्ज है, मुझ पर कर्ज है, इसलिए मैं काम पर जाता हूँ। सफलता का जाल।
मैं अपने अमीर डैडी से इतना ज़्यादा सीख पाया, इसका कई कारण कारण थे। उनमें से एक यह कारण था कि उनके पास मुझे सिखाने के लिए खाली समय था। जैसे जैसे वे अधिक सफल होते गए, उनके पास अधिक समय और धन आता गया। बिजनेस बढ़ने पर उन्हें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। उन्होंने तो सिर्फ अपने प्रेसिडेंट से कहना होता था कि वह सिस्टम को बढ़ा ले और काम करने के अधिक लोगों को नौकरी पर रख ले। अगर उन, उनके निवेश से अच्छा पैसा आता था तो वो धन को दोबारा निवेश करके और ज़्यादा पैसा कमाते थे। उनकी सफलता के कारण उनके पास ज़्यादा खाली समय था। वे अपने पुत्र और मेरे साथ घंटों बिताते थे। वे हमें अपने बिजनेस और निवेश की सारी बातें बताते थे कि वे जो कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। मैं स्कूल में उतना नहीं सीख रहा था जितना उनकी सीख, उनसे सीख रहा था। जब आप क्वाड्रेंट के दाएं हिस्से यानी बी और आई वाले हिस्से पर कड़ी मेहनत करते हैं तो या तो यही होता है। मेरे उच्च शिक्षित डैडी भी कड़ी मेहनत करते थे, परंतु वे क्वाड्रेंट के बाएं हिस्से में कड़ी मेहनत करते थे। कड़ी मेहनत के कारण उनकी तरक्की तो हुई, लेकिन उनकी जिम्मेदारियां भी बढ़ती गई और उनके पास अपने बच्चों के साथ बिताने के लिए समय कम होता गया। वे सुबह सात बजे नौकरी पर चल जाते थे और कई बार तो हम उन्हें देख भी नहीं पाते थे क्योंकि उनके घर लौटने से पहले हम सो जाते थे। जब आप क्वाड्रेंट के बाएं हिस्से में कड़ी मेहनत करते हैं और सफलता की सीढ़ियां पर चढ़ते हैं तो यही होता है। सफलता आपको समय को काम करा करती जाती है, भले ही आप या अधिक धन प्रदान करती है। धन का जाल। क्वाड्रेंट के दाएं हिस्से में सफलता पाने के लिए धन को ज्ञान की ज़रूरत होती है, जिसे वित्तीय बुद्धि होती है। अमीर डैडी ने इसी वित्तीय तरह प्रकटित किया है। वित्तीय बुद्धि का वित्तीय बुद्धि का इस बात से कितना संबंध है नहीं है कि आप कितना धन कमाते हैं, जितना इस बात से है कि आप अपने धन कितना रख पाते हैं। आप अपना धन से कड़ी मेहनत कर करवाते हैं और आप इसे कितनी पीढ़ियों तक अपने पास रख पाते हैं। क्वाड्रेंट के दाएं हिस्से में सफलता पाने के लिए वित्तीय बुद्धियों की जरूर होने की ज़रूरत होती है। अगर लोगों में मूलभूत वित्तीय बुद्धि नहीं है तो अधिकांश मामले में क्वाड्रेंट के दाएं हिस्से में नहीं टिक पाएंगे। मेरे अमीर डैडी में लोगों को साथ काम करना तथा धन की अच्छी समझ थी। उनमें समझ होना यह अनिवार्य भी था। उन पर धन कमाने, यथासंभव कम से कम लोगों का प्रबंधन करने, लगातार कम कम करने और अधिकतम लाभ प्राप्त करने की जिम्मेदारी थी। क्वाड्रेंट के दाएं हिस्से में सफलता पाने के लिए योग्यता आवश्यक है। मेरे अमीर डैडी ने मुझे जोर देकर बताया कि मकान संपत्ति ही नहीं बल्कि दायित्व होता है। वे इस बात से इसलिए साबित कर सकते थे क्योंकि उन्होंने हमें आर्थिक रूप से साक्षर बनाया था ताकि हम अंकों को पढ़ना में सक्षम हो सके। अपने पुत्र और मुझे सिखाने के लिए उन्होंने उनके पास खाली समय इसलिए था क्योंकि वे लोगों को प्रबंधन करने में कुशल थे। काम ही उनकी योग्यता उनके घरेलू जीवन में भी आ गई।
मेरे शिक्षित डैडी धन और कर्मचारियों का प्रबंधन नहीं कर पाते थे, हालाँकि उन्हें लगातार लगता था कि वे ऐसा कर सकते हैं। राज्य में शिक्षा प्रमुख होने के नाते वे एक सरकारी अधिकारी थे जिनके पास लाखों डॉलर का बजट और हज़ारों कर्मचारी थे, परंतु इस धन का उन्होंने कहीं नहीं कमाया था। यह टैक्स चुकाने वाला का धन था और उनका काम इसे पूरा खर्च करना था। अगर वे इसे खर्च नहीं कर पाते तो सरकार उन्हें अगले साल कम धन देती थी। इसलिए हर वित्तीय वर्ष के अंत में वे इसे पूरा खर्च करने के लिए तरीके खोजते थे। इसका मतलब यह था कि अलग अगले साल वे बजट के न्यूनतम ठहराने के लिए वे अक्सर ज़रूरत से ज़्यादा लोगों को नौकरी पर रखते थे। अजीब बात यह था कि वे जितना ज़्यादा लोगों को नौकरी पर रखते थे, उनकी समस्या उतनी ही बढ़ जाती थी। बचपन में मैंने अपने दोनों डैडियों के जीवन को देखते हुए मानसिक रूप से यह सोचने लगा कि मैं किस तरह का जीवन जीना चाहता हूँ। मेरे शिक्षित डैडी पुस्तकें पढ़ने के शौकीन थे। वे सब साक्षर तो थे, परंतु वे वित्तीय रूप से साक्षर नहीं थे। चूँकि वे अंकों अंक नहीं पढ़ सकते थे, इसलिए उन्होंने अपने बैंकर और अकाउंटेंट से सलाह लेना पड़ती थी। ये दोनों ही उतने उन्हें बताते थे कि उनका मकान संपत्ति इसका या उस उनका सबसे बड़ा निवेश होना चाहिए। इस वित्तीय सलाह के कारण ने सिर्फ़ मेरे उच्च शिक्षित डैडी ने ज़्यादा मेहनत की, बल्कि वे कर्ज में भी ज़्यादा गहराई तक डूबते चले गए। हर बार जब उनकी कड़ी मेहनत के कारण प्रमोशन मिलता था तो उनकी तनख्वाह भी बढ़ती थी, लेकिन हर बार तनख्वाह बढ़ने के साथ वे टैक्स से अधिक ऊँची दायरे में पहुँच जाते थे। चूँकि वे अधिक ऊँची टैक्स के दायरे में आ जाते थे थे इसलिए उन्हें अकाउंटेंट और बैंकर उन्हें एक ज़्यादा बड़ा मकान खरीदने की सलाह देता था ताकि वे ब्याज की किस्तों में आमदनी से घटाकर टैक्स में छूट ले सके। वे ज़्यादा पैसा कम कमा रहे थे, परंतु इसका परिणाम कुल मिलाकर यह हुआ था कि उनका टैक्स बढ़ता गया और उनका कर्ज भी बढ़ता गया। वे जितने सफल होते गए उन उतनी ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती थी और प्रियजनों के साथ बिताने के लिए उनका समय कम होता गया। जल्दी उनके सारे बच्चे घर से दूर चले गए, परंतु वे अब भी बिलों का भुगतान करने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे थे। आपके दो सब बड़े खर्च हैं। चूँकि मेरे डैडी फाइनेंस क्योंकि मेरे डैडी फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं पढ़ सकते थे, इसलिए वे धन के उस जाल में को नहीं देख पाए जिसमें वे अधिक सफल होने के साथ फंसते जा रहे थे। मैं लाखों अन्य सफल और कड़ी मेहनत करने वाले लोगों को धन के इस जाल में फंसते देख रहा हूँ। इतने अधिक लोगों को आर्थिक रूप से संघर्ष करने का कारण यह है कि बार हर बार अधिक धन कमाने के साथ हमें अब साथ वे अपने शब्दों शब्दों पर बड़े खर्च बढ़ा लेते थे। टैक्स कर्ज पर ब्याज। मज़े की बात यह है कि कर्ज की गहराई तक डूबने के लिए सरकार अक्सर टैक्स में छूट दे देती है। क्या इससे आपको जरा भी शक नहीं होता? मेरे अमीर डैडी ने वित्तीय बुद्धि को इस तरह परिभाषित किया था। इसका इस बात से उतना संबंध नहीं है कि आप कितना धन कमाते हैं, जितना इस बात से है कि आपके धन में से आप अपने पास क्या रख पाते हैं। आप अपने धन से कितनी कड़ी मेहनत करवाते हैं और आप इसे कितनी पीढ़ियों तक अपने पास रख पाते हैं। मेरे कड़ी मेहनत करने वाले शिक्षित डैडी के पास विरासत में छोड़ने के लिए जो थोड़ा बहुत धन था वह भी सरकार ने प्रोबेट टैक्स में ले लिया। स्वतंत्रता की तलाश। मैं जानता हूँ कि बहुत से लोग स्वतंत्रता और सुख की तलाश कर रहे हैं। समस्या यह कि अधिकांश लोग वो लोगों को बी और आई क्वाड्रेंट में काम करने का परीक्षण नहीं दिया गया है। इस परीक्षण का अभाव, नौकरियों की सुरक्षा, प्रोग्रामिंग और बढ़ते व्यक्तिगत कर्ज के कारण ज़्यादातर लोग वित्तीय स्वतंत्रता की अपनी तलाश कैशफ्लो क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से तक सीमित कर देते हैं। दुर्भाग्य से वित्तीय सुरक्षा या वित्तीय स्वतंत्रता ई और एस क्वाड्रेंट में बहुत कम पाई जाती है। सच्ची वित्तीय सुरक्षा या स्वतंत्रता दाएँ हिस्से में पाई जाती है। स्वतंत्रता की तलाश में नौकरियाँ बदलते रहना। कैशफ्लो क्वाड्रेंट का एक उपयोग यह भी है कि इससे किसी भी व्यक्ति के जीवन के संचालन या उसके मार्ग को परखा जा सकता है। कई लोग ज़िंदगी भर सुरक्षा या स्वतंत्रता की तलाश करते हैं, परंतु वे सिर्फ़ नौकरियाँ ही बदलते रहते हैं। उदाहरण के लिए, मेरा हाई स्कूल का एक दोस्त है। मैं लगभग हर पाँच साल बाद उसकी हालचाल सुनता हूँ और वह हमेशा रोमांचक होता है क्योंकि उससे आदर्श नौकरी मिल गई है। वह बहुत खुश है उस, क्योंकि उसे अपने सपनों की कंपनी मिल चुकी है। उसे कंपनी से प्रेम करता है क्योंकि उसे रोमांच काम कर रही है। वह अपना काम से प्रेम करता है। उसके पास महत्वपूर्ण पद है, तनख्वाह बहुत अच्छी है, लोग बहुत बढ़िया है, लाभ ढेर सारे हैं और प्रोमोशन की संभावना ढेर सारे हैं। लगभग साढ़े चार साल बाद मैं दोबारा उसके हालचाल सुनता हूँ, परंतु अब वह असंतुष्ट लगता है। जिस कंपनी के लिए वह काम करता है वह अब उसकी राय में भ्रष्ट और बेईमान है। यह कंपनी अपने कर्मचारियों से सम्मानजनक व्यवहार नहीं करती। वह अपने बॉस से नफरत करता है जिससे उसे प्रमोशन ना देकर उसके किसी अधि अधीनस्थ और प्रमोशन दे दिया है। वह कम तनख्वाह की शिकायत भी करता है। छः महीने गुजर जाने जाते हैं और वह एक बार फिर खुश नज़र आता है। वह बहुत खुश इसलिए है क्योंकि उसे आदर्श नौकरी मिल गई है दोबारा। उसके जीवन का मार्ग कुछ इस तरह दिखता है, जैसे कोई कुत्ता अपनी पूंछ का पीछा कर रहा है या इस तरह दिखता है। उसका जीवन का पैटर्न एक नौकरी छोड़कर दूसरी नौकरी तरफ़ जाना है। अब अब तक वह अच्छी तरह जी रहा है क्योंकि वह स्मार्ट, आकर्षक और व्यवहार कुशल है, परंतु उसकी उम्र ढल रही है और जो नौकरियाँ पहले उसे मिलती थी वे अब उसे, उसके युवा लोगों को मिल रही है।
उसके पास बचत के नाम पर सिर्फ कुछ हज़ार डॉलर है। रिटायरमेंट के लिए उसके पास कुछ नहीं जोड़ है। उसके पास एक मकान है जिसका वह कभी मालिक नहीं बन पाएगा और उस उसे अभी अपने बच्चों के कॉलेज की पढ़ाई का खर्च उठाना है। उसका सबसे छोटा बेटा अभी आठ साल का है और उसकी पूर्व पत्नी के साथ रहता है, जबकि उसका चौदह साल का बेटा उसके साथ रहता है। वह मुझसे हमेशा कहता रहता है, मुझे चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं अभी भी जवान हूँ, मेरे पास समय है। मैं सोचता हूँ कि अब वह क्या करे, क्या कहेगा। मेरे विचार से तो उसे तत्काल बी या आई क्वाड्रेंट में पहुँचने की गंभीर प्रयास करनी चाहिए। उसे एक नए नज़रिए और नई शिक्षण प्रक्रिया की ज़रूरत है। अगर वह ऐसा नहीं करेगा तो सुखद भविष्य की आशा धूमिल है। जब तक उसकी किस्मत अच्छी ना हो और वह लॉटरी ना जीत जाए या वह किसी अमीर महिला से शादी ना कर ले, तब तक वह ज़िंदगी भर कड़ी मेहनत ही कर की राह पर चलता रहेगा। अपने बच्चे को दोनों के लिए सबसे बुरी सलाह। अगर आप 1930 से पहले पैदा हुआ होते तो स्कूल जाओ, अच्छे नंबर लाओ और सुरक्षित नौकरी खोजो, एक अच्छी सलाह थी। परंतु अगर आप 1930 के बाद पैदा हुए तो यह एक बुरी सलाह है। क्यों? जवाब है टैक्स, कर्ज। जो लोग ई क्वाड्रेंट में आमदनी कमाते हैं उनके पास व्यवहारिक रूप से टैक्स बचने का कोई अवसर नहीं होता। आज अमेरिका में कर्मचारी होने का अर्थ यह है कि आप सरकार के साथ 50-50 परसेंट के पार्टनर है। इसका मतलब यह है कि सरकार अंततः कर्मचारी की पचास प्रतिशत या इससे अधिक आमदनी ले लेगी। इससे ज़्यादातर ज़्यादातर हिस्सा तो कर्मचारियों की तनख्वाह मिलने से पहले ही सरकार के पास पहुँच जाएगा। जब आप इस बात पर विचार करते हैं तो हैं कि सरकार आपका कर्ज से में अधिक गहराई तक डूबने के लिए टैक्स में छूट देती है, तो आप यह समझ सकते हैं कि वित्तीय स्वतंत्रता की राह ई और एस क्वाड्रेंट के अधिकांश व्यक्ति के लिए लगभग असंभव होती है। जब लोग ई क्वाड्रेंट से अधिक धन कमाते हैं, उन्हें अक्सर उन, उनके अकाउंटेंट बड़ा मकान खरीदने की सलाह देते हैं ताकि उन्हें टैक्स में अधिक छूट मिल सके, क्योंकि कैश फ्लो क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से में रहने वाले व्यक्ति को इसमें समझदारी दिख सकती है, परंतु क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से में व्यक्ति को इसमें समझदारी नहीं दिखती है। सबसे ज़्यादा टैक्स कौन देता है? अमीर लोग बहुत कम इनकम टैक्स देते हैं। क्यों? क्योंकि वे अपने धन से के धन कर्मचारियों के रूप में नहीं कमाते हैं। बेहद अमीर लोग जानते हैं कि टैक्स से बचने का सबसे अच्छा कानूनी तरीका बी और आई क्वाड्रेंट में से धन कमाना है। अगर लोग ई क्वाड्रेंट से पैसा कमाते हैं तो उन्हें इकलौती छूट यह मिलती है कि वे ज़्यादा बड़ा मकान खरीद लें और अधिक गहराई कर्ज में डूब जाए। कैशफ्लो क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से में के व्यक्ति की नज़र में यह वित्तीय समझदारी नहीं है। दाएँ हिस्से के लोगों को यह उसी तरह लगता है जैसे कोई यह कह रहा हो, मुझे एक डॉलर दे दो और मैं तुम्हें आधा डॉलर वापस कर दूँगा।
जल्दी अमीर बनो। मेरी पत्नी और मैं अपनी बेघर स्थिति में मुक्ति पाकर जल्दी ही वित्तीय स्वतंत्रता पाना चाहते थे। हमारे लिए इसका अर्थ यह था कि हम बी और आई क्वाड्रेंट से अपना धन आमदनी कमाएँ। दाएँ हिस्से के क्वाड्रेंट में आप तुरंत अमीर बन सकते हैं क्योंकि आप कानूनी रूप से टैक्स देने से बच सकते हैं। यही वजह है कि आप अधिक अधिक, अधिकाधिक धन अपने पास रखकर उस धन से अपने लिए काम करवा कर अपने जल्दी अमीर बनने पर कोशिश कर सकते हैं। स्वतंत्रता कैसे पाई जाए? टैक्स और कर्ज में वे दो प्रमुख कारण हैं जिनकी वजह से अधिकांश लोग कभी वित्तीय सुरक्षा का अनुभव नहीं कर पाते हैं और वित्तीय स्वतंत्रता प्राप्त करना नहीं कर पाते हैं। सुरक्षा सुरक्षा या स्वतंत्रता की राह कैशफ्लो क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से में पाई जा सकती है। आपको नौकरी की सुरक्षा के बारे सुरक्षा के पार जाने की ज़रूरत है। अब समय आ चुका है कि वित्तीय सुरक्षा और वित्तीय स्वतंत्रता के बीच में के अंतर को अच्छी तरह समझ लिया जाए। इन तीनों में क्या अंतर है? नौकरी की सुरक्षा नंबर वन, नंबर टू वित्तीय सुरक्षा, नंबर थ्री वित्तीय स्वतंत्रता। जैसे आप जानते हैं कि मेरे उस शिक्षित डैडी नौकरी की सुरक्षा को लेकर बेहद चिंतित थे, जैसे उनकी पीढ़ी से के ज़्यादातर लोग थे। उन्होंने यह मान लिया था कि नौकरी की सुरक्षा अर्थ वित्तीय सुरक्षा है, जब जब तक कि उनकी नौकरी नहीं मिल चली जा चली गई और उन्हें दूसरी नौकरी नहीं मिल पाई। मेरे अमीर डैडी कभी नौकरी की सुरक्षा के बारे में बात नहीं करते थे। इसके वजह वे सिर्फ वित्तीय स्वतंत्रता के बारे में बात करते थे। आप किसी किस्म की सुरक्षा या स्वतंत्रता चाहते हैं, इस सवाल का जवाब कैशफ्लो क्वाड्रेंट में पाए जाने वाले पैटर्न के अवलोकन करने से मिल सकता है। E S B I. Number one, यह नौकरी की सुरक्षा का पैटर्न है। एम्प्लॉय, इस पैटर्न वाले लोग अक्सर अपनी नौकरी में कुशल होते हैं। बहुत से बहुतों ने स्कूल कॉलेज में कई साल तक मेहनत की है और बरसों तक नौकरी का अनुभव प्राप्त किया है। भले ही भले ही उन लोगों को रिटायरमेंट प्लान बना रखा हो, परंतु समय यह है कि समस्या यह है कि वे बी या आई क्वाड्रेंट के बारे में बहुत कम जानते हैं। वे वित्तीय रूप से असुरक्षित महसूस करते हैं क्योंकि उन्होंने सिर्फ नौकरी या व्यवसाय सुरक्षा का ही प्रशिक्षण मिला है। दो पैर एक से बेहतर होते हैं। वित्तीय रूप से अधिक सुरक्षित बनने के लिए मैं यह सुझाव देता हूँ कि लोग ई या एस क्वाड्रेंट में काम कर रहे काम करते रहे, परंतु बी या आई क्वाड्रेंट में भी शिक्षित बने। जब उन्हें क्वाड्रेंट के दोनों हिस्सों में अपनी योग्यताओं पर विश्वास हो जाएगा तो वह स्वाभाविक रूप से अधिक सुरक्षित महसूस करेंगे, भले ही उनका पास पैसा कम हो, ज्ञान शक्ति है। उन उन्हें बस अपने ज्ञान का प्रयोग करने के लिए उस सही अवसर का इंतजार करना है और फिर उसके पास पैसा उनके पास पैसा आ जाएगा।
इसलिए ईश्वर ने हमें दो पैर दिए हैं। अगर हम पा हमारे पास सिर्फ एक ही पैर होता तो हम हमेशा लड़खड़ाते रहते और असुरक्षित महसूस करते। दो क्वाड्रेंट का ज्ञान होने पर जिनमें से एक बाएँ हिस्से का है और दूसरा दाएँ हिस्से का है, हम ज़्यादा सुरक्षित महसूस करते हैं। जो लोग सिर्फ अपनी नौकरी या व्यवसाय के बारे में जानते हैं उनका सिर्फ एक ही पैर होता है। हर बार जब आर्थिक हवाएँ तेज़ी से बहती हैं तो वे दो पैर वाले लोगों से ज़्यादा लड़खड़ाते हैं। नंबर दो, यह वित्तीय सुरक्षित सुरक्षा का पैटर्न है। ई क्वाड्रेंट के व्यक्ति का वित्तीय सुरक्षा इस तरह दिखती है। रिटायरमेंट अकाउंट में सिर्फ धन डालते रहना और सर्वश्रेष्ठ की उम्मीद रख करने के बजाय यह लूप दर्शाता है कि दर्शाते हैं कि लोगों को निवेश और कर्मचारी दोनों के रूप में अपनी शिक्षा के बारे में आत्मविश्वास होता है। हम नौकरी करना सीखने के लिए कॉलेज में अध्ययन करते हैं। इसी तरह मैं सुझाव देता हूँ कि आप प्रोफेशनल निवेशक बनने के लिए भी अध्ययन करें। जो पत्रकार इस बात पर विचलित था कि मैंने अपनी संपत्ति वाले कॉलम में दस लाख डॉलर कमाने के बाद भी टैक्स नहीं दिया, उससे मैं उसने मुझे यह सवाल कभी नहीं पूछा, आपने दस लाख डॉलर कैसे कमाए? मेरे हिसाब से यह यही सही सवाल है। टैक्स से कानूनी रूप से बचना आसान है, दस लाख डॉलर कमाना उतना आसान नहीं है। वित्तीय सुरक्षा का दूसरा मार्ग यही यह हो सकता है। एस क्वाड्रेंट वाले व्यक्ति का वित्तीय सुरक्षा इस तरह दिखती है, सेल्फ एम्प्लॉयड और इन्वेस्टर। इस पैटर्न का वर्णन थॉमस सेंटेली ने अपनी पुस्तक द मिलियनेयर नेक्स्ट डोर में किया है। यह बहुत बढ़िया पुस्तक है। औसत अमेरिका मिलियनेयर सेल्फ एम्प्लॉयड है, मित व्यक्तित्व से रहता है और लंबे समय के लिए निवेश करता है। ऊपर दिया गया पैटर्न इस वित्तीय जीवन पथ का प्रतिबिंबित करता है। एस से बी के इस मार्ग को प्राय बिल गेट्स जैसे बहुत से बड़े उद्यमी ने चुना है। यह सबसे आसान नहीं है, परंतु मेरे विचार में यह अच्छा मार्ग, बहुत अच्छा मार्ग है। एक से बेहतर दो है। दो क्वाड्रेंट में, खासकर बाएँ हिस्से के एक क्वाड्रेंट में और दाएँ हिस्से के एक क्वाड्रेंट में शिक्षित बनना सिर्फ एक क्वाड्रेंट में निपुण होने से बेहतर है। अध्याय दो में मैंने यह तथ्य बताया था कि औसत अमेरिका आदमी अपनी सत्तर प्रतिशत आमदनी क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से से कमाता है और तीस प्रतिशत आमदनी क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से से। मैंने पाया है कि चाहे लोग कितना भी धन कमाते हैं, अगर वे एक से अधिक क्वाड्रेंट में काम करते हैं तो वे ज़्यादा सुरक्षित महसूस करेंगे। वित्तीय सुरक्षा का अर्थ कैशफ्लो क्वाड्रेंट के दोनों हिस्से में सुरक्षित स्थान बनाना है। नंबर थ्री, यह वित्तीय स्वतंत्रता का पैटर्न है। यह अध्ययन अध्ययन का वह पैटर्न है जिसका अनुसरण मेरे अमीर डैडी ने की थी। यह वित्तीय स्वतंत्रता की राह है। यह सच्ची वित्तीय स्वतंत्रता है क्योंकि बी क्वाड्रेंट में लोग आपके लिए काम करते हैं और आई क्वाड्रेंट में लोग धन धन आपके लिए काम करता है।
आप काम करना या ना करें, लेकिन स्वतंत्रता है। इन दोनों क्वाड्रेंट में का ज्ञान आपको काम से पूरी तरह शारीरिक आज़ादी देता है। अगर आप बेहद अमीर लोगों की तरफ देखें तो वे क्वाड्रेंट के उन पैटर्न है या है। बी और आई के वृत्त उस आमदनी के पैटर्न का संकेत देता है जो माइक्रोसॉफ्ट के Bill Gates, new News Corp के रूपर्ट मर्डोक, बर्कशायर हैथवे के वॉरेन बफे और रॉस पेरोट का है। यहाँ पर मैं आपको तत्काल सावधान कर दूँ, बी और आई क्वाड्रेंट से बहुत अलग होता है। मैंने देखा है कि कई सफल बी अपने बिजनेस लाखों करोड़ों डॉलर से बेच देते हैं और नई मिली अमीरी उनका सिर फिरा देती है। वे यह सोचने लगते हैं कि उनके डॉलर से उन्हें आईक्यू का मन मापदंड, इसके लिए वे इतरित हुए आई क्वाड्रेंट में जाते हैं और उनका सारा धन गंवा देते हैं। सभी क्वाड्रेंट का खेल खेल और उनका नियम अलग होते हैं। इसके लिए भी शिक्षा और अहम पर विजय प्राप्त करना के लिए अमीर डैडी सुझाव देते हैं। वित्तीय सुरक्षा की तरह ही दोनों क्वाड्रेंट में पैर जमाने में आपको वित्तीय स्वतंत्रता के संदर्भ में अधिक स्थायी मिलता है। मार्गों का चुनाव। यह अलग अलग वित्तीय मार्ग है जिसमें से लोग अपने विकल्प चुन सकते हैं। दुर्भाग्य से ज़्यादातर लोग नौकरी की सुरक्षा का मार्ग चुनते हैं। जब अर्थव्यवस्था लड़खड़ाती लगती है तो वे अक्सर नौकरी की सुरक्षा की ओर ज़्यादा कसकर पकड़ लेते हैं। वे वहाँ पर अपनी पूरी ज़िंदगी बिताना, बिता देते हैं। कम से कम वित्तीय सुरक्षा में शिक्षित बनने की सलाह देता हूँ, जिसका मतलब यह है कि नौकरी के बारे में और अच्छे बुरे अच्छे बुरे दोनों सम, समय में अपनी निवेश योग्यताओं के बारे में आत्मविश्वास होना। यह एक बड़ा रहस्य है कि सच्चे निवेशक गिरते बाजार में ज़्यादा धन कमाते हैं। वे ज़्यादा धन इसलिए कमाते हैं क्योंकि गैर निवेशक दहशत में आकर शेयर बेच देते हैं, जबकि उसी समय इनका खरीदना चाहिए। इसलिए मैं आने वाले संभावित आर्थिक परिवर्तन में भयभीत नहीं हूँ, क्योंकि परिवर्तन का अर्थ यह है कि दौलत की अदल बदली हो रही है। आपका बॉस आपको अमीर नहीं बना सकता। वर्तमान में जो आर्थिक परिवर्तन हो रहा है वे कुछ हद तक कंपनियों की बिक्री और विलय के कारण हो रहा है। हाल ही में मेरे एक मित्र ने अपनी कंपनी बेच दी। कंपनी बिकने के के दिन उसने अपने बैंक खाते में डेढ़ डेढ़ लाख डेढ़ करोड़ डॉलर जमा किए। उसके कर्मचारियों को नई नौकरियों की तलाश करनी पड़ी। फेयरवेल पार्टियों में आंसू से भरी थी, परंतु उससे में बहुत क्रोध और द्वेष की अंतरंग भी थी। हालांकि मेरे मित्र ने उन्हें वर, वर्षों तक अच्छा वेतन दिया था, परंतु अधिकांश कर्मचारी अपनी नौकरी के पहले दिन वित्तीय रूप से जिस हाल में थे, आखिरी दिन भी उस उसी बेहतर हाल में नहीं थे।
बहुत से लोगों को यह एहसास हुआ था कि कंपनी का मालिक अमीर बन गया है, जबकि उन्होंने अपने सारा वर्ष तनख्वाह कमाने और खर्च करने में बिता दिया है। सच्चाई यह है कि आपको अमीर बनना आपके बॉस का काम नहीं है। उसका काम यह है कि सुनिश्चित करना कि आपको आपकी तनख्वाह समय पर मिल जाए। अमीर बनना आपका काम है, बशर्ते आप अमीर बनना चाहें। और आप यह काम उस पल शुरू होता है जिस पल आप अपनी तनख्वाह आपको तनख्वाह मिलती है। अगर आप अपना धन के प्रबंधन में निपुण नहीं होते तो दुनिया का सारा धन भी आपको नहीं बचा सकता। अगर आप बुद्धिमत्तापूर्वक बजट बनाएँ और या तो बी या एस आई को आई क्वाड्रेंट के बारे में सिखाता है तो आप प्रचुर व्यक्ति दौलत की राह पर है और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि स्वतंत्रता की राह पर है। मेरे अमीर डैडी अपने पुत्र और मुझे कहा करते थे, अमीर और गरीब लोगों के बीच का इकलौता अंतर यह है कि वे अपने खाली समय में क्या करते हैं। मैं इस समय में कथन से सहमत हूँ। मुझे एहसास है कि लोग लोग आज जितने व्यस्त हैं उतने पहले कभी नहीं थे और खाली समय बहुत ही कीमती होता है। फिर भी मैं यह सुझाव देना चाहूँगा कि अगर आपको व्यस्त होना है तो क्वाड्रेंट के दोनों हिस्से में व्यस्त रहे। अगर आप ऐसा करते हैं तो इस बात से ज़्यादा संभावना है कि अंततः आपको ज़्यादा खाली समय और ज़्यादा वित्तीय स्वतंत्रता मिल जाएगी। जब आप नौकरी करें तो पूरी मेहनत से करें। कृपया ऑफिस में वॉल स्ट्रीट जर्नल ना पढ़ें। पूरे दिल से काम करने पर आपको बॉस आपको अधिक सम्मान और प्रशंसा करेगा। आप नौकरी के समय के बाद आप तनख्वाह और खाली समय का क्या करते हैं, उसी से आपकी भविष्य निर्धारित होता है। अगर आप क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से में कड़ी मेहनत करते हैं तो आप हमेशा कड़ी मेहनत करते रहेंगे। अगर आप क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से में कड़ी मेहनत करते हैं तो आपके पास स्वतंत्रता पाने का अवसर होगा। मैं इस मार्ग की सलाह देता हूँ। मुझसे अक्सर क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से में के लोग पूछते हैं, आप किस मार्ग की सलाह देना, देते हैं? मैं उसी मार्ग की सलाह देता हूँ जिसकी जिसकी सलाह मेरे अमीर डैडी ने मुझे दी थी। यह वही मार्ग है जिस पर रॉस पेरोट, बिल गेट्स और उनके जैसे अन्य लोग चलते थे। कभी कभार मुझे यह शिकायत सुनने को मिलती है, परंतु मैं तो निवेशक बनना पसंद करूँगा। इस पर मैं जवाब देता हूँ, तो फिर सीधे आई क्वाड्रेंट में चल जाए। अगर आपके पास बहुत सा धन और खाली समय है तो सीधे आई क्वाड्रेंट में चले जाए, परंतु अगर आपके पास समय और धन प्रचुर मात्रा में नहीं है तो मेरे सुझाव मार्ग ज़्यादा सुरक्षित है। अधिकांश मामले में मैं लोगों के पास बहुत समय या धन नहीं होता है, इसलिए वे एक और सवाल पूछते हैं, क्यों आप पहले बी क्वाड्रेंट में जाने की सलाह क्यों देते हैं? इस चर्चा में आम तौर पर लगभग एक घंटे का समय लगता है, इसलिए मैं इसे यहाँ नहीं करना चाहूँगा, परंतु मैं अगली कुछ पंक्तियों में आपको इन अपने कारण का सारांश अवश्य बताना चाहूँगा। नंबर वन, अनुभव और शिक्षा शिक्षा। अगर आप पहले बी के रूप में सफल होते हैं तो आपको पास साक्षात आई बनने के बेहतर अवसर होगा। आई व्यक्ति बी में निवेश करता है। अगर आप पहले बिजनेस की अच्छी समझ समझ अच्छी समझ विकसित कर लेते हैं तो आप एक बेहतर निवेशक बन सकते हैं। इसके बाद आप अच्छे बी व्यक्तित्व को ज़्यादा अच्छी तरह से पहचान सकेंगे। नंबर टू, कैश फ्लो। अगर आपको कोई बिजनेस सफलतापूर्वक चला रहा है तो आपको पास आपके पास ज़्यादा खाली समय और कैश फ्लो होगा जो आई क्वाड्रेंट के उतार चढ़ाव में आपको सहारा देगा। कई बार मैं इस एस क्वाड्रेंट के ऐसे लोगों से मिलता हूँ जिनके पास इतना कम धन होता है कि वे किसी तरह के वित्तीय नुकसान का बर्दाश्त नहीं कर सकते। बाजार के एक ही झटके में वे आर्थिक रूप से बर्बाद हो जाते हैं क्योंकि वित्तीय दृष्टि में वे से वे लाल लीकर पर चलते हैं। सच्चाई यह है कि निवेश करने में पूंजी और ज्ञान की आवश्यकता होती है। कई बार यह ज्ञान हासिल करने के लिए बहुत सी पूंजी और समय की ज़रूरत होती है। अनेक सफल निवेशक जीतने से पहले कई बार हारते हैं। सफल लोग जानते हैं कि सफलता पूरी शिक्षित है। शिक्षा गलतियां करने से मिलती है और आई क्वाड्रेंट में गलतियां करने से पैसा खर्च होता है। अगर आप में ज्ञान और पूंजी दोनों की कमी है तो निवेशक बनने की कोशिश करना वित्तीय आत्महत्या की तरह है। अगर आप पहले अच्छा बी बनने की योग्यता विकसित कर लेते हैं तो आपके पास आवश्यकता कैश फ्लो होगा जो अच्छी निवेशक के लिए ज़रूरी है। और जब जब आप अपने निवेश बनाने के लिए शिक्षित हासिल कर ले तो बी के रूप में आपके द्वारा विकसित किया गया बिजनेस आपको धन उपलब्ध कराएगा। जब आप सफल निवेशक बनने की शिक्षा हासिल कर लेंगे तो आप समझ जाएंगे कि आप या क्यों कह तो या क्यों कहता हूँ कि पैसा कमाने के लिए हमेशा पैसे की ज़रूरत नहीं होती। अच्छी खबर अच्छी खबर यह है कि बी क्वाड्रेंट में सफल होना आज पहले से ज़्यादा आसान है। जिस तरह प्रौद्योगिकी के विकास ने बहुत सी चीज़ों को आसान बना दिया है, उसी तरह इनमें से बी क्वाड्रेंट में सफल होना आसान बना दिया है। हालांकि यह काम कम तनख्वाह की नौकरी पाने जितना आसान नहीं है, परंतु आज ऐसे ऐसे तंत्र बन चुके हैं जिनमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग बी क्वाड्रेंट से वित्तीय सफलता हासिल कर सकते हैं।
अध्याय चार, तीन प्रकार के बिजनेस सिस्टम।
बी क्वाड्रेंट में प्रवेश करते समय यह याद रखें कि आपका लक्ष्य है सिस्टम का स्वामी बनना और उस सिस्टम में लोगों से अपने लिए काम करवाना। आप या तो सिस्टम खुद तैयार कर सकते हैं या फिर उसे खरीद सकते हैं। सिस्टम को वह सेतु माने जो आपको कैश फ्लो क्वाड्रेंट के बाएं हिस्से से दाएं हिस्से में सुरक्षित तरीके से पहुंचाता है और यह सेतु वित्तीय स्वतंत्रता तक पहुंचाने वाला सेतु भी होता है। आज मुख्य रूप से तीन तरह के बिजनेस सिस्टम है। पारंपरिक सी टाइप कॉरपोरेशन, जहां आप अपना खुद का सिस्टम तैयार करते हैं। फ्रेंचाइजी, जहां आप बना बनाया सिस्टम खरीदते हैं। नंबर थ्री, नेटवर्क मार्केटिंग, जहां आप बने बनाए सिस्टम को खरीद कर उसका हिस्सा बनते हैं। इनमें से प्रत्येक की अपनी शक्तियां और कमजोरियां हैं, परंतु अंततः प्रत्येक में आपको एक ही चीज़ मिलती है। अगर सही तरीके से काम किया जाए तो हर सिस्टम आपको स्थानीय आमदनी प्रदान करता है और मालिक के रूप में वे आपको ज़्यादा शारीरिक श्रम करने की ज़रूरत नहीं होती, बशर्ते यह खड़ा हो जाए और सफलतापूर्वक चलने लगे। समस्या इसे खड़ा करने और सफलतापूर्वक चलाने में आती है। लोग मुझसे पूछते हैं, उन्नीस सौ पचासी में आप बेघर क्यों थे? इसका जवाब मैं कीम और इसके जवाब में मैं कीम और मैं बस यही कहते हैं, हम एक बिजनेस सिस्टम बना रहे थे। यह एक ऐसा बिजनेस सिस्टम था जो पारंपरिक कॉरपोरेशन और फ्रेंचाइजी से मिला जुला रूप था। जैसा मैं पहले ही बता चुका हूँ, बी क्वाड्रेंट में सिस्टम और लोगों दोनों से के ही ज्ञान की ज़रूरत होती है। हमने अपना खुद का सिस्टम बनाने का जो निर्णय लिया था वह कड़ी मेहनत का रास्ता था। मैं इस रास्ते पर पहले भी चल चुका था, हालाँकि मेरी बनाई कंपनियाँ डूब गई थी। हालाँकि यह कुछ वर्षों तक सफलतापूर्वक चली, परंतु अचानक यहाँ पाँचवें साल में धराशायी हो गई। जब हमें सफलता मिली तो हम पर्याप्त सिस्टम तैयार नहीं कर पाए। हालाँकि हमने बहुत मेहनत की, परंतु इसके बावजूद सिस्टम बिखरने लगा। हमें ऐसा महसूस हुआ जैसा हम एक ऐसी बड़ी नाव पर सवार थे जिसमें अचानक छेद हो गया हो। समस्या यह था यह थी कि हम उस छेद को ढूंढ नहीं पा रहे थे। हालाँकि हम अब यह पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि छेद कहाँ हुआ था, परंतु यह इतनी तेज़ी से पानी बाहर आ नहीं निकल पा रहे थे कि हम छेद को ढूंढकर उसे ठीक कर सके। अगर हमें वह मिला भी जाता तो भी हम यहाँ विश्वास नहीं था कि हम उसे बंद कर सकते थे। तुम्हारी दो तीन कंपनियाँ डूब सकती है। जब मैं हाई स्कूल में था तो मेरे अमीर डैडी ने अपने पुत्र और मुझे बताया कि 20 और 30 के बीच की उम्र में उनकी एक कंपनी डूब गई थी। उन्होंने कहा, वह मेरे जीवन का सबसे अच्छा और सबसे बुरा अनुभव था। मुझे कंपनी डूबने का अफसोस ज़रूर हुआ था, परंतु मैंने इसे सुधरने और अंततः इसकी एक बड़ी सफलता में बदलना बहुत ज़्यादा सबक सीखा। जब अमीर डैडी को यह पता चला कि मैं अपनी खुद की कंपनी शुरू करने के बारे में सोच रहा था तो वे मुझसे बोले, यह हो सकता है कि सफल और दीर्घजीवी कंपनी बनाने से पहले तुम्हारी दो तीन कंपनियाँ डूब जाए। वे अपने पुत्र माइक को अपना साम्राज्य संभालने के परीक्षण दे रहे थे। चूँकि मेरे डैडी सरकारी कर्मचारी थे, इसलिए मुझे विरासत में साम्राज्य नहीं मिलने वाला था, मुझे अपना साम्राज्य खुद बनाना था। सफलता एक खराब शिक्षक है। अमीर डैडी हमेशा कहा करते थे, सफलता एक खराब शिक्षक है। हम जब असफल होते हैं तो हमें सबसे ज़्यादा सीखते हैं, इसलिए असफल होने से कभी मत डरना। असफलता सफलता का एक प्रक्रिया का एक हिस्सा है। आप असफल हुए बिना सफल नहीं हो सकते। यही वजह है कि जीवन में वही लोग सचमुच हारते हैं जो कभी असफल नहीं होते। शायद यह एक सटीक भविष्यवाणी थी कि क्योंकि उन्नीस सौ चौरासी में मेरी जो कंपनी दिवालिया हुई वह मेरी तीसरी कंपनी थी। मैंने लाखों डॉलर कमाए थे और लाखों डॉलर गंवाए भी दिए थे। जिस समय मैं कीम से मिला उस समय एक बार फिर शून्य से अपने कारोबार को शुरू कर रहा था। उसने मुझसे मेरी दौलत के लिए शादी नहीं की। मैं यह बात इतनी अच्छी तरह इसलिए जानता हूँ क्योंकि उस समय मेरे पास दौलत थी ही नहीं। जब मैंने उसे जवाब बताया कि मैं अपनी चौथी कंपनी बनाने जा रहा हूँ तो वह पीछे नहीं हटी।
उसका जवाब था, हम इसे मिलकर बनाएँगे। और वह अपनी वायदे की पक्की थी। एक और पार्टनर के साथ मिलकर हम दोनों ने एक ऐसा बिज़नेस सिस्टम बनाया जिससे दुनिया भर में ग्यारह ऑफ़िस थे। भले ही हम इसमें काम कर रहे या ना करें, हमें इससे आमदनी होती है। शून्य से ग्यारह ऑफ़िस तक इस सफ़र में हमने पाँच साल तक कड़ी मेहनत की और अंततः हम सफल हो गए। दोनों ही डैडी मेरे सफलता पर खुश थे और उन्होंने सच्चे दिल से मुझे बधाई दी। कंपनियाँ शुरू करने के मेरे पूर्व प्रयोग में उन दोनों का कुछ पैसा डूब गया था। मुश्किल हिस्सा। मेरा मेरे अमीर डैडी का पुत्र माइक मुझसे अक्सर कहता था, मैं कभी नहीं जान पाऊँगा कि क्या मैं वह कर सकता हूँ जो तुम्हारे तुमने या मेरे डैडी ने किया है। मुझे बना बनाया सिस्टम मिल गया था और मुझे सिर्फ़ इससे चलाना सीखना था। मुझे विश्वास है कि वह अपना खुद का सफल सिस्टम बना सकता था क्योंकि उसने अपने डैडी से अच्छी तरह सीखा था। दरअसल मैं उसकी बात का मतलब समझता हूँ। कंपनी को शून्य से शुरू करने से मुश्किल बात यह है कि आपके पास दो परिवर्तनशील चीज़ें होती है, सिस्टम और उस सिस्टम में काम करने वाले लोग। अगर लोगों लोग और सिस्टम दोनों में ही छेद हो तो असफलता की संभावना ज़्यादा है। कई बार यह जानना मुश्किल होता है कि असली समस्या क्या है, असफल कौन हो रहा है, लोग या सिस्टम। फ्रेंचाइजी से पहले जब मेरे अमीर डैडी ने मुझे बी बी बनने के बारे बी बनने के बारे में सिखाना शुरू किया तब सिर्फ़ एक ही तरह का बिज़नेस हो, होता था। यह बड़ा बिज़नेस था, एक बड़ा कॉरपोरेशन जिसका आमतौर पर शहर पर अध्ययन होता था। हवाई के हमारे सब कस्बे में यह कॉरपोरेशन सुगन प्लाट प्लांटेशन था जो व्यवहारिक रूप से हर चीज़ को नियंत्रण करता था, जिसमें अन्य बड़ी कंपनियाँ शामिल थी। हमारे यहाँ बड़ी कंपनियाँ थी और कुछ एस टाइप के बिज़नेस भी थे जिन जिनके बीच में ज़्यादा कुछ नहीं था। अमीर डैडी और मेरे जैसे लोगों के लिए उन बड़ी सकर कंपनियों के शीर्ष स्तर पर पहुँचना असंभव था। अल्पसंख्यक और लोगों की यानी जापान, चीन और हवाई के नागरिक खेतों में काम करते थे, परंतु उन उन्हें कभी बो, बोर्ड रूम में घुसने की अनुमति नहीं दी जाती थी। इसलिए अमीर डैडी ने जो कुछ भी सीखा अपने प्रयोग और गलतियों से सीखा। जब मैं हाई स्कूल में पढ़ने लगा तो हमने फ्रेंचाइजी नाम की एक नई चीज़ के बारे में सुना। उस समय तक हमारे छोटे कस्बे में एक भी फ्रेंचाइजी नहीं आया था। हमने मैकडोनल्ड या केंटकी फ्राइड चिकन या टेको टेको बेल के बारे में भी नहीं सुना था। जब मैं अमीर डैडी से शिक्षा ले रहा था तो फ्रेंचाइजी हमारे शब्दशील का हिस्सा नहीं था। हमने उनके बारे में यह अफवाह में सुनी कि वे गैरकानूनी धोखाधड़ी को कारोबार और खतरनाक काम है। ज़ाहिर है अमीर डैडी ने इन अफवाहों को हकीकत मालूम करने का फैसला किया। वे फ्रेंचाइजी के बारे में जाँच पड़ताल करने के लिए हवाई जहाज़ से कैलिफ़ोर्निया गए। उनका निष्कर्ष यह था कि अफवाह निर, निराधार है। जब वे लौटे तो उन्होंने इतना ही कहा, फ्रेंचाइजी भविष्य की लहर है।
यही नहीं, उन्होंने दो फ्रेंचाइजी के अधिकार भी खरीद लिए। जब फ्रेंचाइजी के विचार ने जोर पकड़ा तो उनकी दौलत आसमान छूने लगी। वे अब दूसरे लोगों को अपने फ्रेंचाइजी के अधिकार बेचने लगे ताकि उन्हें भी अपना बिजनेस बनाने का मौका मिल सके। जब मैंने उनसे पूछा कि क्या मैं भी इसी किसी फ्रेंचाइजी के अधिकार खरीद सकता हूँ तो उन्होंने इतना ही कहा, नहीं, तुम यहाँ सीखने की राह पर बहुत दूर तक पहुँच चुके हो कि अपना खुद का बिजनेस सिस्टम कैसे बनाया जाता है, इसलिए अब बीच में मत रुको। फ्रेंचाइजी उन लोगों के लिए है जो अपना खुद का सिस्टम बनाना नहीं चाहते, वे उसे बनाने का तरीका नहीं जानते। इसके अलावा तुम्हारे पास मुझसे फ्रेंचाइजी खरीदने के लिए ढाई लाख डॉलर नहीं है। आज मैकडोनल्ड या बर्गर किंग या पिज़्ज़ा हट को बिना किसी शहर की कल्पना की बिन, किसी के बिना इस शहर की कल्पना करना मुश्किल है, परंतु एक समय था और वह समय बहुत पहले नहीं था जब उनका अस्तित्व ही नहीं था, और मेरी उम्र इतनी है कि मुझे वे दिन याद है। बी बनना कैसे सीखे? मैंने अपने अमीर डैडी का शिष्य बनकर बी बनना सीखा। उनका पुत्र और मैं दोनों ही ही थे जो बी बनना सीख रहे थे, और यही वह तरीका था जिससे बहुत से लोग सीखते हैं। इसे नौकरी करते हुए परीक्षण हासिल करना कहते हैं। यही वह तरीका है जिससे कई पारिवारिक व्यवसाय और साम्राज्य एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित किया जाता है। समस्या यह है कि बहुत कम लोग इतने सौभाग्यशाली होते हैं कि वे बी बनने के पर्दे के पीछे के पहलुओं को सीख सके। अधिकांश कॉर्पोरेट मैनेजमेंट परीक्षण कार्य आपका सिर्फ मैनेजमेंट करना सिखाता है। कंपनी आपको सिर्फ मैनेजर बनने का परीक्षण देती है। बहुत कम लोग यह सीख पाते हैं कि बी बनने के लिए सचमुच क्या आवश्यक है। अक्सर लोग बी क्वाड्रेंट की अपनी यात्रा के बीच में एस क्वाड्रेंट में उलझे रहते हैं। ऐसा मालूम हो इसलिए होता है क्योंकि वे पर्याप्त सक्सेस सिस्टम नहीं बना पाते हैं। वे सिर्फ सिस्टम का अनिवार्य हिस्सा बनकर रह जाते हैं, जबकि सफल बी एक ऐसा सिस्टम विकसित करता है जो उनके बिना भी चल सकता रहता है। ऐसे तरी, तीन तरीके हैं जो आप तेज़ी से बी क्वाड्रेंट में पहुंचा सकते हैं। एक, मार्गदर्शक खोजें। मेरे अमीर डैडी मेरे मार्गदर्शक थे। मार्गदर्शक मेंटर वह होता है जो उस काम को पहले कर चुका और सफलतापूर्वक कर चुका है। परामर्शदाता ना खोजें। परामर्श एडवाइज़र वह है जो आपको बताता है कि काम कैसे करना है, हालांकि उसे व्यक्तिगत रूप से वह काम कभी नहीं किया हो। अधिकांश परामर्शदाता एस क्वाड्रेंट में होते हैं। दुनिया ऐसे एस लोगों को भरी भरी भीड़ भरी पड़ी है जो आपने आपको बताने की कोशिश करती है कि बी या आई कैसे बना कैसे बना जाता है। मेरे अमीर डैडी एडवाइज़र नहीं बल्कि मार्गदर्शक थे। उन्होंने मुझे जो बेहतरीन नसीहत दी थी उनमें से या एक यह थी, जो जो सलाह लो उसके बारे में सावधान रहो। हालांकि तुम्हें अपना दिमाग खुला रखना चाहिए, परंतु हमेशा इस बारे में जागरूक रहना कि सलाह किसी क्वाड्रेंट से आ रही है।
मेरे अम्मी डैडी ने मुझे सिस्टमों के बारे में सिखाने के साथ यह भी सिखाया कि लोगों को मैं मैनेजर बनने के बजाय उनके लीडर कैसे बना जाता है। मैनेजर अक्सर अपने अधीनस्थ को अपने से हीन मानते हैं, जबकि लीडर्स को उन लोगों को दिशा देनी होती है जो प्रायः उन्हें ज़्यादा स्मार्ट होते हैं। अगर आपको अपना बिजनेस सिस्टम शुरू करने के लिए मूलभूत जानकारी चाहिए और आप इस विषय पर कोई उत्कृष्ट पुस्तक पढ़ना चाहते हैं तो माइक माइकल गर्बर की ई मिथ पढ़कर देखें। जो लोग अपना खुद का सिस्टम बनाना सीखना चाहते हैं उनके लिए यह पुस्तक अनमोल है। सिस्टम के बारे में सीखने का पारंपरिक तरीका यह है कि किसी प्रतिष्ठित कॉलेज में से एस बी ए की डिग्री लेकर किसी कंपनी में तेज़ी से तरक्की देने वाली कोई नौकरी खोज ले। एस बी ए की डिग्री महत्वपूर्ण है क्योंकि उसमें आपको अकाउंटिंग की मूलभूत बातें सिख सिखाते हैं और यह भी है कि किसी तरह आर्थिक आंकड़े बिजनेस को सिस्टम से संबंधित होते हैं। बरस अगर दरअसल अगर आपके पास एस बी ए की डिग्री है तो इससे यह मतलब नहीं है कि आप उन सभी सिस्टमों को चलाने में निपुण हो चुके हैं जिनसे मिलकर संपूर्ण बिजनेस सिस्टम बनता है। बड़ी कंपनियों में अवश्य सभी सिस्टम और बिजनेस के सभी पहलुओं के बारे में सीखने के लिए आपको वह दस पंद्रह दस से पंद्रह साल तक बिताने पड़ेंगे। इसके बाद आपको वह बड़ी कंपनी छोड़कर अपनी खुद की कंपनी शुरू करनी होगी। किसी सफल बड़े कॉरपोरेशन में नौकरी करना वैसा ही है जैसे मार्गदर्शक अपने तनख्वाह दे रहे हैं। मार्गदर्शक और वर्षों के अनुभव के बाद भी पहले तरीके से बहुत मेहनत लगती है। अपना खुद का सिस्टम बनाने में बहुत से प्रयोग, गलतियाँ की ज़रूरत होती है। इसमें शुरुआत कानूनी खर्च और कागजाती कार्रवाई की भी ज़रूरत होती है और यह सब उसी समय होता है जब आप अपने लोगों के से विकसित करने की कोशिश कर रहे होते हैं। Franchisee number two, franchisee system के बारे में सीखने का एक और तरीका फ्रेंचाइजी खरीदना है। जब आप फ्रेंचाइजी खरीदते हैं तो आप एक आजमाया हुआ और सफल संचालन तंत्र खरीदते हैं। ऐसे बहुत से उत्कृष्ट फ्रेंचाइजी है। अपना सिस्टम बनाने की कोशिश करने के बजाय फ्रेंचाइजी सिस्टम खरीद कर आप सिर्फ अपने लोगों को विकसित करने पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। बी बनना सीखना सीखते समय बना बनाया सफल सिस्टम खरीदने से एक बहुत बड़ी अनिश्चितता दूर हो जाती है। ज़्यादातर बैंक छूट छोटे शुरुआती बिजनेस के लिए लोन नहीं देते, परंतु फ्रेंचाइजी के लिए लोन दे देते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि बैंक सिस्टम के महत्व को अच्छी तरह पहचानता है और यह भी कि एक अच्छे सिस्टम के साथ शुरुआत करने में जोखिम कम होता है। Number three, network marketing. इस मल्टी लेवल मार्केटिंग या डायरेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम भी कहा जाता है। कानूनी तंत्र ने फ्रेंचाइजी की तरह ही शुरुआत में नेटवर्क मार्केटिंग को गैरकानूनी घोषित करने की कोशिश की थी। कुछ ऐसे देश भी हैं जिन्होंने इसे गैरकानूनी घोषित करने में सफलता पाई है या इसे बहुत बुरी तरह सीमित कर दिया है। किसी भी तरह के नए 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 सिस्टम या विचार का अक्सर इस दौर से गुजरना ही पड़ता है, जिसे अजीब या संदिग्ध रूप से विकसित किया जा सकता है। पहले तो मैंने भी सोचा था नेटवर्क मार्केटिंग धोखाधड़ी है, परंतु बरसों तक जब मैंने नेटवर्क मार्केटिंग द्वारा उपलब्ध सिस्टम का अध्ययन किया और मैंने इस प्रकार की भी बिज़नेस में अपनी कई मित्रों को सफल होते देखा तो मैंने अपनी मानसिकता बदल ली। जब मैंने अपने पूर्वग्रह छोड़ दिए और नेटवर्क मार्केटिंग पर रिसर्च की तो मैंने पाया कि बहुत से कई लोग ईमानदारी और मेहनत से सफल नेटवर्क मार्केटिंग बिज़नेस बना रहे थे। जब मैं इन लोगों से मिला तो मैंने देखा कि उन बिज़नेस को दूसरे लोगों के जीवन और वित्तीय भविष्य पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। मैं सचमुच नेटवर्क मार्केटिंग सिस्टम के महत्व को समझ गया और उसके प्रति प्रशंसा के भाव से भर गया। बहुत बहुत कम प्रवेश शुल्क लगभग 200 डॉलर के करीब देकर लोग एक एक बने बनाए सिस्टम का खरीद कर उसके प्रवेश, उसमें प्रवेश कर सकते हैं और तत्काल अपना बिज़नेस बनाना शुरू कर सकते हैं। कंप्यूटर प्रौद्योगिकी के विकास के कारण उन्हें संगठन पूरी तरह स्वचालित होते हैं। नेटवर्क मार्केटिंग सॉफ्टवेयर सिस्टम कागज़ी लिखा पढ़ी, ऑर्डर की प्रोसेसिंग, डिस्ट्रीब्यूशन, अकाउंटिंग और फाइलों को सिरदर्द लगभग पूरी तरह से संभाल लेता है। इस इस ऑटोमेटेड बिज़नेस अवसर के माध्यम से नए डिस्ट्रीब्यूटर अपने सारे प्रयास अपने बिज़नेस को बनाने के पर केंद्रित कर सकते हैं। उन्हें छोटे बिज़नेस के सामान्य शुरुआती सिरदर्द के बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं होती।
सिस्टम स्वतंत्रता का सेतु है। बेघर बनना एक ऐसा अनुभव नहीं है जिसे मैं दोहराना चाहूँ। दरअसल किम और मेरे लिए यह अनुभव अनमोल था। आज हमारे पास जो है उससे हमें स्वतंत्रता और सुरक्षा नहीं मिलती। सुरक्षा यह जानने और इस विश्वास से मिलती है कि हम दोबारा बना सकते हैं। उस मुश्किल समय के बाद हमने एक रियल एस्टेट कंपनी, एक ऑयल कंपनी, एक माइनिंग कंपनी और दो शिक्षण कंपनियाँ बनाई। इस समय में सफल सिस्टम बनाना सीखने की प्रक्रिया हमने हमारे लिए लाभदायक रही। दरअसल मैं इस प्रक्रिया से गुजरने की सलाह किसी को नहीं देना चाहूँगा जब तक कि वे सचमुच इससे ना गुजरना चाहे। कुछ साल पहले तक भी क्वाड्रेंट में सिर्फ़ उन्हीं लोगों को सफल होने का संभावना थी जो बहादुर या अमीर हो। किम और मैं निश्चित रूप से बहादुर रहे होंगे क्योंकि यह तो तय है कि हम अमीर नहीं थे। अधिकांश लोग क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से में इसलिए फंसे रहते हैं क्योंकि वे यह महसूस करते हैं कि अपना खुद का सिस्टम बनाना बहुत ज़्यादा जोखिम है। उनके लिए नौकरी में सुरक्षित बने रहना ज़्यादा स्मार्ट तरीका है। आज मूलभूत प्रौद्योगिकी में हुए परिवर्तन के कारण सफल बिज़नेस मालिक बनने में जोखिम बहुत कम हो गया है और मैंने अपने खुद के बिज़नेस सिस्टम का स्वामी होने का अवसर लगभग हर एक के लिए उपलब्ध है। फ्रेंचाइजी और नेटवर्क मार्केटिंग ने अपना सिस्टम बनाने में की मुश्किल को आसान कर दिया है। आप एक आजमाए हुए सिस्टम के अधिकार हासिल कर सकते हैं। इसके बाद आपके पास सिर्फ़ एक ही काम बचता है, लोगों को विकसित करना।
इस बिज़नेस सिस्टमों को उस सेतु के रूप में देखें जिसे आप कैशफ्लो क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से में, बाएँ हिस्से से दाएँ हिस्से तक सुरक्षित तरीके से पहुँचा सके या वित्तीय स्वतंत्रता का आपका सेतु होगा। अगले अध्याय में क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से के दूसरे भाग यानी आई निवेशक के बारे में चर्चा करूँगा। अध्याय पाँच, निवेशकों के सात स्तर। मेरे अमीर डैडी ने एक बार मुझसे पूछा था, घोड़े पर दाव लगाने वाले और शेयर खरीदने वाले में क्या फ़र्क होता है? मैंने जवाब दिया, मैं नहीं जानता। उन्होंने कहा, दोनों में ज़्यादा फ़र्क नहीं होता, इसलिए कभी शेयर मत खरीदना। तुम्हें बड़ा होकर खुद की कंपनी बनानी चाहिए जिसके शेयर ब्रोकर बेचे और दूसरे खरीदे। मेरे अमीर डैडी की इस बात का या मतलब क्या मतलब था, या मुझे काफ़ी समय तक समझ में नहीं आया। जब मैं दूसरे की निवेश नि, दूसरे को निवेश करना सीख सीखने लगा, तब कहीं जाकर मैं समझ पाया कि निवेशक कई प्रकार के होते हैं। इस अध्ययन के लिए मैं जॉन बर्ले को विशेष धन्यवाद देना चाहता हूँ। जॉन को रियल एस्टेट निवेशक के क्षेत्र में दुनिया का सबसे प्रतिभाशाली व्यक्ति में से एक माना जाता है। 25 साल की उम्र के बाद उन्होंने अपने पास का प्रयोग के बिना 130 से ज़्यादा घर खरीदे। बत्तीस साल की उम्र तक वे आर्थिक स्वतंत्रता पा चुके थे और उन्हें दोबारा काम करने की ज़रूरत नहीं थी। इसलिए मेरी तरह उन्होंने भी लोगों की शिक्षित करने का निर्णय लिया, परंतु उनका ज्ञान सिर्फ़ रियल एस्टेट तक ही सीमित नहीं था। उन्होंने अपने करियर फाइनेंशियल प्लानर के रूप में शुरू किया था, इसलिए उन्हें वित्तीय और टैक्स की दुनिया की गहराई समझ थी। साथ ही उनमें इसमें स्पष्टता से समझने की अद्भुत योग्यता भी थी। उनमें यह प्रतिभा है कि वे जटिल या अमूर्त विचारों को इतना आसान बना देते हैं कि वह कि सबकी समझ में आ जाए। लोगों को सिखाते समय उन्हें निवेशकों को छह श्रेणियों में बांटे। वर्गीकरण का आधार यह है कि निवेश में वे कितने परीक्षण है और उनमें व्यक्तित्व के गुणों में क्या अंतर है। मैंने उनकी श्रेणियों को संशोधन किया और विस्तृत किया तथा एक सातवीं श्रेणी को भी शामिल किया है। निवेशकों की दुनिया के बारे में दूसरे को सीखने में, सिखाने में कैशफ्लो क्वाड्रेंट के साथ ही उनके श्रेणी विजनों की विधि ने भी मेरी काफ़ी मदद की है। जब आप विभिन्न स्तरों के बारे में पढ़ेंगे तो शायद आप हर स्तर पर अपने परिचित लोगों को पहचान लेंगे। सीखने का वैकल्पिक अभ्यास। हर स्तर के अंत में मैंने खाली स्थान छोड़ा है जहाँ आप उस व्यक्ति का या व्यक्तित्व का नाम लिख सकते हैं जो आपको हिसाब, आपके हिसाब से उस स्तर पर हो। जब आप अपने किसी स्तर के बारे में पढ़ते समय लगे कि आप खुद उस स्तर में हो तो आप वहाँ अपना नाम लिख सकते हैं। जैसे मैंने कहा, यह सिर्फ़ एक वैकल्पिक अभ्यास है। इसका उद्देश्य विभिन्न स्तरों के बारे में आपकी समझ को बढ़ाना है। इसका लक्ष्य किसी प्रकार से आपको मित्र को नीचे दिखाना या अपमानित करना नहीं है। धन का भविष्य राजनीति, धर्म और सेक्स की तरह ही संवेदनशील होता है। इसलिए मैं यह सुझाव देना चाहूँगा कि आप अपने व्यक्तित्व विचारों से को व्यक्तिगत ही रहने दें, उन्हें सार्वजनिक रूप से व्यक्त ना करें। हर स्तर के अंत में मैंने खाली स्थान सिर्फ़ इसलिए दिया गया है कि ताकि आप अच्छी तरह से सीख सके।
यह आप पर निर्भर करता है कि आप इसका प्रयोग करना चाहते हैं या नहीं। अपनी निवेश की कक्षाओं की शुरुआत में मैं अक्सर इसी सूची का प्रयोग करता हूँ। इससे सीखने में बहुत मदद मिलती है। इससे बहुत से विद्यार्थी स्पष्टता से यह समझ जाते हैं कि वर्तमान में किस स्तर पर और भविष्य में किस स्तर पर पहुँचना चाहते हैं। मैं इसका प्रयोग काफ़ी समय से कर रहा हूँ और मैंने जान, जॉन की अनुमति से उनकी विधि में थोड़ा बहुत संशोधन कर लिया है ताकि मैं अपने अनुभव का प्रयोग कर सकूँ। कृपया सातों स्तर को सावधानी से पढ़ें। निवेशकों के साथ स्तर। स्तर शून्य। जिनके पास निवेश करने के लिए कुछ नहीं होता। इन लोगों के पास निवेश करने के लिए धन नहीं होता। वे जितना कमाते हैं उतना खर्च कर देते हैं। कई बार तो वे अपनी आमदनी से अधिक खर्च कर देते हैं। इस श्रेणी में वे तथा अमीर लोग भी आते हैं जिनके खर्च उनकी आमदनी के बराबर या उससे अधिक होती है। दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि 50 प्रतिशत वयस्क इसी श्रेणी में आते हैं। क्या आप स्तर शून्य के निवेशक को जानते हैं? स्तर एक, कर्ज लेने वाले। ये लोग उधार लेकर अपनी वित्तीय समस्याएँ सुलझाते हैं। अक्सर वे उधार लिए धन से निवेश भी करते हैं। उनका वित्तीय नियोजन इस तरह होता है कि वे पीटर से उधार लेकर पॉल की उधारी चुकाते हैं। धन के क्षेत्र में वे शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सिर घुसा लेते हैं और यह आशा तथा प्रार्थना करते हैं कि कुछ कुछ सही हो जाए। हालाँकि उनके पास कुछ संपत्तियाँ हो संपत्तियाँ हो सकती है, परंतु हकीकत यह है कि उन पर बहुत ज़्यादा कर्ज होता है। अधिकांश मामले में वे धन और खर्च की आदतों के बारे में सोचते सचेत नहीं होते। उनकी हर मूल्यवान वस्तु के साथ कर्ज जुड़ा होता है। वे भावनाओं में बहकर क्रेडिट कार्ड को अधिकांश उपयोग करते हैं। जब क्रेडिट कार्ड का कर्ज ज़्यादा हो जाता है तो वे उस कर्ज को दीर्घकालीन में होम होम इक्विटी लोन में बदल लेते हैं ताकि उनके क्रेडिट कार्ड का हिसाब चुकता हो जाए और वे दोबारा खर्च कर सके। अगर उनका मकान मूल्य बढ़ जाता है तो वे इक्विटी पर दोबारा कर्ज ले लेते हैं या फिर एक ज़्यादा बड़ा और महँगा मकान खरीद लेते हैं। वे मानते हैं कि रियल एस्टेट का मूल्य हमेशा बढ़ता है। अभी कुछ नहीं, आसान मासिक किस्तों में, जैसा वाक्य उन्हें हमेशा आकर्षित करते हैं। इन शब्दों के जाल में फंसकर वे अक्सर अवमूल्य, अवमूल्यन वाले खिलौने खरीदते हैं, जैसे नाव, स्विमिंग पूल, छुट्टियाँ और कार। वे इन खिलौनों को संपत्ति मानते हैं और जब वे खर्च, कर्ज लेने कर्ज लेने के लिए बैंक में जाते हैं तो वे आश्चर्य में पड़ जाते हैं कि बैंक इन्हें संपत्ति क्यों नहीं मानता और इसके आधार पर उन्हें कर्ज क्यों नहीं दिया। शॉपिंग करना उनका प्रिय काम है। वे ऐसी चीज़ें खरीदते हैं जिनका उन्हें ज़रूरत नहीं होती और ऐसा करते समय वे खुद से कहते हैं, खरीद भी लो, तुम इनसे आनंद लेने के हकदार हो, या तुम्हें शानदार व्यक्ति हो कि तुम्हें यह मिलना ही चाहिए, या अगर मैं अभी इसे नहीं खरीदूँगा तो हो सकता है मुझे यह दोबारा इतनी सस्ते नहीं मिले, या यह सेल में रखी है, या मैं अपने बच्चे को वह सब देना चाहता हूँ जो मुझे नहीं मिला। वे सोचते हैं कि कर्ज को लंबे समय तक चलाना रहना स्मार्ट तरीका है। वे हमेशा खुद को बदलते रहते हैं कि वे ज़्यादा कड़ी मेहनत करेंगे और किसी दिन अपना सारा कर्ज उतार देंगे।
वे जितना भी कमाते हैं उतना खर्च कर देते हैं, बल्कि कई बार तो उससे भी ज़्यादा। उन्हें उपभोक्ता कहा जाता है। दुकानदारों और कार बेचने वाले इन लोगों से प्रेम करते हैं। जब उनके पास पैसा होता है तो वे उसे तत्काल खर्च कर देते हैं। जब उनके पास पैसा नहीं होता तो वे उधार ले लेते हैं। अगर उनसे पूछा जाए कि उनकी समस्या क्या है तो वो कहेंगे कि उनकी आमदनी कम है। वे सोचते हैं कि ज़्यादा पैसा आने से उनकी समस्या सुलझ जाएगी, चाहे वे कितना भी ज़्यादा कमाते हो, वे कर्ज में गहराई में डूबे रहते हैं। उनमें से अधिकांश को यह एक एहसास ही नहीं होता कि आज वे जितना धन कमा रहे हैं, वह आंकड़ा पहले उन्हें बहुत बड़ी रकम या सपने की तरह लगता था, परंतु आज जब उन्होंने यह सपना की आमदनी हासिल कर ली है, फिर भी वे पर्याप्त नहीं है। वे यह नहीं देख पाते कि समस्या उनकी आमदनी या इसका अभाव नहीं है, बल्कि धंधा, धन संबंधी उनकी आदतें हैं। कुछ लोग अंततः गहराई में विश्वास करने लगते हैं कि उनकी स्थिति निराशाजनक है और वे हार मान लेते हैं। इसलिए वे अपने सिर को कर्ज में के दलदल में अधिक गहराई तक धंसा लेते हैं और वही चीज़ें दोहराते रहते हैं। उधार लेना, सामान खरीदना और कर्ज करते, करने की आदतों पर उनकी कतई नियंत्रण नहीं होती। जिस तरह भूखड़ आमदनी उदास होने पर लगातार खाता है, उसी तरह ये लोग उदास होने पर लगातार कर्ज करते हैं। वे खर्च करते हैं, उदास होते हैं तथा इसके बाद और ज़्यादा खर्च करते हैं। अक्सर धन का लेकर उनकी अपनी प्रियजन से बहस होती रहती है। वे इसी या उस चीज़ को खरीदने की अपनी आवश्यकता को तर्कपूर्ण साबित करने की कोशिश करते हैं। वे अपनी आर्थिक हालत को पूरी तरह से नज़रअंदाज करते रहते हैं और अध्ययन करते हैं कि किसी दिन उनकी धन संबंधी समस्या जादू से गायब हो जाएगी या उनके पास हमेशा मनचाही चीज़ें पर खर्च करने के लिए पर्याप्त धन रहेगा। हो सकता है कि इस सत्र के निवेशक अमीर दिखे, हो सकता है उसके पास बड़े घर और चमचमाती कारें हो, परंतु अगर आप गहराई से जाँच करेंगे तो आप पाएँगे कि उधार लेकर सामान्य खरीद वे सामान खरीदते हैं। हो सकता है वे बहुत सा धन कमाते हो, परंतु वास्तविकता में वे वित्तीय बर्बादी में सिर्फ़ एक व्यवसायिक दुर्घटना की दूर, दूरी पर होते हैं। मेरी क्लास में एक बार एक पूर्व बिजनेसमैन मालिक ने भाग लिया था। वह जमकर जमकर कमाओ, जमकर खर्च करो के जीवन जीवन दर्शन पर चलता था। बरसों तक उसके पास आभूषणों की दुकान की समृद्धि चेन थी, परंतु अर्थव्यवस्था में अचानक मंदी आई और उसके बिज़नेस के एक झटके में गायब हो गया। दरअसल उसके कर्ज गायब नहीं हुए। छह महीने से भी कम समय में उसके कर्ज ने उसे निगल लिया। वह मेरी क्लास में नए जवाबों की तलाश में आया था, परंतु वह यह बात मानता, मानना तो दूर पर इस पर विचार करने को भी तैयार नहीं था कि वह उसकी पत्नी स्तर एक के निवेशक थे। वह बी क्वाड्रेंट से आया आया था और वह हाई क्वाड्रेंट में अपनी अमीर बनने के सपने देख रहा था। वह इस विचार को जकड़े हुए था कि चूँकि वह सफल बिजनेसमैन था, इसकी वजह से उस, उन, इसलिए वही वह उन्हीं फॉर्मूलों का इस्तेमाल करके निवेश की दुनिया में वित्तीय स्वतंत्रता प्राप्त कर सकता था। वह उस व्यक्ति का आदर्श उदाहरण है जो यह मानता है कि बिजनेसमैन होने के कारण वह आसानी से निवेश की दुनिया में सफलता हो सकता है। परंतु यह सही नहीं है, क्योंकि बिज़नेस और निवेश के नियम एक से नहीं होते। जब तक ये निवेश बदल, बदलना ना चाहे, उनका वित्त भविष्य अंधकारमय है। बशर्ते वे किसी अमीर व्यक्ति से विवाह ना कर ले जो इन आदतों को झेलने को तैयार हो। क्या आप स्तर एक के निवेशकों को जानते हैं? स्तर दो, बचत करने वाले। ये लोग नियमित रूप से धन की छोटी मात्रा आमतौर पर जमा करते हैं। उनका धन किसी कम जोखिम और कम ब्याज वाले साधन में जमा होता है, जैसे मनी मार्केट चेकिंग अकाउंट, बचत खाता या सर्टिफिकेट ऑफ़ डिपॉजिट। अगर उनका कोई व्यक्तित्व रिटायरमेंट खाता आई I R A होता है तो वह बैंक में होता है या फिर म्यूचुअल फंड कैश अकाउंट में। प्रायः वह निवेश करने के बजाय बड़ा सामान खरीदने के लिए बचत करते हैं, उदाहरण के लिए नया टीवी, कार, छुट्टियाँ मनाने आदि। वे नकद भुगतान करने में विश्वास करते हैं। वे उधारी और कर्ज से डरते हैं। इसकी वजह वे बैंक में धन जमा होने की सुरक्षा से ज़्यादा पसंद करते हैं। हालाँकि वे यह बात जानते हैं कि मुद्रास्फीति और टैक्स में वे टैक्स के बाद वर्तमान आर्थिक माहौल में बचत के परिक्रम नकारात्मक है। इसके बावजूद वे ज़्यादा जोखिम लेने के लिए इच्छुक नहीं होते। शायद उन्हें इस बात की जानकारी नहीं है कि अमेरिकी डॉलर 1950 से अब तक 90 प्रतिशत मूल्य गंवा चुका है और हर साल उनका मूल्य बैंकिंग की ब्याज दर से तेज़ी से घटता जा रहा है। उनके पास अक्सर बीमा पॉलिसियाँ होती है क्योंकि उनके सुरक्षा की भावना से लगाया है। आप अक्सर इन लोगों को यह कहते सुनते हैं, चवन्नी बचाने का मतलब चवन्नी कमाना है, या मैं बच्चे के लिए बचत कर रहा हूँ। सच्चाई यह है कि अक्सर गहराई असुरक्षा और उन्हों और उनके जीवन को संचालित कर रही है। दरअसल वे अक्सर खुद को और उन लोगों को कम फ़ायदा कराते हैं जिनके लिए वे बचत करते हैं। वे स्तर एक के निवेशक के लगभग विपरीत होते हैं। पैसा बचाना कृषि युग में एक अच्छा विचार था, परंतु जब वे उद्योग युग में दाखिल हो गए हैं तो बचत करना स्मार्ट विकल्प नहीं रहा गया। या और भी बुरा विकल्प तब बन गया जब अमेरिका ने गोल्ड स्टैंडर्ड छोड़ दिया और हम मुद्रास्फीति के युग में प्रवेश कर गए, क्योंकि सरकार तेज़ी से नोट छापने लगी। जो लोग मुद्रास्फीति के समय से धन बचाते हैं, वे अंततः पराजित होते हैं। ज़ाहिर है, अगर हम मुद्रा कुंचन के दौर से गुजरे तो वे विजेता बन सकते, परंतु सिर्फ़ तभी जब छुपे, जब छपे हुए नोट का सचमुच कोई मूल्य बचे। दरअसल अगर आप निवेशक का अध्ययन करना ही नहीं चाहते हो और वित्तीय जोखिम को लेकर दहशत में आ जाते हो तो बचत करने और निवेश करने से बेहतर विकल्प है।
अगर आप बैंक में ही अपना धन रखते हो तो आपको इससे ज़्यादा सोचने नहीं पड़ता और आपका बैंकर आपको पसंद करते हैं। वे ऐसा क्यों क्यों नहीं करें? आप बचत खाते में जितना धन जमा करते हैं, वे हर डॉलर पर बैंक 10 से 20 डॉलर तक कर्ज देता है। बैंक जो कर्ज देता है उस पर 19 प्रतिशत तक का ब्याज वसूलता है, परंतु बैंक आपको पाँच प्रतिशत से भी कम ब्याज देता है। हम सबको बैंकर बनना चाहिए। क्या आप स्तर दो के निवेशकों को जानते हैं? स्तर तीन, स्मार्ट निवेशक। इस समूह में तीन तरह के निवेशक होते हैं। इस स्तर का निवेशक करने की आवश्यकता के बारे में जागरूक होते हैं। ये लोग company retirement plan four thousand चार फोर हंड्रेड वन के एस पी सुपर एन्यूशन में भी हिस्सा ले सकते हैं। कई बार वे म्यूचुअल फंड, स्टॉक बॉन्ड में बाहरी निवेश भी कर सकते हैं। आमतौर पर वे बुद्धिमान और सुरक्षित होते हैं। वे इस देश के दो तिहाई लोगों होते हैं जिन्हें हम मध्यम वर्ग के नाम से पुकारते हैं। दरअसल निवेश के क्षेत्रों में वे अक्सर शिक्षित नहीं होते या उनमें उस चीज़ की कमी होती है जिसे निवेश उद्योग परिष्कार करता कहता है। वे कंपनी की सालाना रिपोर्ट या कंपनी के प्रोस्पेक्टस को शायद ही कभी पढ़ते हैं। वे ऐसा कैसे कैसा कैसे कर सकते हैं? उन्हें वित्तीय रिपोर्ट पढ़ने की परीक्षण कभी कभी दी नहीं गया है। उसमें वित्तीय साक्षरता की कमी होती है। हो सकता है वे उनके पास कॉलेज की बड़ी डिग्रियाँ हो या वे डॉक्टर के या लेखापाल हो, परंतु निवेश के जीत हार वाली दुनिया में बहुत कम लोगों को औपचारिक रूप से परीक्षित या शिक्षित किया जाता है। ये इस स्तर के तीन मुख्य श्रेणियों।
श्रेणियाँ हैं। इस स्तर के निवेशक अक्सर स्मार्ट होते हैं, जिनके पास अच्छी शिक्षा और अच्छी आमदनी होती है। दरअसल इनमें नि, निम्न अंतर होते हैं। स्तर तीन ए। इस स्तर के लोगों का समूह कहता है, मुझे तंग मत करो। उन्हें खुद का विश्वास उन्हें खुद को विश्वास दिला दिया है कि वे धन के बारे में नहीं सम, नहीं समझते हैं हैं और कभी समझ भी नहीं पाएँगे। वे इस तरह की बातें कहते हैं, मुझे अंकों की अच्छी योग्यता ही नहीं है। मैं कभी नहीं समझ पाऊँगा कि निवेश कैसे काम करता है। मैं बहुत व्यस्त हूँ। इतना सारा कागजी काम या बहुत जटिल है। या बहुत झंझट का काम है। हमारे परिवार में निवेश का काम मेरी पत्नी पति पत्नी के जिम्मे है। ये लोग या तो धन को अपने रिटायरमेंट प्लान में डालकर निठल्ला कर देते हैं या फिर वे उसी किसी वित्तीय योजनाओं को दे देते हैं जो डाइवर्सिफिकेशन की सलाह देता है। इसके बाद वे अपने वित्तीय भविष्य के बारे में कभी सोचते ही नहीं। वे हर दिन कड़ी मेहनत करते हैं और खुद से कहते हैं, कम से कम मेरे पैसे रिटायरमेंट की योजना तो पास रिटायरमेंट की योजना तो है। रिटायरमेंट होने के बाद ही उन्हें यह पता चल पाएगा कि उनके निवेश कैसे थे। क्या आप स्तर तीन ए के किसी निवेशक को जानते हैं? स्तर तीन बी दूसरी श्रेणी दोषदर्शी की है।
ये लोग वे स्तर सारे कारण जानते हैं कि कोई निवेश सफल क्यों नहीं होगा। ऐसे लोगों आपके आसपास रहना खतरनाक है। वे अक्सर बुद्धिमान दिखते हैं, अधिकारपूर्वक बोलते हैं, अपने चुने हुए क्षेत्र में सफल होते हैं, परंतु अपने भौतिक मुखौटों के नीचे वे दरअसल डरपोक होते हैं। वे आपको बिल्कुल सटीक तरीके तरीके से बता सकते हैं कि जितने तरह के निवेश हो सकते हैं उनमें आप कैसे और क्यों धोखा खाएँगे। उनमें उनसे किया शेयर या निवेश के बारे में राय लेने के बाद जब आप लौटेंगे तो आपका पूरा हाल बुरा हाल होता है और आप अक्सर शंका या डर में से भरे होते हैं। ये लोग आमतौर पर इन शब्दों का प्रयोग बार बार दोहराते हैं, देखिए, मैं एक बार पहले ही मूर्ख बन चुका हूँ, अब वे मुझे लोग मूर्ख नहीं बना सकते। वे अक्सर नाम लेते हैं और इस तरह की बातें करते हैं। मेरिल में मेरिल लिंच में मेरे ब्रोकर या डीन डीन वीटर नाम लेने से उन्हें अपनी गहरी असुरक्षा पर पर्दा डालने में मदद मिलती है। परंतु अजीब बात यह है कि आप दोषदर्शी अक्सर भेड़ की तरह बाजार का अनुसरण करते हैं। काम धंधे में वे हमेशा वित्तीय पन्ने या वॉल स्ट्रीट जर्नल पढ़ते रहते हैं। वे अखबार पढ़ते हैं और काफ़ी कॉफ़ी की छुट्टियों के समय में सबके सामने अपना ज्ञान बखारते हैं। उनकी भाषा न्यूनतम निवेश शब्दशाली और तकनीकी शब्दों से भरी होती है। वे हमेशा बड़े सौदों के बारे में बात करते हैं, परंतु उनका जिक्र कभी नहीं आता। स्तर थ्री सी। इस स्तर का तीसरा श्रेणी में जुआरी आते हैं। व्यावसायिक ट्रेडर्स इस समूह को भी पिग सुअर कहते हैं। परंतु जहाँ दोषदर्शी ज़रूरत से ज़्यादा सावधान रहते हैं, वहीं ये लोग पर्याप्त सावधान नहीं रहते। वे स्टॉक मार्केट या निवेश की किसी भी बाजार की तरफ उसी तरह देखते हैं जिस तरह वे लोग वेगा, वेगस की जुए की टेबल को देखते हैं। यह सिर्फ किस्मत की बात है, पासे फेंको और दु, दुआ करो। ट्रेडिंग करते समय इस समूह के लिए वे कोई भी नियम या सिद्धांत नहीं होते। वे बड़े बच्चों की तरह अध्ययन नहीं अध्ययन करते हैं और तब तक करते हैं जब तक वे जीत या हार ना जाए। जीतने के बजाय उनके हारने की संभावना ज़्यादा होती है। वे निवेश के रहस्य या अलादीन के चिराग की खोज में रहते हैं। वे हमेशा निवेश करने के नए और रोमांचक तरीके की तलाश में रहते हैं। लंबे समय की मेहनत और अध्ययन और समझ के बजाय टिप्स और शॉर्टकट के रास्ते पर चलना पसंद करते हैं। वे निवेश के हर क्षेत्र में कूदे पड़ते हैं जिसमें commodities, initial public initial public offering, IPO, penny stock, gas and gas and oil इत्यादि शामिल है। वे मैगजीन पुट्स, कॉलेज और ऑप्शन जैसी परिष्कृत निवेश तकनीक का प्रयोग करना पसंद करते हैं। वे बिना यह जाने खेल के मैदान में कूद पड़ते हैं कि खिलाड़ी कौन है और नियमों कौन बनाता है। वे लोग इस दुनिया के सबसे बुरे निवेशक होते हैं। वे हमेशा छक्के मारने की कोशिश में रहते हैं। आमतौर पर वे क्लीन बोल्ड हो जाते हैं। जब उनके पूछा जाता है कि निवेश की स्थिति क्या है तो वे हमेशा यह कहते हैं कि लगभग बराबर या थोड़ा फ़ायदा, जबकि सच्चाई यह होती है कि उन्हें अपना आधा धन गंवा दिया है। बहुत सा धन, अक्सर बहुत ज़्यादा धन। इस
के निवेशक नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा बार धन गंवाते हैं। वे कभी अपने नुकसान पर चर्चा नहीं करते। उन्हें तो वह फ़ायदेमंद सौदे ही याद रहते हैं जो उन्होंने छः साल पहले किया था। वे सोचते हैं कि वे उस सौदे से स्मार्ट थे। वे यह नहीं समझ पाते कि वे सिर्फ़ खुशकिस्मत थे। उन्हें लगता है सिर्फ़ एक बड़ा सौदा हाथ लग जाए तो उनकी राह राह आसान हो जाएगी। समाज इस व्यक्ति को लाइलाज जुआरी कहता है। गहराई में देखा जाए तो जब धन की निवेश करने की बात आती है तो ये लोग सिर्फ़ आलसी होते हैं। क्या आप स्तर तीन बी सी के किसी व्यक्ति को जानते हैं? स्तर चार, दीर्घकालीन निवेशक। ये निवेशक निवेश करने की आवश्यकता के बारे में काफ़ी जागरूक होते हैं। वे अपने खुद के निवेश का निर्णय लेने के लिए सक्रिय भूमिका निभाते हैं। उनके वित्तीय लक्ष्य स्पष्ट होते हैं और उन लक्ष्यों तक पहुँचने के लिए उनके पास एक दीर्घकालीन योजना होती है। वे निवेश खरीदने से पहले अपनी शिक्षा में निवेश करते हैं। वे निरंतर निवेश का लाभ लेते हैं और निवेश करते समय यथासंभव टैक्स का लाभ भी ले लेते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वे योग्य वित्तीय योजनाकारों के से सलाह लेते हैं। कृपया यह समझ लें कि इस किस्म के निवेशक आमतौर पर बड़े स्तर के निवेशक नहीं होते। बात इससे बिल्कुल अलग है। यह संदिग्ध है कि वे रियल एस्टेट, बिज़नेस, कमोडिटीज या किसी अन्य रोमांचक निवेश साधन में निवेश कर रहे हैं। इसके बजाय वे दीर्घकालीन नीति अपनाते हैं जिसकी सलाह फाइडेलिटी के मैंगल्स फंड के पीटर लिंच या वॉरेन बफे जैसे निवेशक देते हैं। अगर आप आप दीर्घकालीन निवेश नहीं नहीं बन पाए तो जितनी जल्दी बन सके बन जाए। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि आप एक योजना तैयार कर लें, अपने खर्च की आदतों पर नियंत्रण करें, अपने कर्ज और दायित्व को कम से कम कर ले, अपनी आमदनी के भीतर खर्च करें और फिर अपनी आमदनी बढ़ा ले। यह पता लगाए कि हर महीने कितने निवेश करने पर आपको कितने महीने या अर्थ अर्थावी ब्याज दर पर इतनी आमदनी होगी कि आप अपने लक्ष्य तक पहुँच जाएँगे। आपके लक्ष्य इस तरह के होने चाहिए। आप किस उम्र में काम करना छोड़ने की योजना बना रहे हैं? आपको हर महीने कितने धन की ज़रूरत होगी? सिर्फ़ एक दीर्घकालीन योजना बनाने से ही काफ़ी लाभ होगा। यह योजना ऐसी होनी चाहिए जो आपको उपभोक्ता ऋण को काम कर दे और किसी शीर्षक म्यूचुअल फंड में नियमित आधार पर धन जमा करे। इस योजना पर चलाकर आप दौलतमंद के रूप से रिटायरमेंट होने की राह पर कदम बढ़ाने लगते हैं। बशर्ते आप जल्दी शुरू कर दें और इस बात पर अपनी नज़र रखें कि आप क्या कर रहे हैं। इस स्तर पर आमदनी योजना का आसान आसान रखें। हवा में उड़ने का ख्याल दिल में से, दिल में ना लाए। परिष्कृत निवेश को भूल जाए। सिर्फ़ दमदार शेयरों की और म्यूचुअल फंड में निवेश करें। अगर आप यह ना जानते हो तो जल्दी से सीखें कि सीखें कि क्लोज एंड म्यूचुअल फंड्स कैसे खरीदे जाते हैं। बाजार से ज़्यादातर स्मार्ट बनने की कोशिश ना करें। बीमा साधनों का प्रयोग समझदारी से और सुरक्षा के लिए, दौलत बढ़ाने के लिए नहीं। मूल्यांकन के लिए वैनगार्ड डेनकर्स 500 फंड जैसे म्यूचुअल फंड का प्रयोग करना उचित है, जिससे अतीत में दो तिहाई म्यूचुअल फंड से ज़्यादा सफल प्रदर्शन किया है। दस साल के बाद इस प्रकार का फंड आपको नब्बे प्रतिशत प्रोफेशनल म्यूचुअल फंड के मैनेजर से अधिक लाभ दे सकता है। परंतु हमेशा याद रखें, कोई भी निवेश सौ प्रतिशत सुरक्षित नहीं होता। इंडेक्स फंड के भी अंदरूनी दुखद दोष होते हैं। एक रोचक टिप्पणी, अमेरिका के अधिकांश मिलियनेयर स्तर चार से ही आते हैं। The millionaire next door पुस्तक में औसत मिलियनेयर का वर्णन करने करते हुए बताया गया है कि वो फोर्ट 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 कार चला चा, चलाते हैं, किसी कंपनी के मालिक होते हैं और अपनी आमदनी से कम खर्च करते हैं। वे निवेश का अध्ययन करते हैं और मार्गदर्शन लेते हैं। उनके पास एक योजना होती है और वे लंबे समय के लिए निवेश करते हैं। जब निवेश की बात आती है तो वे कोई हवाई, खतरनाक या सेक्सी काम नहीं करते। वे सच्चे रूढ़िवादी होते हैं और उनकी अच्छी तरह संतुलित वित्तीय आदतें लंबे समय में उन्हें अमीर और सफल बनाती है। जो लोग जो लोग जोखिम लेना पसंद नहीं करते और निवेश के विषय पर अध्ययन करने में बहुत सा समय बर्बाद करने के बजाय अपने व्यवसाय और नौकरी या करियर पर ध्यान केंद्रित करना चाहते हैं, वे अगर समृद्ध जीवन जी, जीना चाहते हैं तो उन्हें के लिए स्तर चार अनिवार्य है। इन लोगों के लिए वित्तीय योजनाकारों की सलाह लेना और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वे निवेश रणनीति बनाने में आपकी मदद कर सकते हैं और दीर्घकालीन निवेश पैटर्न के साथ सही मार्ग पर आपकी शुरुआत करा सकते हैं। इस स्तर का निवेशक धैर्यवान होता है और और समय के लाभ का उपयोग लेता है। अगर आप जल्दी शुरू करते हैं और नियम रूप से निवेश करते हैं तो आप बहुत दौलत इकट्ठी कर सकते हैं। अगर आप जीवन में देर से शुरू करते हैं, यानी 45 साल से अधिक उम्र में, तो हो सकता है यह स्तर उतना सफल ना हो, खासकर इस समय और 2010 के बीच। क्या आप स्तर चार के निवेशकों को जानते हैं? स्तर पाँच, परिष्कृत निवेशक। ये निवेशक अधिक आक्रामक या खतरनाक निवेश रणनीतियाँ खोजने का जोखिम मोल ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी धन संबंधित आदत अच्छी होती है, उनके धन की ठोस नींव होती है और वे निवेश के में निपुण भी होते हैं। वे इस खेल में नए नहीं होते, उन उनके प्रयास केंद्रित होते हैं, विविक्त। नियमित रूप से जीतना का उनका एक लंबा रिकॉर्ड होता है और वे कई नुकसान भी झेल चुके होते हैं, जिससे उन्हें वह समझदारी हासिल होती है जो सिर्फ गलतियां करने और सीखने से मिलती है। ये वे निवेशक हैं जो रिटेल में निवेश खरीदने के बजाय अक्सर थोक में निवेश खरीदते हैं। वे अपने प्रयोग के लिए अपने खुद के सौदों का इकट्ठा करते हैं और वे इतनी परिष्कृत होते हैं कि वे छह के वे स्तर छः के मित्रों द्वारा तैयार किए गए सौदों में शामिल हो जाते हैं और जहाँ पूंजी के निवेश की ज़रूरत होती है। किस बात से यह निर्धारित होता है कि ये लोग सोफिस्टिकेटेड या परिष्कृत है? उनके पास एक ठोस वित्तीय आधार होता है। उनके पास या तो प्रोफेशनल बिजनेस या रिटायरमेंट की आमदनी होती है या फिर ठोस रूढ़िवादी निवेश का आधार होता है। इन लोगों का व्यक्तिगत आय व्यय अनुपूत नियंत्रण में होता है, यानी उनकी, उनके व्यय में से बहुत अधिक होती है। निवेश की दुनिया में वे अच्छी तरह शिक्षित होते हैं और सक्रियता से नई जानकारी खोजते हैं। वे सावधान तो होते हैं परंतु दोष दूरदर्शी नहीं होते और वे हमेशा अपना दिमाग खुद खुला रखते हैं। वे अक्सर यह ज्ञान अपने बच्चों को देते हैं और पारिवारिक संपत्ति कॉरपोरेशन, ट्रस्ट और पार्टनरशिप के रूप में वे भावी पीढ़ियों को सौंपते हैं। वे व्यक्तिगत रूप से बहुत से कम चीज़ों के स्वामी होते हैं। टैक्स के उद्देश्य के लिए उनके नाम पर कुछ नहीं होता। इसके अलावा वे उन रॉबिनहुडियों से भी बहुत सर्वोत्तम होते हैं जो अमीर से लेकर गरीबों को देने में विश्वास करते हैं। हालाँकि वे किसी चीज़ के स्वामी नहीं होते, परंतु कॉरपोरेशन के माध्यम से वे हर चीज़ को नियंत्रण करते हैं। वे उन कानूनी समूह को नियंत्रण करते हैं जो उनकी संपत्तियों के स्वामी होते हैं। उनके पास व्यक्तिगत संचालन मंडल होता है जो उनकी संपत्तियों के प्रबंधन में उनकी मदद करता है। वे उनसे सलाह लेते हैं और सीखते हैं। इस अनुपचारिक मंडल में वे बैंकर, अकाउंटेंट, वकीलों और ब्रोकर की टीम होती है। वे अच्छी प्रोफेशनल सलाह पर थोड़ा धन खर्च करते हैं क्योंकि उन्हें उन्हें ना सिर्फ अपनी दौलत बहाना बढ़ाना है बल्कि उसे परिवार, मित्रों, कानूनी मुकदमों और सरकार से बचाना भी है। दुनिया से विदा होने के बाद भी वे अपनी दौलत का नियंत्रण करते रहते हैं। इन लोगों इन लोगों को अक्सर धन रक्षक कहा जाता है। मौत के बाद भी वे अपने कमाए धन के भाग्य को संचालित करते रहते हैं। क्या आप स्तर पाँच के निवेशकों को जानते हैं? स्तर छः, पूंजीपति। दुनिया में बहुत कम लोग इस स्तर के निवेश के उत्कृष्ट तक पहुँच पाते हैं। अमेरिका में एक प्रतिशत से भी कम व्यक्ति सच्चे पूंजीपति होते हैं। पूंजीपति आमतौर पर तौर पर उत्कृष्ट बी और आई होते हैं क्योंकि वे अपने बिजनेस यानी अपनी कंपनी भी बना सकते हैं और साथ में निवेश और के अवसर भी तैयार कर सकते हैं। पूंजीपति के उद्देश्य दूसरे लोगों को धन, प्रतिभाओं और समय से सिनर्जिस्टिक उपयोग करके अधिक धन कमाना होता है। अक्सर वे मूवर्स एंड शेकर्स होते हैं जो अमेरिका और अन्य सशक्त देशों में के महान आर्थिक शक्तियाँ बनाते हैं। वे Kennedy, Rockefeller, Ford, J Poly Getty और रॉस पेरोट जैसे लोग होते हैं। पूंजीपति वही धन उपलब्ध कराते हैं जिससे नौकरियाँ, व्यवसाय और वस्तु निर्माण होती है जो किसी देश को समृद्ध बनाती है। पाँचवें स्तर के निवेशक आमतौर पर धन आमतौर पर अपने धन से अपने पोर्टफोलियो के लिए निवेश बनाते हैं। दूसरी तरफ सच्चे पूंजीपति दूसरे लोगों के गुणों और धन का प्रयोग करके न सिर्फ खुद के लिए बल्कि दूसरों के लिए निवेश बनाते हैं।
सच्चे पूंजीपति निवेश तैयार कर के उन्हें बाजार में बेच देते हैं। सच्चे पूंजीपति को धन कमाने के लिए धन की जरूरत इसलिए नहीं होती क्योंकि वे जानते हैं कि दूसरों के धन और समय का उपयोग कैसे किया जाता है। स्तर छः के निवेशक ऐसे निवेशक तैयार करते हैं जिन्हें दूसरे लोग खरीदते हैं। वे वे अक्सर दूसरे लोगों को अमीर बनाते हैं, नौकरियाँ निर्माण करते हैं और घटनाओं घटित करवाते हैं। अच्छे आर्थिक दौर में सच्चे पूंजीपति अमीर बनते हैं, बुरे आर्थिक दौर में वे और भी ज़्यादा अमीर बनते हैं। पूंजीपति जानते हैं कि आर्थिक संकट का अर्थ है नया अवसर। जनता की रुचि जाग जागने से पहले ही वे किसी लाभदायक प्रोजेक्ट प्रो, प्रोडक्ट और कंपनी या देश से जुड़ जाते हैं। जब आप अखबार में किसी देश के संकट, युद्ध या विपदा की खबर पढ़े तो आप आश्वस्त रहे कि सच्चा पूंजीपति वहाँ जल्द ही पहुँच जाएगा या पहले ही वहाँ पहुँच चुका होगा। सच्चा पूंजीपति तब अंदर जाता है जब अधिकांश लोग यह कह रहे होते हैं, दूर रहो, वह देश या बिजनेस संकट में है, वहाँ जाना बहुत खतरनाक होता है। पाँचवें स्तर के निवेशक की तरह ही वे उत्कृष्ट धन रख धन रक्षक होते हैं। इस स्तर के अधिकांश लोग का अध्ययन करते समय आप अक्सर पाते हैं कि अपने मित्रों, परिवार, चर्चा और शिक्षित प्रति के उदारता दिखाते हैं। कुछ प्रसिद्ध लोग को देखें जिन्होंने प्रख्यात शिक्षा संस्थान की स्थापना की है। रॉकफेलर के शिकागो यूनिवर्सिटी बनाने में मदद की है। जे पी मॉर्गन ने हार्वर्ड को धन कमाने में से भी अधिक के लिए प्रेरित किया है। जिन अन्य पूंजीपतियों ने संस्था को स्थापित करने के लिए अपने नाम दिए हैं वे हैं वैंडरबिल्ट, ड्यूक और स्टैनफोर्ड। वे न सिर्फ उद्योग के बल्कि शिक्षा के भी सिरमौर हैं। आज सर जॉन टेम्पल्टन धर्म और अध्यात्म के क्षेत्र में उदार उदारता से दान देते हैं। जॉर्ज सोरोस अपनी पसंदीदा संस्थाओं और के करोड़ों डॉलर को दान देते हैं। इसके अलावा फोर्ड फाउंडेशन और गेटी फाउंडेशन को भी वे भले और टेड टर्नर को, जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ का एक बिलियन डॉलर देने का वचन दिया है। हमारे स्कूल, सरकार, चर्चा और मीडिया के बहुत से बौद्धिक दोषदर्शी और आलोचक भले ही पूंजीपति की बुराई करते हैं, परंतु सच्चे पूंजीपति ना बहुत कुछ दिया है। वे उद्योग के कैप्टन होते हैं। ना सिर्फ उन्होंने नौकरियों को सृजन किया है, बहुत सा धन कमाया है, बल्कि उन्होंने समाज की सेवा भी की है। इस दुनिया को बेहतर बनाने के लिए हमें कम पूंजीपतियों को की नहीं बल्कि अधिक पूंजीपतियों की आवश्यकता है। सच्चाई तो यह है कि पूंजीपतियों की तुलना में दोषदर्शियों की संख्या ज़्यादा है। दोषदर्शी जो बहुत शोर करते हैं और लाखों लोगों को डराते रहते हैं, स्वतंत्रता के बजाय सुरक्षा चाहते हैं। जैसे मेरे मित्र कीथ कनिंघम हमेशा कहता है, मैंने कभी नहीं देखा कि किसी दोषदर्शी के दोषदर्शी के सम्मान में कोई प्रतिमा लगाई गई हो या किसी दोषदर्शी को किसी विश्वास की स्थापना की हो। क्या आप स्तर छः के निवेशक को जानते हैं?
आगे पढ़ने से पहले यहाँ पर कैश फ्लो क्वाड्रेंट का स्पष्टीकरण वाला हिस्सा खत्म होता है। यह अंतिम अध्याय क्वाड्रेंट के आई खंड से संबंधित है। आगे पढ़ने से पहले एक और सवाल का जवाब दे। नम, सवाल नंबर एक, आप किस स्तर के निवेशक हैं? अगर आप जल्दी अमीर बनने के बारे में सचमुच गंभीर है तो निवेश के सातों स्तर को पढ़ गए और बार बार पढ़े। जब भी इन स्तरों के बारे में मैं पढ़ता हूँ तो मैं हर बार सभी स्तरों में अपनी थोड़ी थोड़ी छवि देखता हूँ। मैंने सिर्फ अपनी शक्तियों को पहचाना जा, जाता हूँ, बल्कि जिस जिगर जिस जिग जिगलर कहते हैं, मैं उन चरित्र के दोषों को भी पहचान जाता हूँ जो मुझे पीछे रोक रहे हैं। वित्तीय दौलत की राह पर आपकी शक्तियों को बढ़ाना और आपके चरित्र दोषों को दूर करना है, और ऐसा करने का रास्ता यह है कि पहले आप उन्हें पहचानें और वो ढोंग ना करें कि आप में कोई दोष नहीं है। हम सब अपने बारे में सर्वश्रेष्ठ सोचना चाहते हैं। अपने अधिकांश जीवन में मैंने स्तर छः के पूंजीपति बनने के सफ़र देखे हैं। जब मैं मेरे अमीर डैडी ने मुझे स्टॉक चुनने वाले और घोड़े पर दाव लगाने के बीच की समानता के बारे में बताया, तभी मैंने यही मान यही बनना चाहता था। परंतु इस सूची के विभिन्न स्तरों के अध्ययन करने के बाद मैं उन चरित्र दोषों को देख सकता था जो मुझे पीछे रोके हुए थे। हालाँकि आज मैं स्तर छः के निवेशक के रूप में काम करता हूँ, परंतु इसके बावजूद मैं इस सातों स्तरों का बार बार पढ़ता हूँ और खुद को सुधारने के लिए मेहनत करता रहता हूँ। मैं स्तर तीन से थ्री सी से अपने अपने में चरित्र दोस्त पाए जो अक्सर दबाव दबाव के समय हावी हो जाते हैं। मेरे अंदर का जुआरी अच्छा था, परंतु यह बुरा भी था। अपनी पत्नी और मित्रों के मार्गदर्शन तथा अतिरिक्त शिक्षा के द्वारा मैंने तत्काल अपनी चरित्र दोषों को दूर करना शुरू किया और उन्हें शक्तियाँ में बदला। स्तर छः के निवेशक के रूप में मेरी प्रभावकारी तत्काल सुधर गई। यहाँ आपके लिए एक और सवाल है। सवाल नंबर दो, निकट भविष्य में आप किस स्तर के निवेशक बनना चाहते हैं? अगर दूसरा सवाल का आपका जवाब वही है जो पहला सवाल का है तो आप वही है जो आप होना चाहते हैं। अगर आप निवेशक के रूप में जहाँ है वहीं खुश है तो इस पुस्तक को आगे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। उदाहरण के लिए अगर आप आज स्तर चार को ठोस निवेशक है और स्तर पाँच या छः में आगे बढ़ने की आपकी कोई इच्छा नहीं है तो आगे ना पढ़े। जीवन की सबसे महान खुशियाँ में से एक वही सुखी सुखी रहना है जहाँ आप है। बधाइयाँ। चेतावनी, जिसने स्तर पाँच या छः का निवेशक बनने का लक्ष्य बनाया है वह उसे वहाँ पहुँचने के पहले स्तर चार के निवेशक के रूप में अपनी योग्यता विकसित करनी होगी। जो भी स्तर चार के निवेशक की योग्यताओं को बिना स्तर पाँच या छः का निवेशक बनने की कोशिश करता है, वह दरअसल स्तर तीन का निवेशक होता है, यानी एक जुआरी। अगर आप भी वित्तीय मामलों के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं और अपनी वित्तीय स्वतंत्रता पाने में रुचि रहते हैं तो आगे पढ़िए। अगले अध्याय का मूल फोकस बी और आई क्वाड्रेंट के लोगों के लक्ष्य के पर है, लक्षणों पर है।
इन अध्यायों में आप सीखेंगे कि क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से में दाएँ हिस्से से आसानी से और कम जोखिम के साथ कैसे पहुँचा जा सकता है। बाएँ हिस्से में दाएँ हिस्से तक पहुँचने की प्रक्रिया उन अमूर्त संपत्तियों पर केंद्रित होगी जो क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से की मूर्ति के संभव बनाती है। आगे पढ़ने से पहले मेरे इस सवाल का जवाब दे। बेघर स्थिति से लेकर दस साल में मिलियनर बनने को प्रक्रिया में किम और मैं अपनी आप में आपकी राय में किस स्तर के निवेशक रहे होंगे? इसका जवाब अगले अध्याय में मिलेगा, जहाँ मैं आपको वित्तीय स्वतंत्रता, अपनी व्यक्तिगत यात्रा को कुछ अनुभव और सबक बताऊँगा। अध्याय छः, धन को आँखों से नहीं देखा जा सकता। उन्नीस सौ चौहत्तर में मैंने अपने पहले निवेश के रूप में वाइकिकी की सीमा पर एक छोटा सा मकान खरीदा, जिसमें दो बेडरूम और एक बाथरूम थे। इस सुंदर मकान की कीमत छप्पन हज़ार डॉलर थी। यहाँ किराए पर उठाने के लिए आदर्श था और मैं जानता था कि यह जल्दी ही किराए पर उठ जाएगा। मैं बहुत रोमांचित होकर अपने अमीर डैडी के ऑफ़िस में गया ताकि उन्हें इसे सौदे के बारे में बता सकूँ। उन्होंने दस्तावेज़ पर सरसरी निगाहें डाली और एक मिनट से भी कम समय में नज़रों ऊपर उठाकर पूछा, तुम्हें हर महीने कितना नुकसान हो रहा है? मैंने जवाब दिया, लगभग सौ डॉलर प्रति महीना। अमीर डैडी बोले, मूर्खों जैसी बात मत करो। मैंने अभी आंकड़ों को ठीक से नहीं, ठीक से नहीं देखा है, परंतु इन दस्तावेजों को सरसरी तौर पर देखने पर से भी ये बता सकता हूँ कि तुम्हें इससे ज़्यादा नुकसान होगा। तुम जानबूझकर ऐसे निवेश क्यों कर रहे हो जिसमें तुम्हें नुकसान हो? यह मकान सुंदर दिख रहा था और मैंने सोचा कि सौदा बढ़िया है, थोड़ा सा पेंट पेंट हो जाए तो यह मकान बिल्कुल नया दिखेगा, ने लगेगा। मैंने कहा, यह तो नुकसान उठाने का कोई तर्कशास्त्र कारण नहीं है, अमीर डैडी ने व्यंग से कहा। मेरे रियल एस्टेट एजेंट ने कहा था कि मैं हर महीने होने वाले नुकसान की चिंता ना करूँ। वह कह रहा था कि कुछ ही साल में इस मकान की कीमत दुगनी हो जाएगी। यहाँ नहीं, सरकार इस पर होने वाले नुकसान के लिए टैक्स में छूट भी देगी। इसके अलावा यह इतना अच्छा सौदा था कि मेरे डर, मैं डर रहा था कि अगर मैं इसे नहीं खरीदूँगा तो कोई और खरीद लेगा। यह सुनकर अमीर डैडी ने उठा, उठकर अपने ऑफ़िस के दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं समझ गया कि अब मुझे फटकार पड़ेगी, परंतु मैं यह भी जानता था कि मुझे कई महत्वपूर्ण सबक सिखाया जाएगा। मैं पहले भी इस तरह के शिक्षण सत्रों से गुजर चुका था। अमीर डैडी ने दोबारा पूछा, तो तुम्हें हर महीने कितना नुकसान हो रहा है? मैंने सहमते हुए जवाब दिया, लगभग सौ डॉलर प्रति माह। अमीर डैडी ने दस्तावेजों को दिखाते हुए अपने सिर हिलाया। सबक अब शुरू होने वाला था। उस दिन मैंने धन और निवेश के बारे में इतना सब कुछ सीखा जो मैंने अपनी ज़िंदगी में सत्ताईस सालों में नहीं सीखा था। अमीर डैडी ने खुश थे कि मैंने साहस करके रियल एस्टेट में निवेश किया, परंतु मैंने कुछ गंभीर गलतियाँ कर दी थी जो मुझे वित्तीय रूप से तबाह कर सकती थी। दरअसल मैंने उन्हें शुरुआती निवेश से जो सबक सीखा, उन्होंने आगे चलकर मुझे करोड़ों कमा कर दिए। पैसे को दिमाग से देखा जा सकता है।
अमीर डैडी ने कहा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आपकी आँखें क्या देख सकती है। रियल इस्टेट स्टेट की जायदाद आँखें से आँखों से देखी जा सकती है। किसी कंपनी का शेयर सर्टिफिकेट आँखों से देखा जा सकता है। आप इन चीज़ों को देख सकते हैं, परंतु महत्वपूर्ण वह होता है जिसे आप आँखों से नहीं देख सकते हैं। इस कई बातें होती है जो किसी निवेश अच्छा या बुरा बनाती है, जैसे सौदा, वित्तीय अनुबंध, बाजार मैनेजमेंट, जोखिम के तत्व, कैश फ्लो, कंपनी का तंत्र, टैक्स कानून और सैकड़ों अन्य बातें। इसके बाद वह सवाल पूछकर उस सौदे के में चिरफाड़ करने लगे। तुमने इतनी ज़्यादा ब्याज दर पर सौदा क्यों किया? तुम्हारे हिसाब से इस निवेश पर तुम्हें कितना प्रतिशत आमदनी होगी? यह निवेश तुम्हारी दीर्घकालीन वित्तीय रणनीति की कितने अनुकूल है? क्या तुमने अनुमान के बारे में कंपनी के इतिहास की जाँच कर ली है? क्या तुमने मैनेजमेंट मैनेजमेंट लगा, लागत का अनुमान लगाया है? मरम्मत के खर्च का अनुमान लगाने के लिए तुमने किसी प्रतिभा, प्रतिशत दर का प्रयोग किया है? क्या तुम जानते हो नगर निगम ने अभी क्या घोषणा की है कि उस इलाके की सड़क उघोड़ेंगे और ट्रैफ़िक व्यवस्था में बदलाव करेंगे? तुम्हारी इमारत के ठीक सामने एक बड़ा मार्ग बनने वाला है। इस बार लंबे प्रोजेक्ट से बच, बचने के लिए वहाँ रहने वाले वहाँ से दूसरे जहाँ जा रहे हैं। क्या तुम्हें यह मालूम था? मैं जानता हूँ कि आज बाज़ार की हालत अच्छी है, परंतु क्या तुम जानते हो कि कौन सी चीज़ इस अच्छी हालत में रह, रख रही है? बिज़नेस अर्थ, अर्थशास्त्र या लोभ? तुम्हारे हिसाब से बाज़ार की हालत कितने समय तक अच्छी रहेगी? अगर यह घर किराए पर ना उठे तो क्या होगा? और अगर ऐसा ना हो तो तुम कितने समय तक इस, इसे और खुद को अच्छे हाल में रख पाओगे? और आखिर तुमने यह कैसे सोच लिया कि धन का नुकसान उठाना एक अच्छा सौदा है? इसमें से सचमुच चिंता, इसे मैं सचमुच चिंता में पड़ गया हूँ। मेरी हवा निकल चुकी थी और मैं खिसियाते हुए बस यही बोल पाया, यह सौदा बहुत अच्छा दिख रहा था। अमीर डैडी मुस्कुराए, खड़े हुए और मुझे हाथ मिलाते हुए बोले, मैं खुश हूँ कि तुमने कदम तो उठाए। ज़्यादातर लोग सोचते तो बहुत है, परंतु करते कुछ नहीं है। जब कोई कुछ करता है तो उससे गलती होती है और उससे गलती से ही हम सब सबक सीख सकते हैं। यह बात हमेशा याद रखना, असली महत्व की चीज़ों की क्लासरूम में नहीं सीखी जाती। ये सबक काम करके सीखे जाते हैं। ये सबक गलतियाँ करने और उन्हें सुधारने से सीखे जाते हैं। बुद्धि इसी तरीके से आती है। मैं थोड़ा बेहतर महसूस करने लगा। अब मैं सबक सीखने के लिए तैयार था। अमीर डैडी बोले, ज़्यादातर पंचानवे प्रतिशत निवेश अपनी आँखों से करते हैं और सिर्फ़ पाँच प्रतिशत निवेश अपने दिमाग से करते हैं। अमीर डैडी ने आगे समझाया कि लोगों, लोग रियल एस्टेट की कोई जगह देखते हैं या किसी स्टॉक का नाम देखते हैं और इसके बाद अक्सर निर्णय ले लेते हैं। वे सीधा आधार पर निर्णय लेते हैं कि उनकी आँखें क्या देखती है और या ब्रोकर उन्हें क्या बताता है या सहकर्मी उन्हें क्या अंदरूनी जानकारी देते हैं। अक्सर वे तर्क के बजाय भावनाओं के आधार पर खरीदते हैं।
अमीर डैडी ने आगे कहा, इसलिए दस में से नौ निवेशक पैसा नहीं कमा पाते। उन्हें नुकसान हो या ज़रूरी नहीं है, परंतु यह तय है कि वे अच्छी कमाई नहीं कर पाते हैं। कभी वे बराबरी पर आ रहते हैं, कभी उन्हें नुकसान होता है और कभी उन्हें छुटपाट फ़ायदा भी हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वे अपने दिमाग के आधार पर नहीं, बल्कि अपनी आँखों और भावनाओं के आधार पर निवेश करते हैं। कई लोग इसलिए निवेश करते हैं क्योंकि वे तत्काल अमीर बनना चाहते हैं। इसलिए निवेश बना बनने के बजाय वे अंततः दिवस्वप्न देखने वाले कुटिल जुआरी और बेईमान बन जाते हैं। दुनिया में ऐसे लोग भरे पड़े हैं, इसलिए हम थोड़ी देर बैठकर तुम्हारे द्वारा खरीदे गए नुकसान वाले सौदे पर विचार करते हैं। मैं तुम्हें सिखाऊँगा कि किस इस फायदे सौदे इस फायदे वाले सौदे में कैसे बदला जा सकता है। मैं तुम्हारे दिमाग में वो देखना सिखाऊँगा जो तुम्हें आँखों से नहीं देख सकते हो। बुरे से भले तक। अगली सुबह मैं दोबारा अपने रियल एस्टेट एजेंट के पास गया। मैंने उससे कहा कि मेरा पूरा अनुबंधन को बदलना चाहता हूँ। मैंने उससे अनुबंधन पर दोबारा चर्चा शुरू कर दी। यह चर्चा सुखद तो नहीं थी, परंतु मैंने इसमें बहुत कुछ सीखा। तीन दिन बाद मैं एक बार फिर अपने अमीर डैडी से मिलने गया। कीमत में कोई परिवर्तन नहीं हुआ था और एजेंट का उसका पूरा कमीशन मिला क्योंकि उसने नहीं उसने इसके लिए कड़ी मेहनत की थी। हालाँकि कीमत पहले जितना ही थी, परंतु निवेश की शर्त पहले से बहुत अलग थी। ब्याज दर, भुगतान की शर्तें और किस्तों में बदलाव करने के बाद या अब मुझे विश्वास हो गया था कि इसमें मुझे कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि इसके बदौलत मुझे हर महीने अस्सी डॉलर नकद लाभ होगा। इस लाभ का गणन करते समय मैंने मरम्मत के खर्च का और मकान में कुछ खाली रहने के बारे में अच्छी तरह विचार कर लिया है। अगर बाजार की स्थिति बिगड़ जाए तो मैं अपने किराए में थोड़ी कमी करने के बावजूद पैसा कमा सकता हूँ और अगर बाजार की स्थिति बेहतर हो जाए तो मैं किराया बढ़ा सकता हूँ। अमीर डैडी ने कहा, मैंने जो अनुमान लगाया था उसके हिसाब से मैं तुम्हारे हर महीने कम से कम डेढ़ सौ डॉलर का नुकसान होता है, शायद इससे भी ज़्यादा। अब अगर तुम्हें हर महीने डेढ़ सौ डॉलर गंवाते तो अपनी तनख्वाह और खर्च के आधार पर तुम ऐसे कितने सौदे कर सकते थे? मैंने जवाब दिया, एक सौदा भी मेरी हालत खराब हो जाती। मेरे लिए हर महीने अतिरिक्त डेढ़ सौ डॉलर निकाल कर अक्सर संभव नहीं होता। अगर मैंने पहले वाला अनुबंध किया होता तो हर महीने मुझे आर्थिक परेशानी से जुड़ जूझना पड़ता, टैक्स में छूट मिलने के बाद भी। इस निवेश के किस्त के भुगतान के लिए शायद मुझे कोई दूसरी नौकरी भी करनी पड़ती। अमीर डैडी ने पूछा, और अब तुम्हें क्या लगता है, तुम्हें अस्सी डॉलर का कैश फ्लो देने वाला है ऐसा ऐसे कितने सौदे कर सकते हो? मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, जितने चाहे उतने कर सकता हूँ। अमीर डैडी ने सहमति से सिर हिलाया, अब वहाँ जाओ और ऐसे ढेर सारे सौदे कर लो। कुछ साल बाद हवाई में रियल एस्टेट की कीमतें आसमान छूने लगी, परंतु जहाँ पहले मेरे सिर्फ एक जायदाद की कीमत दुगनी होती थी, अब वहाँ मेरे सात जायदादों की कीमत दुगनी हो गई। या थोड़ी सी वित्तीय बुद्धि की शक्ति थी। आप यहाँ नहीं कर सकते हैं।
मेरे पहले रियल एस्टेट निवेश पर एक महत्वपूर्ण टिप्पणी। जब मैं अपने रियल एस्टेट एजेंट के पास अपना नया प्रस्ताव लेकर गया तो उसने मुझसे पहला वाक्य यह कहा था, आप यह नहीं कर सकते। मुझे सबसे ज़्यादा समय एजेंट को यह समझाने में लगा कि वो जो करवाना चाहता है उससे कैसे किया जा सकता है। चाहे जो हो, उसे एक निवेश से मैंने कई सबक सीखे हैं। उनमें से एक यह था कि जब कोई आपको कहता है आप यह नहीं कर सकते तो उसकी एक उंगली आपकी तरफ होती है, जबकि तीन तीन उंगलियां उसकी खुद की तरफ इशारा कर रही होती है। अमीर डैडी ने मुझे सिखाया कि आप यह नहीं कर सकते का हमेशा यह मतलब नहीं होता कि आप नहीं कर सकते। इसका अक्सर यह मतलब होता है कि वह नहीं कर सकता है। बरसों पहले ही एक घटना इसका आदर्श उदाहरण है, जब लोगों ने राइट बंधुओं से कहा था आप यहाँ नहीं कर सकते। भगवान का शुक्र है राइट बंधुओं ने उनकी बात नहीं सुनी। जानिए कि असली जोखिम क्या है। धन देखने के लिए अपने मानस मस्तिष्क को प्रशिक्षित करने का दूसरा कदम यह सीखना है कि असली जोखिम क्या है। जब लोग मुझसे कहते हैं कि निवेश करना जोखिम भरा है तो इस बात उनसे बस इतना ही कहता हूँ, निवेश करना जोखिम भरा नहीं है, अशिक्षित होना जोखिम भरा है। निवेश करना विमान उड़ाने की तरह है। अगर आप आप फ्लाइट स्कूल में गए हैं और अपने बरसों तक अनुभव हासिल किया है तो विमान उड़ाना आनंददायक और रोमांचक होता है। परंतु अगर आप अपनी कभी फ्लाइट स्कूल में परीक्षण नहीं लिया है तो मैं आपको यह सलाह दूंगा कि आप विमान उड़ाने का काम दूसरे के हाथ में सौंप दें। बुरी सलाह जोखिम भरी है। अमीर डैडी का दृढ़ विश्वास यह था कि सलाह ना होना किसी सलाह ना होना से किसी भी तरह की वित्तीय सलाह बेहतर है। वे खुले दिमाग के इंसान थे, वे शिष्ट थे और बहुत से लोगों को बातें सुनाते थे, परंतु अंततः वे अपने निर्णय लेने के लिए अपने ही वित्तीय बुद्धि का प्रयोग करने में विश्वास करते थे। अगर आप कुछ नहीं जानते तो सलाह ना मिलने से कोई भी सलाह का सलाह बेहतर है, परंतु अगर आपको बुरी और अच्छी सलाह के बीच का अंतर नहीं मालूम हो तो यह खतरनाक है। आपको बुरी और अच्छी सलाह का फ़र्क मालूम होना चाहिए ताकि आप यह समझ सके कि कौन सी सलाह आपके लिए बेहतर है और आप उस सलाह के हिसाब से काम करें और अपना फाइनल डिसीजन आप खुद ही लें। अमीर डैडी का दृढ़ विश्वास यह था कि अधिकांश लोग वित्तीय रूप से इसलिए संघर्ष करते हैं क्योंकि वे उस वित्तीय जानकारी के आधार पर काम करते हैं जो पिता से पुत्र को हस्तांतरित होती है और अधिकांश लोग वित्तीय वित्तीय रूप से सुदृढ़ परिवार में पैदा नहीं होते। वे अक्सर कहते हैं, बुरी वित्तीय सलाह जोखिम भरी है और अधिकांश बुरी सलाह घर पर दी जाती है। ऐसे शब्द को नहीं बल्कि कार्यों के कारण होता है। बच्चे शब्दों के बजाय उदाहरण से अधिक सीखते हैं। आपके सलाहकार आपके आप जितने ही स्मार्ट है। अमीर डैडी कहते हैं, आपके सलाहकार आप जितने ही स्मार्ट हो सकते हैं। अगर आप स्मार्ट नहीं हैं तो वे आपसे ज़्यादा नहीं आपको ज़्यादा नहीं बता सकते। अगर आप वित्तीय रूप से सुरक्षित है तो सहयोग सलाहकार आपको अधिक वित्तीय सलाह दे सकता है। अगर आप वित्तीय रूप से नादान हैं तो वे आपको सिर्फ सुरक्षित वित्तीय रणनीति सुझाव के लिए कानून बाध्य है। अगर आप अप्रशिक्षित निवेशक हैं तो वे आपके सामने सिर्फ कम जोखिम और कम आमदनी वाले निवेश का प्रस्ताव रख सकते हैं। वे अक्सर अप्रशिक्षित निवेशक के डाइवर्सिफिकेशन का सुझाव देते हैं।
बहुत कम सलाहकार यह विकल्प चुनने की आपको परीक्षण करने के लिए अपना समय निकाले। इसका कारण यह है कि उनका समय बहुमूल्य है, परंतु अगर आप वित्तीय रूप से शिक्षित हो जाते हैं और अपने धन का उचित प्रबंधन करने की ज़िम्मेदारी ले लेते हैं तो सहयोग सलाहकार आपको ऐसे निवेशक और रणनीतियों की जानकारी दे सकता है जिन्हें बहुत थोड़ा लोग ही देख पाएँगे। परंतु इसके पहले कि आपको शिक्षित होने की अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करनी है, हमेशा याद रखें आपका सलाहकार आप जितना स्मार्ट हो सकता है। क्या आपका बैंकर आपसे झूठ बोल रहा है? अमीर डैडी के बहुत से बैंकरों से पाला पड़ता है। वे उनकी वित्तीय टीमों के महत्वपूर्ण अंग है। हालाँकि वे अपने बैंकर्स के करीब मित्रों, करीबी मित्र थे और उनका सम्मान करते थे, परंतु वे हमेशा महसूस करते थे कि उन्हें अपने सर्वश्रेष्ठ हितों का ध्यान खुद रखना चाहिए, क्योंकि वे आशा करते थे कि बैंकर्स अपने सर्वश्रेष्ठ हितों का ध्यान रख रहे होंगे। उन्नीस सौ चौहत्तर के मेरे निवेश के अनुभव के बाद उन्हें, उन्होंने मुझे समझाया, जब कोई बैंकर कहता है कि आपका मकान आपकी संपत्ति है तो क्या वह आपको सच बोल रहा है? चूँकि चूँकि अधिकांश लोग वित्तीय रूप से साक्षर नहीं होते हैं और धन के धन के खेल को नहीं समझते, इसलिए उन्हें अक्सर विश्वास पात्र लोगों की राय और सलाह की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप वित्तीय रूप से साक्षर नहीं हैं तो आपको किसी ऐसे व्यक्ति पर विश्वास करना ही पड़ता है जिस आप वित्तीय रूप से साक्षर मानते हैं। कई लोग अपने बजाय किसी और की सलाह पर अपने धन का निवेश या प्रबंधन करते हैं और यह खतरनाक है। वे झूठ नहीं बोल रहे हैं, वे सिर्फ़ सच नहीं बता रहे हैं। वास्तविकता यह है कि जब आप बैंकर, आपका बैंकर आपको कहता है कि आपका मकान संपत्ति है तो वह आपसे झूठ नहीं बोल रहा है, वह सिर्फ़ आपको पूरी सच्चाई नहीं बता रहा है। हालाँकि आपका मकान संपत्ति है, परंतु वह आपका यह नहीं बता रहा है कि यह किसकी संपत्ति है, क्योंकि अगर आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ते हैं तो आपको आसानी से देख सकते हैं कि आपका मकान आपकी संपत्ति नहीं है, या तो बैंक की संपत्ति है। रिच डैड पुअर डैड में अमीर डैडी द्वारा बताई गई संपत्तियों और दायित्वों की परिभाषा याद कीजिए। संपत्ति से मेरी जेब में धन अंदर आता है, दायित्व से मेरी जेब का धन बाहर जाता है। क्वाड्रेंट के बाएँ हिस्से के लोगों को यह अंतर जानने की दरअसल कोई कोई ज़रूरत ही नहीं है। उनमें से ज़्यादातर अपनी नौकरी से सुरक्षित महसूस करने में खुश है। वे इस बात से खुश है कि उनके पास एक बढ़िया मकान है जिसके वे मालिक है, जिस पर उन्होंने गर्व से और जिसके बारे में वे सोचते हैं कि वो उसका उनका नियंत्रण है। जब तक कि वे अपनी पूरी किस्तों का भुगतान करते रहेंगे तब तक कोई भी उनसे यह मकान नहीं छीन सकता और वे यह भुगतान करते आते हैं। परंतु क्वाड्रेंट के दाएँ हिस्से के लोगों को यह अंतर जानने की ज़रूरत है। वित्तीय रूप से साक्षर और बुद्धिमान होने का मतलब यह है धन की बड़ी तस्वीर को समझने की क्षमता। वित्तीय रूप से चतुर लोग जानते हैं कि मॉर्गेज आपकी बैलेंस शीट में संपत्ति के रूप में नहीं बल्कि दायित्व के रूप में प्रदर्शित होते हैं। आपकी मॉर्गेज दरअसल किसी और की बैलेंस शीट में संपत्ति के रूप में दर्ज होती है या आपकी नहीं बल्कि बैंक की बैलेंस शीट में संपत्ति के रूप में नज़र आती है। आपकी बैलेंस शीट में खाली रहेगा और दायित्व में मॉर्गेज रहेगा।
बैंक की बैलेंस शीट में संपत्ति में आपकी मॉर्गेज रहेगी और दायित्व खाली रहेगा। अब बैलेंस हो जाता है। अब इसका मतलब समझ में आता है। या बी और आई अकाउंटिंग है, परंतु इस बैंकिंग अकाउंटिंग में इस तरह से नहीं पढ़ा जाता। अकाउंटिंग में आप अपना मकान के मूल्य को संपत्ति के रूप में देखते हैं और मॉर्गेज को दायित्व के रूप में। एक और महत्वपूर्ण बिंदु पर ध्यान दें कि आपके मकान का मूल्य एक ऐसा राय है जो बाजार से के साथ बदलती रहती है, जबकि आपके मॉर्गेज एक निश्चित दायित्व है जिस पर बाजार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। दरअसल बी और आई के लिए आपका मकान का मूल्य संपत्ति इसलिए नहीं है क्योंकि इसकी कैश फ्लो नहीं, इससे कैश फ्लो नहीं मिलता है। क्या होगा अगर मैं अपनी सारी मॉर्गेज चुका दूँ? कई लोग मुझसे पूछते हैं, क्या होगा अगर मैं अपनी सारी मॉर्गेज चुका दूँ, क्या तब मेरा मकान संपत्ति बन जाएगा? इस पर जवाब, इस पर मेरा जवाब होता है, अधिकांश मामले में जवाब अब भी नहीं है या अब भी एक दायित्व है। मेरे इस जवाब के पीछे कई कारण हैं। एक एक है रेखा रेखा रेख रखाव और अन्य सामान्य खर्च। जायदाद किसी कार की तरह होती है। अगर आप इसके पूरे स्वामी हैं तब भी आपको इसे चलाने के लिए धन की ज़रूरत होती है और कई बार जब यह टूटना शुरू करती है तो इससे चीज हर चीज़ टूटने लगती है। अधिकांश मामले में लोगों अपने घर और कार की मरम्मत और का भुगतान अपने उन डॉलरों से करते हैं जो उन्होंने टैक्स काटने के बाद मिले हैं। बी और आई क्वाड्रेंट को कोई व्यक्ति तो ज़्यादा का सिर्फ तभी संपत्ति मानता है जब उसे इससे कैश फ्लो या आमदनी प्राप्त हो रही है। कर चुकाने के बाद भी मकान के दायित्व बने रहने का प्रमुख कारण यह है कि आप दरअसल अभी भी इसी स्वामी, इसके स्वामी नहीं है। अगर आप इसके स्वामी होते तो सरकार आप पर टैक्स क्यों लगाती? अगर आप यकीन नहीं आता तो आप अपने प्रॉपर्टी टैक्स देना बंद कर दे। जल्दी हम आपको यह पता चल जाएगा कि आपका मकान दरअसल किसकी संपत्ति है। अब यह टैक्स लियन सर्टिफिकेट्स का उद्यम है, जिसके बारे में मैंने रिच डैड पुअर डैड में लिखा है। टैक्स लियन सर्टिफिकेट आपके धन पर कम से कम 16 प्रतिशत ब्याज पाने के बेहतर तरीका है। अगर मकान मालिक अपने प्रॉपर्टी टैक्स का भुगतान नहीं करते तो सरकार उनके द्वारा नए चुकाए गए टैक्स पर ब्याज लगाती है, जो 10 प्रतिशत से लेकर पचास पचास प्रतिशत तक हो सकती है हो सकती है। सूदखोरी अभी गायब नहीं हुई है। अगर आप प्रॉपर्टी टैक्स नहीं चुकाते हैं और मेरे जैसे कई व्यक्ति आपकी एवज में इसका भुगतान करते हैं तो कई राज्य में में मैं आपसे टैक्स और उस पर ब्याज पाने का हकदार हो जाता हूँ। अगर आप एक निश्चित सामान्य में टैक्स और ब्याज का भुगतान नहीं करते तो मैं आपके मकान का स्वामी बन जाता हूँ, सिर्फ उतना ही धन मैं जो मैंने टैक्स के रूप में दिया किया है। ज़्यादातर राज्यों में प्रॉपर्टी टैक्स सबसे पहले चुकाए जाते हैं, बैंकें की मॉर्गेज से भी पहले। मुझे ऐसा मकान खरीदने का अवसर मिला है जिन पर मैंने पैंतीस सौ डॉलर से कम का भी टैक्स चुकाया था। रियल एस्टेट की परिभाषा।
मैं एक बार फिर बता दूँ कि धन की, धन को देखने के लिए आपको अपनी आँखों का नहीं बल्कि अपने मस्तिष्क का इस्तेमाल करना चाहिए। अपने मस्तिष्क के परीक्षण के लिए आपके शब्दों को असली परिभाषा और अंकों के तंत्र को जानकारी होनी चाहिए। अब तक आप संपत्ति और दायित्व के अंतर को समझ गए होंगे और मॉर्गेज शब्द की परिभाषा को भी, जो मृत्यु और अनुबंध होता है और फाइनेंशियल शब्द भी जिसका मतलब दंड होता है। अब आप रियल एस्टेट और लोकप्रिय वित्तीय साधन डाइवर्सिफिकेशन शब्दों के उद्योग के बारे में भी जान लें। कई लोग सोचते हैं कि डाइवर्सिफिकेशन कोई कोई नई चीज़ है, परंतु वास्तविकता में वे सदियों पुरानी है। डेरिवेट डेरिवेटिव की आसान परिभाषा है, कोई ऐसी चीज़ जो किसी दूसरी चीज़ से उत्पन्न होती है। ऑरेंज जूस डे, डेरिवेटिव का एक उदाहरण है। ऑरेंज जूस ऑरेंज यानी नारंगी से उत्पन्न होता है। मैं सोचता था कि रियल एस्टेट का अर्थ रियल यानी वास्तविकता है, अर्थात एक मूर्त चीज़। मेरे अमीर डैडी ने मुझे समझाया कि इसका उद्गम दरअसल स्पेनिश शब्द रियल से हुआ है, जिसका अर्थ रॉयल यानी शाही होता है। अल कैमिन रियल का एक शाही सड़क, रियल एस्टेट का अर्थ है शाही जायदाद। जब 1500 के आसपास कृषि युग समाप्त समाप्त हुआ और औद्योगिक युग की शुरुआत हुई तो शक्ति भूमि और कृषि पर आधारित नहीं रह गई। सम्राट ने महसूस किया कि उन्हें बदलना होगा क्योंकि भूमि भूमि सुधार कानूनों की वजह से किसान भूमि के मालिक बन गए हैं। तब सम्राटों ने डेरिवेटिव्स की रचना की जो भूमि के स्वामित्व पर टैक्स और मॉर्गेज जिन्हें चुकाकर आम जनता भूमि की स्वामी बन सकती है। टैक्स और मॉर्गेज डेरिवेटिव्स है क्योंकि वे भूमि से भी से उत्पन्न होते हैं। आपका बैंकर मॉर्गेज को डेरिवेटिव्स क्यों डेरिवेटिव्स नहीं कहेगा। वह कहेगा कि यह भूमि द्वारा सुरक्षित है अलग अलग शब्द में एक ही अर्थ। तब जो सम्राट ने समझा, समझ लिया कि धन अब भूमि में नहीं बल्कि भूमि द्वारा उत्पन्न डेरिवेटिव्स में है तो सम्राटों ने बड़े हुए बिज़नेस को संभालने के लिए बैंकों की स्थापना की। भूमि को अब भी रियल एस्टेट कहा जाता है क्योंकि चाहे आप इससे इसके लिए कितना भी भुगतान कर दे या दरअसल आपकी ही हो, आपकी होती ही नहीं है। आज भी यह सम्राटों की ही होती है। आप जितने ज़्यादा लोगों के कर्जदार हैं आप उतने ही ज़्यादा गरीब हैं। अमीर डैडी कहते थे आप जितने ज़्यादा लोगों के कर्जदार हैं आप उतने ही ज़्यादा गरीब हैं और जितने ज़्यादा लोग आपके कर्जदार हैं आप उतने ही ज़्यादा अमीर हैं। यही इस खेल के सार है। जैसे मैंने कहा मैंने अपने दिमाग खुला रखने के लिए संघर्ष किया इसलिए मैं खामोश रहा और उन्हें समझता समझाने दिया। वे ऐसे दुर्भाव से नहीं कर रहे थे। वे तो सिर्फ़ उस खेल को समझा रहे थे जिसे वे अच्छी तरह से समझते थे। हम सब किसी न किसी के कर्जदार होते हैं। समस्या तब उत्पन्न होती है जब कर्ज संतुलन से बाहर चला जाता है। दुर्भाग्य से इस दुनिया में गरीब लोगों को इस खेल से में अधिक उधर इधर उधर दौड़ाया जाता है और वे अक्सर कर्ज में बुरी तरह डूब जाते हैं। यही गरीब देशों के बारे में सही है। दुनिया गरीब, कमज़ोर, वित्तीय रूप से अज्ञानी और निचोड़ लेती है। अगर आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है तो दुनिया आपको सब कुछ ले लेती है। आपका समय, आपका काम, आपका मकान, आपका जीवन, आपका आत्मविश्वास और फिर अगर आप अनुमति दे तो आप तो यह आपकी गरिमा भी छीन लेती है। मैंने यह खेल नहीं बनाया, मैंने नियम भी नहीं बनाए, परंतु मैं इस खेल में को समझता हूँ और मैं इसे अच्छी तरह से खेलता हूँ। मैं तुम्हें इस खेल के बारे में समझाऊँगा। मैं चाहता हूँ कि तुम इसे अच्छी तरह से खेलना सीख लो। फिर जब तुम इस खेल में निपुण हो जाओ तो यह तुम्हारे ऊपर है कि अपने ज्ञान को तुम किस प्रकार उपयोग करोगे। धन कर्ज है। फिर अमीर डैडी ने समझाया कि हमारी मुद्रा इक्विटी का नहीं बल्कि कर्ज का धन है। हर डॉलर नोट पर पहले सोने चांदी की गारंटी होती है पर, परंतु अब यह एक आई आई ओ यू है जिसके भुगतान की गारंटी उसके देश के करदाता देते हैं। जब तक बाकी दुनिया की यह विश्वास है कि अमेरिका करदाता काम काम करेगा और धन धन कहे जाने वाले इस आई ओ यू के बदले में भुगतान करेगा, तब तक दुनिया हमारे डॉलर पर विश्वास करेगी। अगर धन का प्रमुख तत्व यानी विश्वास अचानक गायब हो जाए तो अर्थव्यवस्था ता, ताश के पत्तों की तरह ढह जाएगी और इतिहास में ताश के पत्तों का महल कई बार ढह चुका है। जर्मनी वीमर सरकार की मुद्रा मार्क का उदाहरण ले जिसकी द्वितीय विश्व विश्व युद्ध के ठीक पहले कोई मूल्य ही नहीं रह गया था। इसके इस बारे में कहानी लोकप्रिय है। एक बूढ़ी महिला ब्रेड खरीदने के लिए जर्मनी की मुद्रा यानी मार्क से भरे हुए ठेले को धक्का देकर ले जा रही थी। जब उसने पीठ घुमाई तो किसी ने ठेला चुरा लिया और मूल्य रहित सहित धन ढेर के सड़क पर ही छोड़ दिया गया। इसलिए अधिकांश धन आज अधसेती फियाट धन है, यानी ऐसा धन की जो किसी मूर्त चीज जैसी सोना या चांदी में नहीं बदली जा सकती। धन तभी तक काम का है जब तक लोगों को सरकार पर विश्वास है, मैं जिस जो इसके भुगतान की आवश्यकता देती है। फिएट की अन्य परिभाषा है शक्ति संपन्न आदेश जो पूर्ण स्वतंत्र व्यक्ति या समूह द्वारा दिया जाता है। आज की अधिकांश वैश्विक अर्थव्यवस्था कर्ज और विश्वास पर आधारित है। जब तक हम सब एक दूसरे का हाथ थामे रहेंगे और कोई भी मानवीय संलग्न को नहीं तोड़ेगा, तब तक सुबह ठीक रहेगा, सब ठीक रहेगा। और मैं ठीक फाइन शब्द का असुरक्षित, न्यूरोटिक और भावुक अनुभव करने का संक्षिप्त रूप मानता हूँ। आपका कर्जदार कौन है? उन्नीस सौ चौहत्तर में जब मैं यह सीख रहा था कि छप्पन हज़ार डॉलर का कॉन्डो या मकान कैसे खरीदा जाए तो मेरे अमीर डैडी ने मुझे यह महत्वपूर्ण सबक सिखाया कि सौदे का अनुबंधन की शब्दावली कैसी है शब्दावली कैसी है। अमीर डैडी ने कहा, इस खेल का नाम है कौन किसका कर्जदार। अगर किसी ने तुम्हें कर्जदार बना लिया है या तो उसी तरह है जैसे तुम दस दोस्तों के साथ डिनर के लिए जाओ, परंतु टॉयलेट से बाहर आने के बाद तुम देखो तो टेबल पर बिल पड़ा है और तुम्हारे सारे दोस्त चले गए हैं।
अगर तुम इस खेल को खेलना चाहते हो तो बेहतर यह होगा कि तुम किस इस खेल की अच्छी तरह सीख लो, इसके नियमों को जान लो, इसकी भाषा बोलने लगो और यह भी जान लो कि तुम किसके साथ खेल रहे हो। अगर ऐसा नहीं तो तुम खेल को नहीं खेलोगे, बल्कि खेल तुम्हारे साथ खिलवाड़ करेगा। यह सिर्फ खेल है। पहले तो अमीर डैडी की बात सुनकर मुझे गुस्सा आया, परंतु मैं सुनता रहा और समझने की कोशिश करता रहा। आखिरकार उन्होंने इसे एक पृष्ठीकरण में रख दिखाया जिसमें मुझे इसका मतलब अच्छी तरह से समझ में आ गया। उन्होंने पूछा, तुम्हें फुटबॉल पसंद है ना? है ना? मैंने अपना सर हिलाया, हाँ, मैं इस खेल में प्रेम करता हूँ। अमीर डैडी बोले, धन मेरा खेल है, मैं धन के खेल से प्रेम करता हूँ। इस पर मैंने कहा, परंतु कोई लोगों के लिए धन कोई खेल नहीं है। अमीर डैडी बोले, यह सही है, अधिकांश लोगों के लिए यह जिंदा रहने का जरिया है। अधिकांश लोगों के लिए धन एक ऐसा खेल है जिसके खेलने के लिए उन्हें मजबूर किया जाता है। दुर्भाग्य से हम जितना सभ्य होते हैं, धन हमारे जीवन में उतना ही अनिवार्य हिस्सा बन जाता है। हम इससे इस किसे टेनिस कोर्ट या फुटबॉल के मैदान की तरह देखो। धन के खेल को खेलते समय तुम किस टीम में रहना चाहते हो, ई, एस, बी और आई। तुम मैदान के किस हिस्से में रहना चाहते हो, दाएं हिस्से में या बाएं हिस्से में? मैंने क्वाड्रेंट के दाएं हिस्से की तरफ इशारा कर दिया। धन एक विचार है। मुझे आशा है कि आप कैशफ्लो क्वाड्रेंट के मूलभूत बातों को समझ चुके हैं और यह जानते हैं कि धन दरअसल एक विचार है जो आंखों के बजाय मस्तिष्क से ज़्यादा स्पष्ट दिखता है। धन के खेल और इस खेलने के तरीके को सीखना वित्तीय स्वतंत्रता की आपकी यात्रा का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। हालांकि इससे भी अधिक महत्वपूर्ण यह है कि कैशफ्लो क्वाड्रेंट के दाएं हिस्से में पहुंचने के लिए आपको क्या बनना चाहिए। इस में इस पुस्तक का दूसरा खंड आपको भीतर से सर्वश्रेष्ठ स्वरूप के बाहर निकालना इस बात पर ध्यान केंद्रित करेगा और नीचे दिए गए फॉर्मूले का विश्लेषण करेगा। बनो, करो, पाओ। दोस्तों, यह पुस्तक के छह अध्याय यहाँ पे समाप्त होते हैं। आगे के अध्याय सुनने के लिए हमारे कैशफ्लो क्वाड्रेंट के पार्ट टू की वीडियो ज़रूर देखें।